Hello students and जय हिंद। I welcome you all to Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे सारा क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट आप लोगों तक एक्सक्लूसिवली फ्री ऑफ कॉस्ट लेकर आया जाता है। मतलब ये कि यहाँ कभी ऐसा नहीं होता कि आपको किसी सब्जेक्ट के एक या दो चैप्टर एक्सेस करने के लिए मिले और उसके बाद में आपसे ये बोला जाए कि बचा हुआ कंटेंट देखने के लिए आपको या तो किसी तरीके की कोई फ़ीस देना पड़ेगी या कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। ऐसा Magnet Brains पर नहीं होता। Magnet Brains प्रतिबद्ध है आप लोगों तक सारा का सारा quality educational content exclusively free of cost लेकर आने के लिए, जिसकी मदद से आप लोग ना सिर्फ अपनी एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन अच्छे से अच्छे से कर सकें, आपकी सब्जेक्ट्स की अंडरस्टैंडिंग और कंसेप्ट की क्लैरिटी बढ़िया तरह से रहे और आप अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें, बट साथ ही साथ आप लोग अपने करियर्स में भी अच्छा परफॉर्म कर सकें, अच्छे अच्छे पदों पर पहुँचें और देश की तरक्की और उन्नति में आप लोगों का भी अपना एक योगदान हो, आपका भी अपना एक कॉन्ट्रीब्यूशन हो। यही Magnet Brains का ध्येय है और इसी को ध्यान में रखकर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। इसी नोट पर हम अपने आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। सो, आज का जो हमारा सेशन है इसमें हम लोग हमारे class 11th health and physical education, इसकी जो हमारी एनसीईआरटी की किताब है, इसका जो चौथा वाला चैप्टर है जिसका नाम है individual games, उसके one shot revision का पार्ट वन जो है करेंगे। इसमें हम लोग इस चैप्टर में जो गेम्स वगैरह आपको दिए गए हैं उसमें से कुछ गेम्स वगैरह के बारे में बातचीत करने वाले हैं। अब ये चैप्टर अपने आप में इतना बड़ा है, इतना ज़्यादा वास्ट है कि इसको एक पर्टिकुलर सेशन में समेटना पॉसिबल नहीं हो पाएगा, इसलिए हम लोग इसके कुछ एक से ज़्यादा सेशंस वगैरह जो हैं one shot revision के भी लेंगे। तो इंटरेस्टिंग सेशन इस सेंस में है कि आपको काफ़ी सारे individual games वगैरह के बारे में पता चलता है। इसमें ऐसे पर्टिकुलर individual games जो उतने ज़्यादा फेमस नहीं है इंडिया में, एंड उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस क्या होते हैं, कैसे उनको खेला जाता है, क्या उनकी हिस्ट्री है, उनके बारे में काफ़ी कुछ हमें पता चलता है। काफ़ी ज्ञानवर्धक ये चैप्टर अपने आप में है। इसको जब हम लोगों ने इसके डिटेल्ड एक्सप्लेनेशंस को देखा था तब भी हमने देखा था कि काफ़ी सारे ऐसे गेम्स थे जिसमें उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस, हिस्ट्री वगैरह कैसी क्या है। तो उसी सारी चीज़ का हम लोगों को इस पर्टिकुलर सेशन में एक one shot revision लेना है। So now without any further ado, here we begin class 11th health and physical education individual games chapter number 4 हमारा। इसके कंप्लीट चैप्टर रिवीजन का पार्ट वन लेकर मैं आप लोगों के सामने हाजिर हूँ। चले शुरू करते हैं। तो इसमें तो खैर कोई शक की बात है ही नहीं कि आप चाहे स्पोर्ट्स या गेम्स की बात कर लें तो ये हमारी ज़िंदगी का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है। बचपन से लेके आपके एडल्ट लाइफ में भी स्पोर्ट्स और गेम्स जो हैं वो हमारी ज़िंदगियों का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। ये हमको ओवरऑल हेल्थ और वेलबींग एंजॉय करने में मदद करते हैं, प्लस कहीं ना कहीं ये बहुत बढ़िया जो है अपने आप में मनोरंजन भी होते हैं, अपने आप में बहुत बढ़िया कहीं ना कहीं एक स्ट्रेस बस्टर भी होते हैं। ठीक है जी। अब स्पोर्ट्स और गेम्स जब आप इसमें इन्वॉल्व होते हो, इसके अपने बहुत सारे एडवांटेजेस हैं और इसीलिए इनको हाईली रिकमेंड किया जाता है, चाहे आप किसी भी एज ग्रुप में हो, चाहे आप किसी भी, आप चाहे एडल्ट हों, चाहे आप बच्चे हों, चाहे आप एडोलेसेंट की एज में हों, चाहे आप सिक्सटीज़ के पार में हों, मगर ये बहुत ज़्यादा हाईली रिकमेंड किया जाता है कि भाई कुछ ना कुछ स्पोर्ट्स वगैरह आपने ज़रूर खेलना चाहिए, कुछ ना कुछ गेम्स वगैरह में आपको ज़रूर पार्टिसिपेट करना चाहिए। उसके अपने बहुत से एडवांटेजेस होते हैं, उसके अपने बहुत से फ़ायदे वगैरह होते हैं।
Sports with individualistic approach characterized with graceful skills of player are individual sports. अब अगर हम लोग ऐसे स्पोर्ट्स की बात करते हैं जो इंडिविजुअलिस्टिक हैं, यानी कि जिसमें एक वन टू वन जो है पर्सन आपका कम्पीट कर रहे हैं, अपने इंडिविजुअल स्किल्स के ऊपर वो जो है इस पूरे के पूरे गेम्स में रिलाई करते हैं, उनकी जीत या फिर उनकी जो हार है उनके परफॉर्मेंस पे ही डिपेंड करती है, उसका किसी और चीज़ से कोई लेना देना नहीं होता। इस तरीके के जो आपके गेम्स वगैरह होते हैं या फिर इस तरीके के जो स्पोर्ट्स वगैरह होते हैं, इनको इंडिविजुअल स्पोर्ट्स बोला जाता है। अब अपने आप में ये आइडिया कि आपकी विक्ट्री या फिर आपकी डिफीट के लिए आप खुद जिम्मेदार हैं, इसके लिए आप किसी और को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते, इसके लिए आप किसी और को रिस्पॉन्सिबल नहीं ठहरा सकते, ये individual games को अपने आप में एक बड़ी ज़बरदस्त एज देती है, क्योंकि कहीं ना कहीं एक इंडिविजुअल गेम में जब बंदा पार्टिसिपेट करता है तो कहीं ना कहीं वो रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है उसकी जीत या हार की उसके ऊपर आ जाती है। और यहाँ से कैरेक्टर बिल्डिंग के लिए एक बहुत बड़ा लक्षण या फिर एक बहुत बड़ा गुण उसके अंदर पड़ता है, वो ये है कि वो अपनी ज़िंदगी में आने वाली परेशानियों के लिए कभी किसी को दोष नहीं देता। वो अपनी सारी जिम्मेदारियाँ, वो अपनी जो भी परेशानियाँ या जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी अच्छी बातें हैं, जो भी सर्कमस्टांसेस हैं, सबका जो बोझ अपने कंधों पर उठाता है एंड उनके लिए खुद रिस्पॉन्सिबल जो है वो रहता है, वो किसी और के ऊपर दोषारोपण नहीं करता। तो कहीं ना कहीं individual games वगैरह इस तरीके के एक इंपॉर्टेंट और एक बहुत रेलेवेंट कैरेक्टर बिल्डिंग में भी जो है अपना एक योगदान करते हैं। तो अब सवाल उठता है कि individual games की कैटेगरी में कौन-कौन से गेम्स वगैरह आते हैं। तो पॉइंट यह है कि individual games की जब हम लोग बातचीत करते हैं तो उसकी कैटेगरी में बहुत से गेम्स, बहुत से स्पोर्ट्स वगैरह आते हैं। इंडोर गेम्स भी इसमें शामिल हैं, आउटडोर गेम्स भी इसमें शामिल हैं, ऐसे गेम्स भी इसमें शामिल हैं जिसमें फिजिकल एक्टिविटी खूब जमकर होती है और खूब पसीना बहाया जाता है, और ऐसे गेम्स भी शामिल हैं जिसमें सिर्फ आपका मेंटल एक्टिविटी होती है, आपको फिजिकली कहीं इधर से उधर उठ के जाना नहीं पड़ता। तो बहुत सी कैटेगरीज ऑफ गेम्स जो हैं आपके individual games की कैटेगरी में आते हैं। मगर हम लोग यहाँ पर बेसिकली जिन गेम्स वगैरह के ऊपर इस चैप्टर में फोकस करेंगे वो हैं athletics, badminton, gymnastics, judo, swimming, table tennis and wrestling. इतने गेम्स वगैरह हैं जिनके ऊपर हमको इस पर्टि हमको इस पर्टिकुलर चैप्टर में या इस पर्टिकुलर जो ये हमारा ये Class 11th का जो हमें Health and Physical Education की एनसीईआरटी का जो हमारा ये चैप्टर दिया गया उसमें हमें इतने गेम्स वगैरह में फोकस करने के लिए बोला गया। तो इन सारे गेम्स वगैरह के ऊपर हम लोग स्पेसिफिकली इसमें फोकस वगैरह करेंगे। अब सवाल उठता है यही गेम्स क्यों, तो इसकी वजह यह है कि कहीं ना कहीं ये जो अलग अलग गेम्स हैं ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर individual games हैं एंड ये ब्रॉड लेवल पर देखेंगे तो आप individual games की काफ़ी सारी कैटेगरीज वगैरह को टच करते हैं, तो इसलिए हम लोग इनके बारे में बातचीत करेंगे। तो सबसे पहला जो इंडिविजुअल गेम हमको डिस्कस करना है या सबसे पहला जो इंडिविजुअल गेम हमको स्टडी करना है उसका नाम है एथलेटिक्स। एथलेटिक्स क्या होता है, इसमें किस तरीके के इवेंट्स वगैरह ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग इसमें बातचीत करेंगे। तो देखिए बात यह है कि अगर हम लोग आदिकाल से देख लें, इंसान की जो फिजिकल एक्टिविटीज़ हैं, इंसान की जो बेसिक या फिर इंसान की जो फंडामेंटल फिजिकल एक्टिविटीज़ वगैरह हैं, उसमें कौन कौन सी एक्टिविटीज़ सबसे ज़्यादा कॉमन है। एक होता है आपका वॉक करना, दूसरा होता है दौड़ना, तीसरा होता है जंप करना, या चौथा होता है रनिंग वगैरह, चौथा होता है किसी चीज़ को थ्रो करना। तो नॉर्मल अगर आप बात करें ह्यूमन के फिजिकल एक्टिविटीज़ या ह्यूमन की एक्टिव फिजिकल एक्टिविटीज़ के एक्सप्रेशन की बात करें तो तीन चार चीज़ें कॉमन होती हैं। रनिंग हो गई, जंपिंग हो गई, थ्रोइंग हो गई, वॉकिंग हो गई, इस तरीके की चीज़ें वगैरह जो हैं ये कॉमन होती हैं। तो अगर हम लोग इन पर्टिकुलर फिजिकल एक्टिविटीज़ वगैरह में कुछ नियम कायदे डालें ताकि इनको कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट्स में में, में आपका चेंज किया जा सके, ताकि इनको कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट्स में कन्वर्ट किया जा सके एंड लोग एक दूसरे के खिलाफ इसमें कॉम्पीट कर सकें। फिजिकल एक्टिविटीज़ का मगर, मगर जो फंडामेंटल है वो यही रहेगा कि या तो उसमें रनिंग होगी या जंपिंग होगी या फिर कुछ ना कुछ थ्रो किया जाएगा। तो इस तरीके की जो एक्टिविटीज़ वगैरह हैं जो ह्यूमन फिजिकल फॉर्म के एक्सप्रेशन की फंडामेंटल्स हैं, मगर उसमें कुछ नियम कायदे, कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस लगाकर उनको अगर कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट्स बनाया जाता है तो ये चीज़ें जो हैं वो कहलाती हैं ट्रैक एंड फील्ड। या फिर यूँ बोल सकता हूँ कि ये जो फिजिकल एक्टिविटीज़ हैं ट्रैक एंड फील्ड बेसिकली इनका इंप्रूव्ड वर्जन है जिसमें हम लोग इनको एक कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट्स के तौर पर ऑर्गेनाइज करवाते हैं। ठीक है जी। अब ये जो ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स हैं इन्हीं को एथलेटिक्स बोला जाता है, या फिर जब हम लोग एथलेटिक्स की बात करते हैं तो उसमें ये ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स जो हैं इन्हीं को शामिल किया जाता है। और ये दुनिया जहां के सबसे पुराने स्पोर्टिंग कॉम्पिटिशन्स वगैरह में से एक है। हो सकता है इंसान इसके पहले भी शायद कुछ गेम्स वगैरह खेलता रहा हो, मगर जो एक कॉम्पिटिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से आप बात करते हैं स्पोर्टिंग एक्टिविटीज़ वगैरह की, तो जितना हमारे पास ह्यूमन रिकॉर्डेड हिस्ट्री है या अदरवाइज भी जो इतिहास वगैरह हमें मिलता है उसमें ये ये आपका जो ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स हैं या जो एथलेटिक्स हैं वो सबसे पुराने कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट्स माने जाते हैं, जिसमें मानव ने मानव के खिलाफ ही जो है कम्पीट किया था किसी पर्टिकुलर इवेंट में जीतने के लिए या किसी पर्टिकुलर फिजिकल एक्टिविटी के प्रदर्शन में। अब ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स में आपको ध्यान रखना होगा कि ट्रैक जो है उसका एक अलग मतलब होता है और फील्ड जो है उसका अलग मतलब होता है। कंबाइंड तौर पर ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स के लिए हम लोग जो एक शब्द इस्तेमाल कर देते हैं वो है एथलेटिक्स, मगर ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह में भी थोड़ा सा फर्क होता है। ट्रैक इवेंट्स वो इवेंट्स होते हैं जिसमें अलग अलग डिस्टेंसेस की रेसेस वगैरह को आपका को ऑर्गेनाइज करवाया जाता है, या फिर अलग अलग डिस्टेंसेस की रेसेस वगैरह जो हैं जिसमें कंडक्ट की जाती हैं। तो वो उस तरीके के सारे के सारे इवेंट्स कौन से हो गए, वो सारे के सारे इवेंट्स हो गए ट्रैक इवेंट्स। फील्ड इवेंट्स वो इवेंट्स होते हैं जिसमें आपका स्ट्रेंथ का शो आपको करना होता है, जिसमें किसी चीज़ को थ्रो करना है, किसी चीज़ को पुल करना है, पुश करना है, इस तरीके से। तो ट्रैक इवेंट्स की अगर बात की जाए, 100 मीटर की रेस हो गई, 400 मीटर की रेस हो गई, 200 मीटर की रेस हो गई, ये सारे के सारे इवेंट्स कैसे हो गए, ट्रैक इवेंट्स हो गए। और आपका डिस्कस थ्रो करने का इवेंट हो गया, शॉर्ट पुट थ्रो करने का इवेंट हो गया, वो किस तरीके का इवेंट हो गया, वो हो गए आपके फील्ड इवेंट्स। तो इन सब के बारे में हम लोगों ने बातचीत करनी है। अब ये जो डिफरेंट डिफरेंट आपके ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह हैं, अगर हम लोग इनको तलाशने जाएं कि ये कब शुरू हुए, कैसे शुरू हुए, किस तरीके से इनका अस्तित्व आया, तो इन सबका जो हिसाब किताब है, इन सब के बारे में हमको एंशिएंट ह्यूमन हिस्ट्री में जो है देखने के लिए मिलता है। एंशिएंट ह्यूमन हिस्ट्री में इसके बारे में हमको जवाब वगैरह मिलते हैं। तो थोड़ा सा उस एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में बातचीत करते हैं, फिर हम लोग इसके रूल्स एंड रेगुलेशंस पर और इसके जो वेरियस वेरियस टाइप की रेसेज और इवेंट्स होते हैं उसके बारे में बातचीत करेंगे, उस पर हम लोग आएंगे।
तो एंशियंट ओलंपिक गेम्स वगैरह जो थे वो पहले रिकॉर्डेड एग्जाम्पल्स हैं जिसमें ट्रैक एंड फील्ड इवेंट हुआ था, ठीक है जी। एंशियंट ह्यूमन हिस्ट्री की भी अगर आप बात करोगे तो जो एंशियंट ओलंपिक्स हुआ करते थे वो पहला एक रिकॉर्डेड इवेंट है जिसमें ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह को ऑर्गेनाइज करवाया गया था या कॉम्पिटिशन वगैरह के तौर पर इनको ऑर्गेनाइज करवाया जाता था। 1776 बिफोर क्राइस्ट में ओलंपिया एक जगह है ग्रीस में, वहाँ पर आपका सिर्फ एक इवेंट वगैरह जो है वो हुआ करता था ट्रैक एंड फील्ड्स के नाम पर और उसको बोला जाता था स्टैडियन फुट रेस। अब ये जो स्टैडियन फुट रेस वगैरह था ये एक पर्टिकुलर इवेंट था ट्रैक एंड फील्ड के नाम पर, इसमें लोग कॉम्पीट वगैरह करते थे। फिर वक्त के साथ में धीरे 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 ये गेम वगैरह जो है एक्सपैंड करने लगा। इसमें फिर बाद में आपके रनिंग के कॉम्पिटिशन्स वगैरह इंट्रोड्यूस होने लगे। उसके बाद में एंशिएंट ओलंपिक्स में एक और कैटेगरी ऑफ इवेंट वगैरह ऑर्गेनाइज करवाया जाने लगा जिसका नाम था पेंटेथलॉन। पेंटेथलॉन वगैरह जो है कहीं ना कहीं उसने ट्रैक एंड फील्ड की तरफ में एक और कदम जो था, एक निर्णायक कदम बढ़ाया और इसके बाद से ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह की अपने आप में जो नई कैटेगरी थी और काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर होकर काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर होने लगी। अब ये जो पेंटेथलॉन हुआ करता था इसमें कुल मिला के पांच एक्टिविटीज़ वगैरह करवाई जाती थी। एक होता था डिस्कस थ्रो, दूसरा होता था लॉन्ग जंप, तीसरा होता था जैवलिन थ्रो, चौथा होता था स्टैडियन फुट रेस और पांचवा होता था रेसलिंग। ध्यान से नोटिस करिएगा, मोर और लेस आज की तारीख में भी ये सारे के सारे इवेंट जो हैं ऑर्गेनाइज करवाए जा रहे हैं। आज भी किसी न किसी तरीके से ये इवेंट्स वगैरह ऑर्गेनाइज हो रहे हैं। तो ये इतने पुराने जो हैं इवेंट्स वगैरह हैं, ह्यूमन हिस्ट्री की अगर बात की जाए तो उसमें इतना पीछे इनका इतिहास जाता है। Track and field events were also present at the Pan-Hellenic Games in Greece around 200 before Christ period and spread to Rome in Italy. तो ये जो ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह थे ग्रीस में भी 200 बिफोर क्राइस्ट के पहले हो रहे थे एंड वहां से फिर ये आपका इटली वगैरह के इलाकों में भी फैले हैं। एंड इसके बाद में फिर मिडिल एजेस वगैरह की अगर आप बात करो, मध्यकाल की अगर आप बात करो तो ये track and field events develop भी होने लगे, इसमें नए नए नियम कायदे भी जुड़ने लगे, इसमें कई सारी कैटेगरीज और वैरायटीज भी आने लगी। और नॉर्दर्न यूरोप के इलाकों में खास तौर पर जो है स्कैंडिनेविया वगैरह हो गया, आपका इंग्लैंड हो गया, इस तरफ के इलाके नॉर्वे हो गया, स्वीडन हो गया, यहाँ पर भी जो है ये काफ़ी ज़्यादा आपके फेमस होने लगे। Stone put and weight throw competitions popular among Celtic societies in Ireland and Scotland were predecessors of the modern shot put and hammer throw events. अब ये जो नॉर्दर्न यूरोप में मिडिल एजेस वगैरह में ट्रैक एंड फील्ड आपका पॉपुलर हो रहा था, इसके अपने कुछ एग्जाम्पल्स भी आप उठा सकते हैं। जैसे आज की तारीख में गेम खेला जाता है जिसका नाम है आपका शॉट पुट, ठीक है जी। तो ये जो शॉर्ट पुट गेम है, अगर हम लोग इसके पूर्वज तलाशने निकलेंगे ये शॉर्ट पुट गेम कहाँ से शुरू हुआ था, तो हमें पता चलेगा कि भाई मिडिल एजेस में स्टोन पुट नाम से जो है गेम खेला जाता था केल्टिक सोसाइटीज में। ये आपको इंग्लैंड वगैरह के इलाके जो हैं आज की तारीख में, जो पूरा यूनाइटेड किंगडम है, वहाँ पर ये इलाके, ये सोसाइटीज देखने के लिए मिलती हैं। तो ये जो केल्टिक सोसाइटीज हुआ करती थी आयरलैंड की, स्कॉटलैंड वगैरह की, इनके बीच में ये गेम स्टोन पुट बड़ा फेमस था। वक्त के साथ में बढ़ते बढ़ते आज की तारीख में ये मॉडर्न तरीके से जो खेला जाता है इसको हम लोग बोलते हैं शॉर्ट पुट। इसी तरीके से आपका जो हैमर थ्रो इवेंट वगैरह है वो भी इन लोगों के बीच में काफ़ी ज़्यादा इन लोगों के बीच में जो गेम्स वगैरह फेमस हुआ करते थे, उसमें से एक गेम हुआ करता था वेट थ्रो, वजन को जो है एक से दूसरी जगह फेंकना। इसमें लोग पत्थर वगैरह का इस्तेमाल किया करते थे, एक से दूसरी जगह पत्थर फेंक कर अपना स्ट्रेंथ वगैरह शो करना। तो उसी का जो है मॉडर्न वर्जन आज की तारीख में आप देखोगे तो आपको हैमर थ्रो के तौर पे निकल कर आता है। इसी तरीके से pole vault is the last track and field events which evolved in the eighteen century. तो ये सारे के सारे गेम्स वगैरह जो हैं जिसमें दौड़ना है, कूदना है, फांदना है, ये सारी चीज़ें करनी है, दौड़ना, कूदना, फांदना, ये सारी की सारी चीज़ें हो गई। और इसके अलावा आपका एक से दूसरी जगह किसी चीज़ को अगर अगर फेंकना वगैरह है तो इस तरीके की एक्टिविटीज़ वगैरह तो ये हो रही थी, काफ़ी पुराने वक्त से हो रही थी। इसमें एक पर्टिकुलर इवेंट जो आज की तारीख में हम लोग देखें, लेटेस्ट जो आपका इवेंट वगैरह ऐड हुआ था ट्रैक एंड फील्ड में, वो था आपका पोल वॉल्ट। और ये लास्ट इवेंट था जो अभी आज की तारीख तक अगर हम लोग बात करें तो ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स की कैटेगरी में ऐड हुआ है। और ये ऐड हुआ था लगभग एटीन सेंचुरी में, यानी कि 1701 से लेकर 1799 या 1800 के बीच में ये पोल वॉल्ट करके जो है लास्ट इवेंट वगैरह ऐड हुआ था। तो ये याद रखिएगा, ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स बहुत पुराने गेम्स हैं एंड सबसे लेटेस्ट एडिशन इसमें जो आपको देखने को मिलता है वो देखने को मिलता है पोल वॉल्ट का। In the late nineteen century, modern track and field competitions were separated from general sporting festivals and were first recorded. तो अब नाइनटीन सेंचुरी के की अगर हम लोग बात कर लें, लेट नाइनटीन सेंचुरीज यानी कि एटीन एटीज़ नाइन्टीज़ की अगर हम लोग बात कर लें, तब तक ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स जो हैं दूसरे स्पोर्टिंग कॉम्पिटिशन्स के साथ में ही ऑर्गेनाइज करवाए जाते थे, अलग से इनको एज सच रिकॉग्निशन वगैरह नहीं था। मगर तब तक क्योंकि ये फेमस बहुत हो गए थे और, और भी काफ़ी सारे फैक्टर्स वगैरह थे, तो इसके चलते ये जो modern track and field competitions वगैरह हैं इनको लेट नाइनटीन सेंचुरी में आपका जनरल स्पोर्टिंग फेस्टिवल्स वगैरह से या जनरल स्पोर्टिंग इवेंट से आ, आपका सेपरेट किया गया और पहली बार इस चीज़ को रिकॉर्ड किया गया कि ट्रैक एंड फील्ड के इवेंट्स जो हैं इंडिविजुअली आपके अपने आप में स्पोर्टिंग इवेंट्स हैं। एक कोई स्पोर्टिंग इवेंट हो रहा है उसमें आपने ट्रैक एंड फील्ड करा लिया तो उसको फिर एक अलग कैटेगरी में कराना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि दूसरे गेमों के साथ में आपने दो दौड़ दौड़ लगवा दी और उसको फिर उसी गेम की कैटेगरी में गिन लिया, ऐसा नहीं है। अगर आपने रेसेस करवानी है, अगर आपने फील्ड इवेंट्स करवाने तो ट्रैक एंड फील्ड का अपना एक अलग आपको इवेंट ऑर्गेनाइज करवाना पड़ेगा। These competitions were typically organized by educational institutions, military organizations and sports clubs. अब ये जो जनरल स्पोर्टिंग फेस्टिवल्स वगैरह हैं जहाँ पे ट्रैक एंड फील्ड को अपने आप में एक अलग मान्यता मिली है, जनरली आपके एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस वगैरह हो गए, स्कूल्स कॉलेजेस वगैरह, मिलिट्री के इंस्टीट्यूशंस वगैरह हो गए, स्पोर्ट्स क्लब्स हो गए, ये लोग इसको ऑर्गेनाइज करवाया करते थे। Competitive hurdling first came into being with the advent of steeplechase in England around 1850. The first national body of the sports of athletics, the Amateur Athletic Association, was established in England in 1880s. तो कुल मिला के यह है कि ये इवेंट्स वगैरह को अलग करवाया गया, पॉपुलैरिटी इनकी बढ़ी रही थी, काफ़ी बड़े बड़े लेवल पर जो है इनको ऑर्गेनाइज करवाया जा रहा था। हर्डलिंग इवेंट्स वगैरह की बात की जाए, हर्डलिंग इवेंट्स का मतलब होता है इस तरीके के इवेंट्स जिसमें आपको दौड़ना भी पड़ रहा है मगर बीच में हर्डल्स आ रहे हैं तो उन हर्डल्स को भी क्रॉस करना पड़ रहा है। इस तरीके के जो इवेंट्स वगैरह हैं अभी तक वो ऑर्गेनाइज नहीं हो रहे थे। अब ये हर्डलिंग इवेंट्स वगैरह जो है ये भी कॉम्पिटेटिव लेवल पर ऑर्गेनाइज होना शुरू हुए। स्टीपल चेज वगैरह जब इंग्लैंड में 1850 के आसपास इंट्रोड्यूस किया गया और उसके बाद से यहाँ हर्डलिंग इवेंट्स वगैरह भी जो है काफ़ी बड़े लेवल पर होने लगे। एंड अल्टीमेटली फिर एक आपकी नेशनल बॉडी वगैरह बनाई गई जो एथलेटिक्स वगैरह के स्पोर्ट्स से रिलेटेड आपके जो भी ऑर्गेनाइजेशंस वगैरह हैं, जो भी कॉम्पिटिशन्स वगैरह हैं, उनको इंग्लैंड में देखने लगी। इसका नाम रखा गया amateur athletic association triple A. 1880 में इंग्लैंड में इसकी स्थापना वगैरह की गई और उनके माथे जिम्मेदारी दी गई कि एथलेटिक्स वगैरह से रिलेटेड जो भी इवेंट्स वगैरह हैं वो आपको देखना है। इन लोगों ने भी जो है अल्टीमेटली फिर आपका ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स के ऊपर फोकस किया और अपनी ट्रिपल ए चैंपियनशिप्स वगैरह जो है एमेच्योर एथलेटिक एसोसिएशन चैंपियनशिप्स के नाम से एनुअली इनके आ, इनको ऑर्गेनाइज करवाना शुरू करवाया। यहाँ से इनकी जो प्रसिद्धि है और ज़्यादा बढ़ने लगी और यूरोप में इनकी ख्याति और ज़्यादा फैलने लगी। आपके ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह की बात कर रहा हूँ। इसी तरह से यूनाइटेड स्टेट्स में भी जो है नेशनल कॉम्पिटिशन वगैरह एथलेटिक्स का होने लगा। United States of America Outdoor Track and Field Championship was held in 1868 by the New York Athletic Club. तो यूएसए में 1868 में जो है आपका ट्रैक एंड फील्ड चैंपियनशिप वगैरह का ऑर्गेनाइजेशन न्यूयॉर्क क्लब ने करवाया था। तो कुल मिला के इतना समझ में आ रहा है कि ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह जो हैं काफ़ी ज़्यादा आपकी ख्याति हासिल करते जा रहे हैं, धीरे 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 तरक्की के रास्ते पर आगे बढ़ते जा रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें रुचि दिखा रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कम्पीट कर रहे हैं। The establishment of the modern Olympic Games at the end of the 19th century marked a new height for track and field events. The Olympic athletic program comprised of track and field events including a marathon race. They also contained many of the foremost, uh, foremost sporting competition of the 1896 uh, competition of the 1896 Summer Olympics. तो बाद में आपका जो ये मॉडर्न ओलंपिक गेम्स वगैरह शुरू हुए, बाद में ये मॉडर्न ओलंपिक गेम्स वगैरह में जो नाइनटीन सेंचुरी के एंड में शुरू हुए, यहाँ से ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स का अपने आप में एक नया दौर शुरू हुआ, क्योंकि ओलंपिक्स का जो प्रोग्राम वगैरह था, ओलंपिक्स वगैरह जब डिसाइड किए गए कि फिर से करवाए जाएंगे, उसमें आपका ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह को शामिल किया गया। एंड ये जो ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह हैं उसके बाद से कहीं ना कहीं एक आई कैंडी बने हुए हैं। आज की तारीख में भी अगर आप बातचीत करेंगे तो ये ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स काफ़ी बड़े पैमाने पर जो हैं दुनिया भर में जो है खेले जाते हैं, दुनिया भर में इनके कॉम्पिटिशन्स वगैरह ऑर्गेनाइज करवाए जाते हैं। और ओलंपिक्स में इनकी जो रेसेस वगैरह जो हैं, जो भी आपके अलग अलग इवेंट्स वगैरह हैं, उसमें जो आप अगर अच्छा परफॉर्म करते हो तो वो अपने आप में सम्मान और प्रतिष्ठा की बात होती है। जैसे उसैन बोल्ट की बात हम लोग कर लेते हैं, आप एक सौ मीटर की रेस दस सेकेंड के अंदर अंदर ख़त्म हो जाती है, मगर जितना तेज़ी से वो दौड़ता है एकदम और जिस तरीके से वो चीते की तरह एकदम दौड़ता वो निकल जाता है, दस सेकंड के अंदर या नौ सेकंड के अंदर वो रेसेस वगैरह पूरी कर लेता है सौ सौ मीटर की, जिस तरीके से वो गोल्ड वगैरह जीतता है, तो अपने आप में इस तरीके से ना सिर्फ वो अपने लिए सम्मान और प्रतिष्ठा पा रहा है, मगर कहीं ना कहीं वो आपका जो इवेंट है उसको बहुत ज़्यादा पॉपुलराइज कर रहा है। लोग और ज़्यादा जो हैं इसमें आप रुचि ले रहे हैं, क्योंकि अल्टीमेटली दौड़ सब सकते हैं, मगर जब आप देखते हो कि अपने ऊपर काम करते हो कोई आदमी दौड़ को इतना परिष्कृत कर सकता है, इतने हाई लेवल तक अगर वो दौड़ते हुए निकल जा रहा है, तो ये अपने आप में लोगों को फिर जो है आकर्षित करता है और इस तरीके से गेम जो है उसका प्रचार प्रसार हो रहा है। और फिर ऑब्वियसली बात है दौड़ने से फ़ायदा होता है आपको फिजिकली, तो कहीं ना कहीं आपको फिजिकली भी जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। अब इंडिया की क्या हिस्ट्री रही है एथलेटिक्स वगैरह के रिस्पेक्ट में, थोड़ा सा उसके बारे में हम लोग बातचीत कर लेते हैं। उसके बाद में फिर इसके रूल्स एंड रेगुलेशंस और इसके अलग अलग इवेंट्स के बारे में बातचीत करेंगे। देखते हैं सर। तो एथलेटिक्स में इंडिया की क्या हिस्ट्री रही है थोड़ा सा उसके बारे में बातचीत करते हैं। एथलेटिक्स के रिस्पेक्ट में अगर हम लोग इंडियन हिस्ट्री को खंगालेंगे तो 1940s से लेकर आपका 1950s के बीच का जो एक दशक या फिर एक डेकेड रहा है वो एक इंपॉर्टेंट टाइम पीरियड था, क्योंकि उसमें जो है काफ़ी सारे एथलेटिक एसोसिएशंस वगैरह शुरू किए गए थे। अलग अलग गेम्स के रिस्पेक्ट में अलग अलग आपके एथलेटिक एसोसिएशंस वगैरह को शुरू किया गया था। 1946 में आपका amateur athletic federation of India की स्थापना की गई, जिसको हम लोग शॉर्ट में AAFI या फिर AAFI भी बोलते हैं। 1946 में इसको स्थापित किया गया था और इनको जिम्मेदारी दी गई थी कि भाई आप जो हैं इंडियन एथलेटिक्स का मैनेजमेंट वगैरह करेंगे। इंडियन एथलेटिक्स का पूरा का पूरा सिनेरियो जो है वो चेंज हुआ है। AAFI ने जब काम करना शुरू किया और जो दूसरे आपके एथलेटिक एसोसिएशंस वगैरह थे उनके साथ में मिलकर जब इवेंट्स वगैरह को ऑर्गेनाइज करवाया गया और ऑब्जेक्टिव या टारगेट रखा गया कि स्पोर्ट्स और एथलेटिक्स वगैरह जो है इसको इम्प्रूव करना है। उसके बाद फिर इंडियन एथलेटिक्स की बात की जाए तो फिर हम लोग कई सारे फेजेस वगैरह से गुजरे हैं, कई सारे दौर आए, कुछ अच्छे दौर थे कुछ बुरे दौर थे, मगर हम लोग सस्टेन करके रहे हैं। काफ़ी सारे आपके ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह आपके खेले भी गए, ऑर्गेनाइज भी करवाए गए। पहले आपके ये सारे के सारे इवेंट्स ग्रास पे करवाए जाते थे, यानी कि आपका घास का मैदान होता था, उस पर फिर चूना और बाकी सारी चीज़ें डालकर आप पूरा का पूरा ग्राउंड तैयार करते थे अलग अलग इवेंट्स के लिए और उस पर ये इवेंट्स वगैरह होते थे। आज की तारीख में बात की जाए तो सिंथेटिक ट्रैक का इस्तेमाल किया जाता है। इसकी मदद से अब आपको ये काफ़ी ज़्यादा इजी इसलिए पड़ जाता है, इस पर फिर अब बार बार चूना लेके मैनुअल मार्किंग नहीं करना पड़ती और थ्रो और जंप इवेंट्स वगैरह जो हैं उनको ऑर्गेनाइज करवाने के लिए आपके वेल डिफाइंड स्पेसेस वगैरह होते हैं, तो सारे के सारे इवेंट्स आप ऑर्गेनाइज करवा सकते हो। इसके अलावा टेक्नोलॉजी की मदद से जो है आपका स्पोर्ट्स वगैरह का स्टेटस में अच्छा खासा इंप्रूवमेंट आया है। टेक्नोलॉजी का जो आपने इस्तेमाल किया इसने एथलेटिक्स को एक गेम के तौर पे अच्छे से एलिवेट किया है। एथलीट्स वगैरह जो है उनकी काफ़ी ज़्यादा मदद करी है और ओवरऑल इसका स्टेटस अगर आप देखें तो इम्प्रूव किया है। इंडिया ने आज की तारीख में काफ़ी सारे आपके जो एथलीट्स वगैरह प्रिपेयर किए हैं जिन्होंने इंटरनेशनल फेम हासिल किया है और अच्छे परफॉर्मेंसेज वगैरह दिए हैं। अगर आप कुछ इंपॉर्टेंट नामों की बात करना चाहेंगे तो मिल्खा सिंह हो गए सबसे पहला नाम, इसके अलावा टीसी योहानन हो गए, गुरबचन सिंह हो गए, श्रीराम सिंह हो गए। इन सब लोगों ने ये हमारे इंटरनेशनल लेवल पर जो है एथलीट्स में एथलेटिक्स में इंडिया को प्रेजेंट किए हैं अलग अलग इवेंट्स वगैरह में और कहीं ना कहीं लॉरल्स वगैरह भी जीते हैं, रिस्पेक्ट वगैरह भी इन्होंने काफ़ी ज़्यादा कमाई है। तो यस, ओवरऑल अगर आप बात करेंगे तो इन लोगों ने काफ़ी अच्छा काम वगैरह किया। आज की बात की जाए कंटेम्प्रेरी टाइम पीरियड में, क्योंकि ये जो जितने भी आपके एथलीट्स वगैरह रहे हैं ये तो खैर अब गुजरे हुए दौर की बात हो गई, फिफ्टीज़ सिक्सटीज़ सेवेंटीज़ वगैरह में ये लोग काफ़ी फेमस थे।
आज के अगर हम लोग बातचीत करें जो एथलीट्स वगैरह को देखते हुए अभी की जनरेशन जो है या इसके पहले की एक या दो जनरेशन जो गुजरी हैं, हमारे कंटेम्प्रेरीज की अगर बात की जाए तो उसमें एथलीट्स में एथलीट एथलेटिक्स वगैरह में आपके पीटी उषा जो है बड़ी फेमस एथलीट हैं, अंजू बॉबी जॉर्ज अपने आप में बहुत फेमस हैं, ज्योतिर्मयी सिकदार हो गई, सरस्वती शाह हो गई, शोमा विश्वास हो गई, विश्वास हो गई, ये सारे लोग जो हैं काफ़ी ज़्यादा फेमस पर्सनालिटीज़ आज की तारीख में एथलेटिक्स में कंटेम्प्रेरी टाइम पीरियड में इंडिया की तरफ से माने जा सकते हैं। आप बात करते हैं एथलेटिक इवेंट्स वगैरह के क्लासिफिकेशन वगैरह की। देखिए कॉम्पिटिशन्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो एथलेटिक्स को चार कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है। इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से सुनिएगा, एग्जाम वगैरह में ये पूछा जा सकता है। अगर आप कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, कॉम्पिटिशन्स के नेचर के अनुसार आप बात करें तो एथलेटिक इवेंट्स चार कैटेगरीज में डिवाइड होते हैं। पहले होते हैं आपके ट्रैक इवेंट्स, दूसरे होते हैं फील्ड इवेंट्स, तीसरे होते हैं कंबाइंड इवेंट्स और चौथे होते हैं events that are conducted outside the stadium. चार कैटेगरीज हैं, याद रखना है इसको अपने को। क्या क्या है? Track events, field events, combined events and events conducted outside the stadium. अब ट्रैक इवेंट्स कौन से इवेंट्स होते हैं? तो ट्रैक इवेंट्स वो सारे के सारे इवेंट्स होते हैं जिसमें रनिंग वगैरह जो है करवाई जाती है। अगर कोई भी इवेंट हो रहा है जिसमें दौड़ना है, भागना है, वो सारी जिसमें रनिंग आ गई वो सारे के सारे आपके ट्रैक इवेंट्स की कैटेगरी में आ, रखे जाते हैं, या फिर उनको ट्रैक इवेंट्स की आ, के के छाते के अंदर या अम्ब्रेला के अंदर में जो है काउंट किया जाता है। दूसरे होते हैं फील्ड इवेंट्स। फील्ड इवेंट्स में आपके जंपिंग हो गई, थ्रोइंग हो गई, जंपिंग, थ्रोइंग और इस तरीके की जो एक्टिविटीज वगैरह होती हैं उसके सारे के सारे इवेंट्स वगैरह इसमें आते हैं। तीसरे आपके कंबाइंड इवेंट्स होते हैं, तो ऐसे इवेंट्स जिसमें ट्रैक भी करवाया जा रहा है, जिसमें फील्ड भी करवाया जा रहा है, जिसमें कुछ आपकी जंपिंग की एक्टिविटीज भी हैं, जिसमें कुछ आपकी जो है आपका रनिंग की एक्टिविटीज भी हैं, और कुछ हैं जिसमें जंपिंग रनिंग दोनों ही करनी पड़ रही है, इस या फिर और, और आपका रनिंग या वॉकिंग इस तरीके कोई भी ना, और जंपिंग और थ्रोइंग इस तरीके के कुछ ना कुछ कॉम्बिनेशन वगैरह बने हुए हैं। इस तरीके के इवेंट्स वगैरह जो है वो कहलाते हैं आपके कंबाइंड इवेंट्स वगैरह। इसके बाद में अगले आते हैं आपके events that are conducted outside the stadium. तो ये वो इवेंट्स होते हैं जिनको हम लोग आपका ट्रैक पे नहीं करवा सकते, जिसको ग्राउंड वगैरह के अंदर नहीं करवाया जा सकता, क्योंकि इसमें ड्यूरेशन या फिर वो जो लेंथ वगैरह है, जो जो डिस्टेंस कवर करना है वो बहुत ज़्यादा होता है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप मैराथन की बात कर लें जिसमें 42.195 किलोमीटर आपको जो है चलना है, दौड़ना है, या 20 किलोमीटर या 50 किलोमीटर की वॉक हो गई। अब ये ऐसे इवेंट्स वगैरह हैं जिसको ग्राउंड के अंदर नहीं करवाया जा सकता, जिसको आप ट्रैक वगैरह पे नहीं करवा सकते, तो इसको फिर आपको रोड्स वगैरह पे करवाना पड़ता है। इसके लिए फिर रोड से एक से पर्टिकुलर पॉइंट तक दूसरे पॉइंट तक स्ट्रेच जो है वो आपको फिक्स करना पड़ता है और उस पर फिर जो है ये सारे के सारे इवेंट्स वगैरह ऑर्गेनाइज करवाए जाते हैं। तो ये आपके अलग अलग इवेंट्स वगैरह होते हैं, ये इवेंट्स की अलग अलग कैटेगरीज होती हैं। और इसमें देख लेते हैं क्लासिफिकेशन, हम लोगों को फर्दर अब ट्रैक इवेंट्स के क्लासिफिकेशन की बात करनी है। तो ट्रैक इवेंट्स का जो क्लासिफिकेशन होता है, अब ट्रैक इवेंट का मतलब क्या, दौड़ना भागना जो भी है आपका वो सारा का सारा ट्रैक इवेंट्स में आ गया। इसको भी तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया। सबसे पहले आपकी शॉर्ट डिस्टेंस रेसेस हैं, मिडिल डिस्टेंस रेसेस हैं और लॉन्ग डिस्टेंस रेसेस हैं।
अब वो आपकी 100 मीटर की दौड़ हो गई, 200 मीटर की हो गई, 400 मीटर की हो गई या फिर 110 मीटर की हो गई हर्डल रेस वगैरह, ये सारी की सारी जो है आपका शॉर्ट डिस्टेंस रेसेस में आती हैं। 800 मीटर दौड़ गए या 1500 मीटर दौड़ गए, ये आपका मिडिल रेसेस में आती हैं। इसके बाद आपका 3000 मीटर की जो स्टीपल चेस है या 3 किलोमीटर बोल लीजिए, इसके अलावा आपका 5000 मीटर यानी 5 किलोमीटर, 10000 मीटर मतलब 10 किलोमीटर या 20 किलोमीटर की वॉकिंग, अब ये सारे के सारे जो हैं लॉन्ग डिस्टेंस रेसेस या लॉन्ग डिस्टेंस इवेंट्स वगैरह की कैटेगरी में रखे जाते हैं। शॉर्ट डिस्टेंस का जो अपना ये ग्राफ चल रहा है या फिर जो अपना इस, ये जो सेक्शन चल रहा है, इसमें और भी कुछ रेसेस आती हैं। वुमेन्स वगैरह की बात की जाए, 100 मीटर हर्डल रेस हो गई, 400 मीटर की आपकी हर्डल रेस हो गई, 4 इंटू हंड्रेड मीटर रिले हो गई। अब ये 4 इंटू हंड्रेड क्यों लिखा गया है, इसका एक वजह होती है, जब पढ़ेंगे तब बताऊंगा। इसी तरह 4 इंटू फोर हंड्रेड मीटर रिले हो गई, ये भी जो है शॉर्ट डिस्टेंस की कैटेगरी में रखी जाती है। मिडिल डिस्टेंस में आपका 1500 मीटर महिलाओं को भी दौड़ना होता है तो उनके लिए भी मिडिल डिस्टेंस यही हो गया। रोड इवेंट्स वगैरह हो गए, लॉन्ग डिस्टेंस में 50 किलोमीटर की वॉकिंग होगी, मैराथन हो गया, 42.195 किलोमीटर मैन वुमेन जो भी हैं उसका जब आप करवा रहे हो, तो इस तरीके से ये अलग अलग आपके इवेंट्स वगैरह ऑर्गेनाइज करवाए जाते हैं। अब ये तो आपके ट्रैक इवेंट्स वगैरह की बात हो गई। अब हम लोग बात कर लेते हैं फील्ड इवेंट्स की। फील्ड इवेंट्स को भी दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। पहले हो गए आपके जंपिंग इवेंट्स जिसमें आपको खुद कूदना है, और दूसरा हो गया आपका थ्रोइंग इवेंट जिसमें आपको किसी चीज को एक से दूसरी जगह फेंकना है। ठीक है जी। तो जंपिंग इवेंट्स वगैरह में आपका long jump, high jump, triple jump, pole vault, इनके बारे में बातचीत करेंगे। अलग अलग तरीके की आपकी जंप्स होती हैं। थ्रोइंग इवेंट में आपका शॉर्ट पुट हो गया, डिस्कस हो गया, जेवलिन थ्रो हो गया, हैमर थ्रो हो गया, ये आपके अलग अलग इवेंट्स वगैरह होते हैं। तो इसमें आपका ये, आ, आ, ये आपके फील्ड इवेंट्स वगैरह की कैटेगरी में आते हैं। कंबाइंड इवेंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। Combined events are those events which are characterized as mixed events from the track as well as field events. Uh, for men there are uh, mixed events called decathlon and comprised of 10 events to be completed within the span of uh, two days. तो कंबाइंड इवेंट्स का मतलब क्या होता है? ये वो इवेंट्स है जिसमें ट्रैक के भी कुछ इवेंट्स वगैरह शामिल किए जाते हैं, फील्ड के भी कुछ इवेंट्स वगैरह को शामिल किया जाता है। अगर हम लोग पुरुषों की या फिर uh, अगर आदमियों की बात कर लेते हैं तो उनके लिए जो आपके ये कंबाइंड इवेंट्स या कई बार इनको मिक्स्ड इवेंट्स भी बोला जाता है, इनको ऑर्गेनाइज जो करवाया जाता है, ये जो ऑर्गेनाइज करवाए जाते हैं कंबाइंड इवेंट्स या मिक्स्ड इवेंट्स, इनको ये इनको कहा जाता है डेकेथलॉन। डेकेथलॉन जो है इसमें आपका दस इवेंट्स वगैरह करवाए जाते हैं और ये दस इवेंट्स आपके दो दिनों में कंप्लीट करवाए जाते हैं। Combined track and field events for women are called heptathlon and are divided into seven events. These mixed events are classified below. तो अब अगर महिलाओं की बात की जाए उनके लिए कंबाइंड इवेंट्स या मिक्स्ड इवेंट्स वगैरह जो होते हैं इनको ऑर्गेनाइज करवा, इनका जो नाम रखा गया है इनको बोला जाता है हेप्टाथलॉन और इसमें सात इवेंट्स वगैरह करवाए जाते हैं। याद रखिएगा इस बात को, कंबाइंड इवेंट्स का मतलब क्या, ट्रैक एंड फील्ड दोनों के इवेंट्स को मिक्स कर कर आप जो है ऑर्गेनाइज करवा रहे हैं, पहली चीज। दूसरी बात यह कि अगर आप आ, अगर आप पुरुषों के लिए करवा रहे हैं कंबाइंड इवेंट्स या मिक्स्ड इवेंट्स, उनको बोला जाता है डेकेथलॉन, और इसमें 10 इवेंट्स करवाए जाते हैं जो दो दिन में होते हैं। अगर महिलाओं के लिए करवाए जाए उनको बोला जाता है हेप्टेथलॉन, और ये सात इवेंट्स होते हैं, आ, या फिर इसमें या जो इवेंट्स वगैरह करवाए जाते हैं वो सात कैटेगरीज में डिवाइड किए गए हैं। ठीक है जी। अब क्लासिफिकेशन देख लेते हैं कंबाइंड इवेंट्स का। पहले दिन क्या क्या करवाया जाता है और दूसरे दिन क्या क्या करवाया जाता है। अगर हम लोग डेकेथलॉन की बात कर लें, यानी कि पुरुषों की बात कर लें, पहले दिन 100 मीटर की एक रेस होती है, फिर लॉन्ग जंप होता है, शॉर्ट पुट होता है, हाई जंप होता है और 400 मीटर की एक रेस होती है। दूसरे दिन की बात की जाए तो 110 मीटर का hurdle, discus throw, pole vault, javelin throw और 1500 मीटर की रेस हो गई। ठीक है जी। अगर हम लोग महिलाओं की बात कर लें तो उसमें पहले दिन 100 मीटर की रेस, हाई जंप हो गया, शॉर्ट पुट हो गया, 200 मीटर हो गया। अब डिफरेंसेस देखिएगा, पहले दिन के आपके जो इवेंट्स वगैरह हैं, 100 मीटर की रेस दोनों में कॉमन है। मेन जो है वो लॉन्ग जंप करते हैं, महिलाएं जो है हाई जंप करती हैं। शॉर्ट पुट दोनों के लिए कॉमन है। यहाँ पर हाई जंप और 400 मीटर की रेस हो रही है, यहाँ पर सिर्फ 200 मीटर की रेस हो रही है पहले दिन। तो हेप्टेथलॉन वुमेन्स का ये अलग आप में ये सारे इवेंट्स हो रहे हैं पहले दिन, और डेकेथलॉन में आपके वो सारे इवेंट्स हो रहे हैं। दूसरे दिन पुरुषों के हमने देख ही लिए हैं कि 110 मीटर का हर्डल और थ्रो और वॉल्ट और वो सारी चीजें। महिलाओं की बात की जाए तो लॉन्ग जंप होता है, जेवलिन थ्रो होता है और 800 मीटर की रेस होती है सेकंड डे। इस तरीके से आपका हेप्टेथलॉन जो है वो कंक्लूड होता है और डेकेथलॉन जो है वो कंक्लूड होता है। याद रखना है इस बात को, मिक्स इवेंट्स होंगे, अगर पुरुष पार्टिसिपेट कर रहे हैं क्या बोला जाता है, डेकेथलॉन, और अगर महिलाएं पार्टिसिपेट कर रही हैं क्या बोला जाता है, हेप्टेथलॉन। अब डेकेथलॉन में क्या क्या हो रहा है, पहले दिन 100 मीटर दौड़ा दिया, फिर लॉन्ग जंप करवा दी, शॉर्ट पुट करा दिया, हाई जंप करा दिया 400 मीटर। अगले दिन 110 metre hurdle, discus, pole vault, javelin throw 1500 metre. यहाँ पे क्या कहानी है, पहले 100 मीटर दौड़ गई महिलाएं हेप्टेथलॉन में, फिर हाई जंप कराया, शॉर्ट पुट कराया, 200 मीटर करवाया, उसके बाद में long jump, javelin throw and 800 metre. चलें आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बातचीत करेंगे जनरल रूल्स के बारे में कि कौन कौन से जो है जनरल रूल्स एंड रेगुलेशंस वगैरह होते हैं जिनका पालन जनरली जो है किया जाता है जब एथलेटिक्स वगैरह में हम लोग पार्टिसिपेट कर रहे होते हैं। देखते हैं सर, जनरल रूल्स वगैरह जो हैं जनरली ये जितने भी आपके एथलेटिक इवेंट्स वगैरह होते हैं सब में फॉलो किए जाते हैं, सब में इनका पालन होता है। कहीं पर कोई एक्सेप्शन हो तो एक अलग बात है, मगर जनरली ये रूल्स वगैरह आपके जितने भी इवेंट्स वगैरह होते हैं सब पर लागू होते हैं। तो सबसे पहला जो जनरल रूल है वो ये है कि एथलीट्स वगैरह को शूज़ वगैरह में ही दौड़ना है, आपको नंगे पैर दौड़ने की इजाज़त नहीं है, आपको चप्पल में दौड़ने की इजाज़त नहीं है, आपको इसके अलावा और कुछ पहन के अगर आप दौड़ना चाहते हैं तो वो पहन के दौड़ने की इजाज़त नहीं है। आपको दौड़ना है तो फिर आपको स्पोर्ट्स शूज़ पहन के या फिर जो स्पेसिफिक आपके शूज़ वगैरह जो स्टैंडर्ड रिकॉग्नाइज़ किया गया है अलग अलग इवेंट्स वगैरह के लिए, वो शूज़ पहन कर ही जो है आपको दौड़ना पड़ेगा। अब साथ ही साथ आपका जो एथलीट है उसकी चेस्ट पर और उसकी पीठ पर एक नंबर होना ज़रूरी है। जो भी उसका कंपटीशन वगैरह में नंबर वगैरह है, ये मैंडेटरी है कि आपको आगे की तरफ में भी चेस्ट पे भी और पीछे की तरफ पीठ पे भी वो नंबर जो है वो पहनना पड़ेगा, वो चेस्ट नंबर या फिर वो नंबर नंबर का वो नंबर का साइन वगैरह जो है आपको पहनना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर इस एथलीट ने अपने नाम यहाँ पर एक हज़ार सात इसका जो नंबर है वो पहन रखा है। यही नंबर उसने पीछे की तरफ में उसकी जो ऊपर उसने जो बनियान वगैरह पहन रखी है इसके पीछे भी पहन रखा होगा। तो इस तरीके से जो है आपको आगे पीछे दोनों तरफ एक एथलीट को एक नंबर पहनना पड़ता है जो भी उसको अलॉट किया जाता है, ये मैंडेटरी है। एक आपका पोल वॉल्ट का गेम हो गया और एक हाई जंप का गेम हो गया। उसमें ज़रूर है कि आप चाहो तो आप आगे की तरफ में नंबर पहन लो या पीछे की तरफ में पहन लो, उसमें सिर्फ एक ही नंबर पहनने की ज़रूरत है। मगर जनरली अगर आप देखोगे तो दो नंबर्स वगैरह आपको पहनना पड़ते हैं। If an athlete runs before the gun is fired it is considered as a foul and is expelled from the event. अब अपने को पता है कि जब भी हम लोग कोई रेस वगैरह करते हैं तो उसमें on your marks, get set और गो होता है। तो अगर आप ऑन योर मार्क्स पर हैं और उसके बाद गेट सेट पर आए और उसके पहले कि गो के लिए गन को फायर किया जाए, गो बोलने के लिए गन को फायर किया जाए, उसके पहले पहले ही अगर आप दौड़ गए तो अगर कोई एथलीट वगैरह गन के फायरिंग के पहले ही, गन फायर हुई उसके पहले ही अगर दौड़ जाता है तो फिर इस चीज को जो है एक फाउल कंसिडर किया जाता है, इसको एक फाउल माना जाता है और उसके चलते फिर उसको एक्सपेल कर दिया जाएगा। जब तक आपकी गन फायर नहीं हुई और उसके पहले अगर आप दौड़ गए तो फिर आपको एक्सपेल किया जा सकता है। अगर कोई कंबाइंड इवेंट वगैरह चल रहा है, यानी कि जिसमें ट्रैक और फील्ड दोनों के इवेंट शामिल है, और उसमें अगर आपका गन फायर करने के पहले अगर आपने दौड़ लगा दी तो पहली बार में इसको फाउल माना जाता है और वार्निंग दी जाती है। मगर अगर आपने फिर वही गलती करी, आपसे अगर दूसरी बार फिर से फाउल हो गया तो फिर उस कंडीशन में आपको गेम से एक्सपेल कर दिया जाता है। तो याद रखना है इस बात को कि आपके जितने भी एथलीट्स के इवेंट्स वगैरह होते हैं, स्पेसिफिकली रेसेस वगैरह जो भी होती हैं, उसमें on your marks, get set, उसके बाद गो के लिए गन गन जो है वो फायर की जाती है। अब ये जो गन फायर की जाती है, इसके फायरिंग के पहले अगर कोई एथलीट आपका दौड़ गया तो उसको फिर एक्सपेल कर दिया जाता है आपका रेस से या गेम से। और अगर कंबाइंड इवेंट्स वगैरह हो रहे हैं, मिक्स्ड इवेंट्स वगैरह हो रहे हैं, तो उसमें फिर क्या होता है, उसमें आपका एक बार पहली बार में फाउल मान लिया जाएगा अगर आप गन के पहले दौड़ गए, गन फायर होने के पहले, और सेकंड टाइम में फिर आपको या फिर सेकंड फाउल पे आपको एक्सपेल कर दिया जाएगा। चलें आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा जो आपका स्टार्टर्स हैं वो सिर्फ इंग्लिश में बोलते हैं स्टार्टिंग के टाइम पर। ये इंपॉर्टेंट है, ये एक नियम बनाया हुआ है कि स्टार्टिंग वगैरह के पहले आपका जो स्टार्टर है वो इंग्लिश में बोलता है, ताकि किसी भी तरीके का कोई कंफ्यूजन ना हो। एथलीट किसी भी क्षेत्र से आता हो, किसी भी भाषा को जानने वाला हो, ये इंग्लिश में अगर इंस्ट्रक्शंस दिए जाएंगे और लगातार उसी में उसने प्रैक्टिस करी होगी तो किसी तरीके का कोई कंफ्यूजन वगैरह नहीं होगा। तो स्टार्टर हमेशा इंग्लिश में बोलता है स्टार्टिंग के टाइम पे। If any athlete obstructs the other athletes then the referee can expel that athlete. अब अगर एक से ज़्यादा एथलीट्स वगैरह आपके पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उसमें कोई एक एथलीट अगर दूसरे एथलीट को ऑब्स्ट्रक्ट करता है, उसको रोकता है, किसी तरह टांग अड़ाने की कोशिश कर रहा है, सामने आ रहा है, किसी भी तरह से उसको ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा है, हिंडर कर रहा है, ऐसी कंडीशन में रेफरी जो है उस ऑब्स्ट्रक्ट करने वाले एथलीट को जो परेशान कर रहा है या रोक रहा है या किसी तरह से हिंड्रेंस क्रिएट कर रहा है, उस बंदे को एक्सपेल कर सकता है। In the races up to 400 meter all the athletes have to finish them in the same lane allotted to them. अब 400 मीटर तक की आपकी जितनी भी रेसेस होती हैं, 100 मीटर की हो गई, 200 मीटर की हो गई, 400 मीटर की जो रेसेस वगैरह होती हैं, इसमें आपको जो लेन दी गई है उसी में आपको अपनी रेस खत्म करनी है। जैसे यहाँ पे ग्राउंड पे आपको दिख रहा है कि ये जो एथलीट है ये अपनी इस लेन में दौड़ रहा है, ये जो एथलीट है ये अपनी इस लेन में दौड़ रहा है, ये वाला जो एथलीट है वो अपनी इस लेन में दौड़ रहा है। तो 400 मीटर तक की आपकी जितनी भी रेसेस वगैरह होती हैं इनको अपनी ही लेन में खत्म करनी होती हैं। जिस लेन, जो लेन आपको अलॉट की गई है, जो दो लाइनें आपको दी गई हैं जिसके बीच में आपको दौड़ना है, उतने ही ट्रैक पर आपको दौड़कर अपनी रेस खत्म करनी है। 800 मीटर की जो आपकी रेस होती है उसमें जरूर है कि आपका पहला कर्व आने के बाद में आप अपना लेन चेंज करते हो। लेट से कि मैं अपनी इस लेन में दौड़ रहा हूं और यहाँ पे आपका पहला कर्व आया 800 मीटर के बाद में, तो उसके बाद में मैं अपना अपने जो मेरे लेन के साइड में जो पहला लेन है मैं उसमें आपका शिफ्ट कर जाता हूं। तो 800 मीटर की रेस में जो है आपका लेन्स वगैरह चेंज होती हैं। आपका पहला कर्व आने पे आप जो है अपनी आपकी जो भी लेन में आप दौड़ रहे हो उसकी फर्स्ट लेन में आप शिफ्ट हो जाते हो। अब एथलेटिक ट्रैक की बात कर लेते हैं तो athletic track basically oval shape का होता है और कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलता है। एथलेटिक ट्रैक आज की तारीख में ओवल शेप का होता है, कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलता है। या इस तरह से बोल सकता हूं कि दो आपकी जो स्ट्रेट लाइंस हैं और आपके जो दो हेमिस्फेरिकल शेप या फिर दो आपके सेमी सर्कल्स को अगर आप जोड़ते हुए इस तरीके का स्ट्रक्चर आप बनाओगे, ये एक तरीके से कैप्सूल वगैरह जैसा जो है दिखता है। तो ये जो है आपका इस लगभग इसी तरीके का कुछ शेप वगैरह आपको देखने को मिलता है। ये आपका एथलेटिक ट्रैक वगैरह हो गया। नेशनल इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन्स वगैरह में इसी का इस्तेमाल करते हैं। आप सिंथेटिक का हो सकता है, ग्रास का हो सकता है, वो डिपेंड करता है। जनरली आज की तारीख में सिंथेटिक के इस्तेमाल किए जाते हैं, मगर इस तरीके का ओवल शेप वगैरह जो है इसमें आपको देखने को मिलता है। अब ये जो आपका यहाँ पे जितनी भी रेसेस वगैरह होती हैं, 400 मीटर की रेस हो गई है, इसके अलावा भी जो आपकी रेसेस वगैरह होती हैं या जिसमें आपके एथलीट्स को सेपरेट लेन्स में दौड़ना होता है, तो वो लेन्स वगैरह भी इसके ऊपर अलग से बना के बताई गई हैं। ये जो लाइनें हैं जिनके बीच में स्पेस है वो लेन्स वगैरह हैं, इसमें इनको दौड़ना होता है। और हर एक जो आपकी ये जो लेन वगैरह है उसकी विड्थ आपका 1.22 मीटर रख से 1.25 मीटर के बीच में रखी गई है। और लाइंस जो इस पर बनाई जाती हैं लेन्स के लिए, हर एक की जो विड्थ है वो 5-5 सेंटीमीटर की रखी गई है, ये याद रखिएगा। चलें आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं methods of starting the race के बारे में। रेस वगैरह जो है आपकी शुरू होती है, उसके लिए आपको एक गन का फायर दिया जाता है। जो रेफरी वगैरह है या जो भी ग्राउंड पे मौजूद है बंदा, वो गन फायर करता है। वो एक इंडिकेशन होता है कि अब आपकी रेस जो है शुरू हो गई है। ठीक है जी। अब जब एक बार रेस शुरू हो गई है तो फिर एथलीट का काम क्या है? एथलीट का काम है कि भाई उसमें आपको दौड़ना है, आपको बाकी सबको आउट परफॉर्म करना है और आपको सबसे पहले पहुंचना है, तो आप जीत विजेता जो है वो डिक्लेयर किए जाओगे। अब ये जो रेस में आप दौड़ना शुरू करते हो, गन फायर होते ही जो आपने दौड़ना शुरू किया, आपने दौड़ लगाई, इसके लिए जो चीज़ आप शुरू करते, जो आप करते हो उसको बोला जाता है स्टार्ट। आप स्टार्ट लेते हो और उसके बाद में आप दौड़ना शुरू करते हो। अब ये जो स्टार्ट होता है बेसिकली या मेनली दो तरीके का होता है। एक इसमें से हमको एक तरीके का स्टार्ट जो है उसके बारे में बातचीत करनी है और उसका नाम है क्राउच स्टार्ट। क्राउच स्टार्ट जो है ये खास तौर पे आपकी स्प्रिंट रेसेस में जो फर्राटा दौड़ दौड़ होती है 100 मीटर, 200 मीटर, 400 मीटर, उसमें इस्तेमाल होता है। इसमें स्टार्टिंग ब्लॉक का इस्तेमाल किया जाता है और इसकी मदद से स्टार्टिंग ब्लॉक पर आप अपने पैरों को रख के, अपनी पोजीशन जो रख के बैठे हुए हो और क्राउच स्टार्ट वगैरह में की मदद से अगर आप शुरू कर रहे हो तो इससे होता यह है कि आप अपने रिएक्शन, आप अपनी स्पीड और आप, और अपने एक्सप्लोसिव पावर का बेटर इस्तेमाल आप कर पाते हो। जैसे यहाँ पर ये एथलीट वगैरह की फोटो की फोटो देखिए, इसके जो पैर हैं उसके पीछे में आपको कुछ सपोर्ट स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा होगा, वेज के शेप का या फिर ट्रायंगल के शेप का। तो ये जो चीज़ है ये स्टार्टिंग ब्लॉक है, ठीक है जी। ये स्टार्टिंग ब्लॉक वगैरह आपका रखा हुआ है, उसके ऊपर उसने अपने पैरों को रखा है, एक सर्टेन पोजीशन में है, और उसके बाद में वो स्टार्ट करते हुए जो है यहाँ से एकदम से वो गोली की तरह फिर निकलेगा। तो इस तरीके के आपका जो क्राउच स्टार्ट है जनरली आपका स्प्रिंट रेसेस या फर्राटा दौड़ों में इस्तेमाल होता है, पहली बात। दूसरी बात ये कि इसमें एक स्टार्टिंग ब्लॉक का इस्तेमाल किया जाता है एंड इससे होता क्या है, आपकी रिएक्शन, आपकी स्पीड और आपकी एक्सप्लोसिव पावर का अच्छा और बेटर इस्तेमाल होता है। अब ये जो क्राउच स्टार्ट होता है इसको भी तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। सबसे पहली कैटेगरी कहलाती है बंच स्टार्ट या फिर बुलेट स्टार्ट। बंच स्टार्ट या बुलेट स्टार्ट जो होता है इसमें ये इसमें आपका जो स्टार्टिंग लाइन है और आपका जो स्टार्टिंग आपका जो ब्लॉक है, जो स्टार्टिंग लाइन हो गई और आपका जो ये ब्लॉक हो गया, ये लाइन और आपका ये जो ब्लॉक है जिस पे इसने पैर रखे हुए हैं, इनके बीच में 16 से 19 इंच के आसपास का डिस्टेंस रहता है। 16 से 19 इंच के बीच का डिस्टेंस आपको स्टार्टिंग लाइन और स्टार्टिंग ब्लॉक के बीच में देखने को के लिए मिलता है। The distance between both the blocks may be 8 to 11 inches. अब ये जो दोनों ब्लॉक्स वगैरह के पोर्शन आपको देखने को मिल रहे हैं, ये जो आपके ब्लॉक्स के दोनों हिस्से आपको देखने को मिल रहे हैं, इनके बीच में 8 से 11 इंच के आसपास का डिस्टेंस आपको देखने को मिल सकता है। इसके बाद <clears throat> the athlete sets the body in crouching position in such a way that the rear toe and the heel of the front foot should be in a straight line. अब एथलीट अपने आप को क्राउचिंग पोजीशन में या फिर इस तरीके की पोजीशन में ऐसे लेकर आता है या इस तरीके से रखता है कि आपका रियर टो और हील जो है वो एकदम front of the front foot should be in a straight line. आपका जो ये आपका जो फ्रंट वाला फुट है इसमें आपका और इसके आपका जो रियर वाला टो है ये दोनों एकदम स्ट्रेट लाइन में आने चाहिए, ये जो है एकदम आपके स्ट्रेट लाइन में होने चाहिए। आगे the toe should be behind the starting line like a bridge but in the but in the line of big toe. तो यहां पर अपने को क्या बताया गया, the athlete sets the body in crouching position in such a way that the rear toe, that the rear toe and the heel of the front foot should be in a straight line. अब एथलीट क्या करता है, अपने आप को क्राउचिंग पोजीशन में रखता है, यानी कि कुछ इस तरीके की पोजीशन में रखता है, या फिर यूं बोल सकते हैं कि ये जो आपका ये वाली पोजीशन वगैरह है ये आपकी क्राउचिंग पोजीशन है, इसमें रखता है। इस तरीके से रखता है कि आपका जो heel of the front foot है, that the rear toe and the heel of the front foot, यानी कि पीछे वाले पैर का जो पंजा है वो और आपका जो फ्रंट वाला फुट है इसकी हील जो है वो एक स्ट्रेट लाइन में होनी चाहिए, ठीक है जी। तो आपने पोजीशन इस तरीके की रखनी है, इस तरीके से आपने क्राउचिंग पोजीशन में आना है कि आगे वाला पैर जो है उसकी हील हो और पीछे वाले पैर का जो पंजा है ये एकदम एक दूसरे के साथ में स्ट्रेट लाइन में आने चाहिए, एक चीज। दूसरी चीज, the toe should be behind the starting line like a bridge but in the line of the toe. अब आपके जो दोनों के दोनों टोज हैं ये आपके स्टार्टिंग लाइन के पीछे होने चाहिए और एक ब्रिज जैसी आपको पोजीशन देखने के लिए मिलनी चाहिए। और आपका जो फ्रंट में ये जो आपका टो वगैरह है इसकी लाइन में आपको इन दोनों को इंक्लाइन अलाइन रखना है। In the set position the hip should be slightly lifted, slightly lifted up and the arm should be straight. अब इसमें आपकी दोनों आर्म्स वगैरह जो है वो स्ट्रेट होनी चाहिए और जो आपके हिप्स वगैरह हैं वो थोड़े से आपको लिफ्ट अप करके रखने हैं। ये पोजीशन वगैरह बना के रखनी है। तीन बातें हैं। पहला क्या, इस तरह से रखो कि पीछे वाले पैर का जो पंजा है वो आगे वाली हील के साथ में सीध में आ जाए, स्ट्रेट लाइन में आ जाए। अब आपके जो दोनों टोज वगैरह हैं वो ब्रिजिंग पोजीशन में होने चाहिए, मगर आगे वाला जो पैर है उसके साथ स्ट्रेट लाइन में या उसके अलोंग जो है अपने आप को अलाइन या फिर इंक्लाइन रखना है। तीसरी चीज, दोनों हाथ आपके स्ट्रेट होने चाहिए जैसे इसने रखा हुआ है। और चौथी चीज, आपके हिप्स वगैरह को थोड़ा सा आपको लिफ्ट अप रखना है। This last position in the bunch start is a little unstable which helps the athletes in leaving the block quickly. अब ये जो लास्ट वाली पोजीशन है जिसमें अल्टीमेटली आप इस तरह से हो, ये थोड़ा सा अनस्टेबल है, इसमें आप लंबे वक्त तक रह नहीं सकते, तो अल्टीमेटली बॉडी भी इस पोजीशन से निकलने की कोशिश करती है और इसके चलते आप क्विकली जो है अपना ब्लॉक वगैरह लीव करते हैं एंड अल्टीमेटली रेस वगैरह शुरू करते हैं। अब आ जाते हैं हम लोग मीडियम स्टार्ट के ऊपर। मीडियम स्टार्ट में the distance of the block from the starting line is 15 to 18 inches. तो मीडियम स्टार्ट में क्या किया जा रहा है, आपका जो ब्लॉक का डिस्टेंस है वो 15 से 18 इंच कर दिया गया है। यहाँ 16 से 19 इंच था, यहाँ पे 15 से 18 इंच कर दिया गया है, यानी कि एक एक इंच जो है इसको एक इंच जो है इसके आसपास में डिस्टेंस में कमी आई है। The distance between both the blocks may be 15 to 20 inch, मगर यहाँ पर जो दोनों ब्लॉक्स हैं आपके स्टार्टिंग ब्लॉक के, उसका जो उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो 15 से 20 इंच कर दिया गया, यानी कि बढ़ा दिया गया। आगे, the knee of a rear leg and the arch of the front foot should be in a straight line. आपका जो पीछे वाला पैर है उसकी नी हो गई और आपका जो फ्रंट वाला फुट है उसका जो आर्च हो गया, इनको आपको स्ट्रेट लाइन में रखना है। The shoulders and the hips are almost in the straight line. अब यहां पर एक बात जो कॉमन है वो क्या है, आपके हिप्स हो गए और आपके शोल्डर्स जो हो गए वो एक स्ट्रेट लाइन में है, बाकी मोर और लेस इसके पहले वाले की तरह ही है। पैर हाथ उसी तरह से स्ट्रेट रखने हैं, थोड़ा सा पैरों के बीच में डिस्टेंस आपका आपने बढ़ा दिया है स्टार्टिंग ब्लॉक के बीच में डिस्टेंस करके, बाकी आपके हिप्स और आपके जो शोल्डर्स हैं वो एकदम स्ट्रेट लाइन में आ गए मोर और लेस, मगर इसके अलावा इसमें और ज्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलता। तीसरा है आपका इलोंगेटेड स्टार्ट। इलोंगेटेड स्टार्ट में आप ये है कि आपके जो दोनों पैर हैं इनके बीच में डिस्टेंस बहुत ज्यादा बढ़ जाता है और आप थोड़ा सा आगे की तरफ में जो है झुक जाते हैं, बाकी इसके अलावा और ज्यादा फर्क आपको इसमें देखने के लिए नहीं मिलता। The distance of the block from the starting line is 11 to 14 inch. आपका जो ब्लॉक है वो 11 से 14 इंच के डिस्टेंस पर है। The distance between both the blocks may be 25 to 29 inches. आपका जो स्टार्टिंग ब्लॉक्स है उनके बीच में जो दोनों दोनों आपके जो ब्लॉक्स हैं उसके बीच में डिस्टेंस बढ़ जाता है, अकॉर्डिंगली आपके दोनों पैरों के बीच में जो डिस्टेंस वगैरह है वो बढ़ जाता है। इस क्राउच पोजीशन में जो डिस्टेंस होता है ब्लॉक्स का के बीच में वो डिपेंड करता है लेग्स की लेंथ के ऊपर। अब आपकी लेंथ कितनी है पैरों की उसके ऊपर भी काफी हद तक ये चीज डिपेंड कर जाता है। बाकी breadth of the hip, length of the torso, आपके ओवरऑल फिजिकल जो आपका आपका जो डायमेंशन है उसके ऊपर काफी हद तक ये चीज डिपेंड कर जाती है। इलोंगेटेड स्टार्ट जो है थोड़ा सा अनकंफर्टेबल है, जनरली लोग इसके साथ में नहीं जाना पसंद करते। मैक्सिमम लोग जो हैं वो मीडियम स्टार्ट को पसंद करते हैं। बाकी आपके जो दोनों स्टार्ट्स हैं, बुलेट स्टार्ट हो गया या फिर ये जो इलोंगेटेड स्टार्ट हो गया, इसकी अपेक्षा आपका जो मीडियम स्टार्ट है उसको ज्यादा पसंद किया जाता है। और मोस्ट ऑफ द एथलीट जो है इस पर्टिकुलर पॉस्चर या इस पर्टिकुलर पोजीशन के साथ में ही जो है अपना स्टार्ट लेते हैं। The distance between the blocks front and the rear varies and depends on the height of the athlete. अब दोनों ब्लॉक्स के बीच में आपका जो स्टार्टिंग ब्लॉक है उसके दोनों आपके जो पोर्शंस हैं दोनों ब्लॉक्स के बीच में कितना का डिस्टेंस रहेगा, ये मोर और लेस अब आपके एथलीट्स की हाइट और वेट पे भी, हाइट और डायमेंशंस पे भी डिपेंड करता है, जो आपने अभी स्टैंडर्ड देखा है। इसके अलावा चले आगे देखते हैं। अब हम लोग बातचीत करेंगे स्टार्टिंग ब्लॉक के बारे में कि स्टार्टिंग ब्लॉक क्या होता है। इतनी देर से जो बार बार इसका जिक्र आ रहा है तो इसका क्या इंपॉर्टेंस या क्या रेलेवेंस है, थोड़ा सा इसके बारे में डिस्कशन वगैरह या थोड़ी चर्चा इसके बारे में हम लोग करते हैं, देखते हैं सर। तो अब अपने को स्टार्टिंग ब्लॉक के बारे में बातचीत करनी है। तो जैसा कि हमने इसके पहले देखा कि आप भाई अपना रेस वगैरह जो है उसमें स्टार्ट लेके फिर आप अपनी रेस को शुरू करते हैं। अब स्टार्ट जितना अच्छा रहेगा उतना इफेक्टिवली आप अपनी पावर, अपने इम्पल्स, अपने पुश और बाकी सारी चीज़ों का इस्तेमाल कर पाएंगे। अब सवाल ये उठता है कि अच्छा स्टार्ट लेने के लिए किया क्या जाए, तो वो अच्छा स्टार्ट लेने के लिए एक डिवाइस का इस्तेमाल किया जाता है जिसका नाम होता है स्टार्टिंग ब्लॉक। अब ये, आ, किसी भी पर्टिकुलर स्प्रिंटिंग एबिलिटी की बात की जाए, स्प्रिंटिंग एक्टिविटी की बात की जाए, उसमें अपनी स्प्रिंटिंग एबिलिटी को इन्हेंस करने के लिए जनरली स्टार्टिंग ब्लॉक का इस्तेमाल किया जाता है ताकि आपको एक अच्छा स्टार्ट वगैरह जो है मिल सके। ये एथलीट को अच्छा सपोर्ट देता है और आपका बॉडी वगैरह को जो है आगे की तरफ रखने में अपनी बॉडी को जितना हो सके उतना जल्दी आपका एक्सपेल कर कर उस पोजीशन में, रनिंग पोजीशन में लाने में जो है आपकी मदद वगैरह करता है। तो वही बात यहाँ लिखी है, the starting block helps an athlete to give support during the start of race to expel the body forward. पहले दिखता कैसे है वो आपको दिखा देता हूँ, बाकी बात में उसके बात करेंगे। ये देखिए, एक स्टार्टिंग ब्लॉक जो है कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलता है। इसके ऊपर ये जो दो आपके ये एक दो आपके वेज शेप के जो ये दो वेज शेप के जो है सपोर्ट रखे हुए हैं, इस पर आप अपने लेग्स वगैरह रखते हैं और इनको एडजस्ट कर सकते हैं आप अपने आ, अपने पॉस्चर के हिसाब से और अपनी हाइट वगैरह के हिसाब से। आप चाहो तो इनके बीच में जो डिस्टेंस है इसको बढ़ा भी सकते हो, कम भी कर सकते हो, डिपेंड करता है कि आपको किस तरीके से जो है अपने पॉस्चर को रखना है स्टार्ट वगैरह लेने के पहले, किस तरीके की पोजीशन जो है आप बनाना चाहते हो। ये हो गया। एक और फोटोग्राफ देखें इसका, ये लाइन से देखिए। अब यहाँ पर आपका ऑन your marks और गेट सेट करके लोग खड़े होते हैं, वहाँ पर ये स्टार्टिंग ब्लॉक्स वगैरह अपने लगे हुए हैं। अब एथलीट्स वगैरह इनके ऊपर जो है अपने पैर वगैरह रखते हैं, दोनों जो आपके वेज शेप सपोर्ट दिए हुए हैं उनके ऊपर अपने शेप अपने पैर रखते हैं। उसके पहले इनको एडजस्ट किया जाता है अकॉर्डिंगली कि आप अपनी डायमेंशंस वगैरह के हिसाब से जिस पोजीशन में आना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आप इसको एडजस्ट करते हैं और उसके बाद फिर इसके ऊपर on your marks get set and then आपका फिर जो भी स्टार्ट वगैरह होता है आपका रेस वगैरह में फिर आप इफेक्टिवली अपना स्टार्ट दे सको, उसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब स्टार्टिंग ब्लॉक की खासियत यह है कि इसको राइट एंगल पर रखना ज़रूरी होता है और ये अपनी हाइट जो होती है एथलीट की उसके अनुसार एडजस्ट किया जाता है।
दो क्वालिटीज़ या दो रिक्वायरमेंट एक अच्छे स्टार्टिंग ब्लॉक में होती हैं कि वो स्ट्रांग होना चाहिए। अब ये नहीं होना चाहिए कि इसके ऊपर आपने पैर रखा और वो ढह गया या फिर वो बेंड हो गया या फिर उसको वो जो है फेल कर जाए स्ट्रक्चर वगैरह, तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। दूसरा, ये एडजस्टेबल होना ज़रूरी है, इसमें आप एडजस्ट वगैरह अच्छे से इसको कर सकें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब स्टार्ट करने के पहले एक एथलीट को आपका काम और कंपोज रहना चाहिए एंड आपकी जो भी कमांड्स वगैरह मिल रही हैं उसके अनुसार आपको चलना है। अब आप इस पर जब सेट करते हो अपने आप को तो उसके बाद में रेस शुरू होने के पहले जो इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं on your marks get set and go, थोड़ा सा उसके बारे में बात करते हैं। आपको जब ऑन योर मार्क्स की कमांड मिलती है तो एथलीट जो है स्टार्टिंग लाइन की तरफ जाते हैं और अपनी अपनी पोजीशन ले लेते हैं स्टार्टिंग ब्लॉक के ऊपर कुछ इस तरीके से। अब ये आपने स्टार्टिंग ब्लॉक्स के ऊपर अपने पैर रखे हुए हैं और ये ऑन योर मार्क्स की पोजीशन पे आ गए हैं। अब ये जो है, अभी आपका जो हेड है वो एक रेस्टिंग पोजीशन में होता है, थोड़ा सा नीचे की तरफ में झुका हुआ है इस तरीके से। इसमें आपके हैंड्स वगैरह को आपने स्टार्टिंग लाइन के पीछे पैरेलली रख लिया और अकॉर्डिंगली जो है अपने वेट की शोल्डर्स के अनुसार जो है सेट कर लिया है। बॉडी का वेट जो है पूरा आपने इस पर्टिकुलर पोजीशन में आपके रियर नीज जो हैं उसके ऊपर और अपने हैंड्स वगैरह के ऊपर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है, यानी कि पीछे वाला जो घुटना है इसके ऊपर और जो दोनों आपके हाथ आगे की तरफ है इस पर आपने अपने बॉडी के वेट को जो है डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है। अब स्टार्टिंग पोजीशन जो रहती है उसमें शोल्डर्स जो हैं आप चाहो तो उनको अपनी स्टार्टिंग लाइन के आगे मूव कर सकते हो, यानी कि इस तरीके से आपने अपनी पोजीशन ले ली और अब आपकी स्टार्टिंग लाइन यहाँ से गुजर रही है, आप चाहो तो अपने शोल्डर्स को आगे की तरफ बढ़ा के स्टार्टिंग लाइन के आगे लेकर जा सकते हो, मगर आपका ओवरऑल जो कोई बॉडी का पार्ट है वो स्टार्टिंग लाइन से छूना नहीं चाहिए। नेक वगैरह जो है उसको रेस्टिंग पोजीशन में रखना है और कंसंट्रेट करना है नेक्स्ट कमांड वगैरह के लिए। इसके ये ऑन योर मार्क्स कुछ इस तरीके से जो है आपको देखने के लिए मिलता है। एनसीईआरटी में आपको ये फोटोग्राफ्स वगैरह जो हैं दी गई हैं और ये रियल लाइफ की एक फोटोग्राफ मैंने यहाँ पे लगाई है। चले आगे बढ़ते हैं। अब सेट में आपकी क्या पोजीशन रहती है? सेट के केस में आपकी पोजीशन ये होती है, जैसे ऑन योर मार्क्स के बाद में गेट सेट या फिर सेट बोला जाता है, athlete keeps the back a little above the shoulder. ऐसी परिस्थिति में आप अपनी कोशिश ये करते हो कि अपनी जो बैक है इसको अपना शोल्डर्स के थोड़ा सा ऊपर की तरफ में उठा सको, अपना जो रियर पोर्शन है इसको थोड़ा सा अपना शोल्डर्स के बराबर ला सकें या शोल्डर से ऊपर की तरफ में उठा सकें। बॉडी का जो वेट है वो आप पूरी तरीके से अपने फ्रंट फुट और हैंड्स वगैरह के बीच में डिस्ट्रीब्यूट करते हो। मतलब ये कि पहले आपका जो बॉडी का वेट था वो पीछे वाली नी के ऊपर डिस्ट्रीब्यूटेड था जब वो ज़मीन से लगी हुई थी। अब जैसे ही आपने सेट की पोजीशन में आए तो फिर ऐसी कंडीशन में आपने आगे वाले पैर के ऊपर और दोनों हाथों के ऊपर अपनी बॉडी की पोजीशन को, अपने वेट को जो है डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है। अब ये जो पोजीशन होती है आप चाहो तो लगा कर देखो इस पोजीशन को ऑन योर मार्क्स और उसके बाद में गेट सेट कर कर देखो, आपको एक बात समझ में आएगी कि आप इस पोजीशन में बहुत ज़्यादा स्टेबल नहीं हो, आप बहुत लंबे वक्त तक इस पोजीशन में रह नहीं सकते, आपके हाथ पैर कांपने लगेंगे और बैलेंस बिगड़ने लगता है। तो कुल मिलाकर ये पोजीशन अनस्टेबल है और टेंस, टेंस पोजीशन होती है, इसलिए बॉडी की कोशिश भी होती है कि जितना जल्दी हो सके इस पोजीशन से निकल सके और इसी वजह से इस पर्टिकुलर पोजीशन में ब्लॉक को छोड़ने में आसानी होती है। जनरली क्या होता है कि हम सबके शरीर एक आपका कंफर्टेबल पोजीशन में जाना चाहते हैं, कंफर्टेबल स्टेट में रहना चाहते हैं। अब उस कंफर्टेबल स्टेट से निकाल कर अगर आप उससे कोई काम करवाने की कोशिश करोगे तो उसको फिर अपने आप को उसके उस पोजीशन में लाने में या उस पर्टिकुलर मोशन में लाने में थोड़ा वक्त लगता है, क्योंकि वो अपना कंफर्टेबल या रेस्ट की पोजीशन छोड़ना नहीं चाहती। अब यहाँ पर जो पोजीशन पे आप हैं, भले आप यहाँ पे रुके हुए हैं, रेस्ट में हैं, मगर आप कंफर्टेबल नहीं है, सिचुएशन अनस्टेबल है, वेट पूरा इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड वगैरह नहीं है। इन सारी चीज़ों के चलते अब बॉडी इससे निकलना चाह रही है, तो ये जो टेंस और अनस्टेबल पोजीशन है इसके चलते आप जो है ब्लॉक इजीली छोड़ सकते हैं। Head should be in resting position and grip on the back should be strong. Head आप जो है आपका रेस्टिंग पोजीशन में रखें, ग्रिप ग्रिप वगैरह उसको स्ट्रॉन्ग रखें। और इसके साथ ही अब आपको इतना अलर्ट रहना चाहिए कि जैसे ही गो बोला जाएगा या फिर गो के लिए जो गन आपकी दागी जाएगी उसके साथ में आप जो है खटाक से दौड़ना शुरू कर सकें या स्प्रिंट शुरू कर सकें। तो जनरली होता यह है गो नहीं बोला जाता अपन लोगों ने, क्योंकि अब यहाँ पर गन शॉट्स वगैरह की उतनी प्रथा नहीं है, स्कूल में गन शॉट वगैरह नहीं चलता, तो आपने on your marks get set के बाद में जनरली रेसेस वगैरह के साथ में गो सुना होगा या सीटी मारते हुए सुना होगा। जनरली होता यह है गन शॉट लगाया जाता है, गन जो है उससे गोली चलाई जाती है। वो ऑब्वियसली बात है नॉन लेथल गोली वगैरह होती होगी, non lethal non lethal gun shot होता होगा। मगर जैसे ही आपका गन शॉट हुआ तो उसका मतलब है कि गो का साइन दे दिया गया है। उसके बाद में अब एथलीट को जितना हो सके उतना जल्दी जो है अपने ब्लॉक को छोड़ना है, और इसके इसी के चलते अब आपका होता यह है कि एक अच्छा स्टार्ट आपको मिल जाता है, और उसके बाद में फिर आपकी एबिलिटी वगैरह है कि आप अल्टीमेटली कितना अच्छा जो है स्प्रिंट कर सकते हैं। The athlete should lift his body gradually after taking a start. तो जैसे ही आपने स्टार्ट लिया है उसके बाद में आपको धीरे से ग्रेजुअली जो है अपनी बॉडी को उठाना है, एंड उसके बाद में फिर आपको दौड़ जाना है, उसके बाद में जो है फिर आपको स्प्रिंट अपना करना शुरू होना है। देखिए इस तरह से ये स्टार्ट की पोजीशन थी और इस तरह से जो है आप अल्टीमेटली रेस में या स्प्रिंट की पोजीशन में आएंगे। देख लीजिए। चले अब बात कर लेते हैं फिनिशिंग की। रेस शुरू तो हो गई मगर रेस को फिर अपने को ख़त्म भी करना है। ऑब्वियस सी बात है, अगर आपको रेस जीतनी है तो रेस जीतने के लिए क्या ज़रूरी होता है, आपको सबसे पहले जो है दौड़कर पहुंचना पड़ेगा। अगर आप सबसे पहले नहीं दौड़ पाए तो फिर सेकंड नंबर पर जाइए, सेकंड नंबर पर नहीं जा पाए तो थर्ड नंबर पर जाइए। तो टाइप्स ऑफ फिनिशिंग में फिनिशिंग जो है बहुत इंपॉर्टेंट होती है रेस में। थोड़ा बहुत भी अगर डिफरेंस आएगा तो या तो आप रैंकिंग में आपकी जो है वो अल्टर हो जाएगी, या फिर आप पूरा जो टॉप तीन होते हैं जिनको मेडल्स मिलते हैं आप उससे बाहर हो जाओगे। पीटी उषा का केस आपको पता ही होगा और मिल्खा सिंह का भी केस आपको पता होगा कि वो फ्रैक्शंस ऑफ सेकेंड्स वगैरह के चलते आपका चौथी पोजीशन पर आए थे और उसके कारण जो है उनके हाथों से मेडल वगैरह चला गया था ओलंपिक्स में। तो कुछ आपकी टेक्निक्स वगैरह होती हैं, इनका इस्तेमाल कर कर आप अपनी फिनिशिंग वगैरह को जो है ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं। अब कौन कौन सी टेक्निक्स हैं फिनिशिंग वगैरह के लिए, थोड़ा उनको देख लेते हैं। सबसे पहला है लंजिंग फॉरवर्ड टेक्निक टेक्निक या lunging forward technique. Lunging forward technique में होता यह है कि आप अपनी बॉडी का थोड़ा सा हिस्सा जो आपके कंधे और आपका आ, सर वगैरह है वो थोड़ा सा आगे की तरफ में झुका देते हैं, और उसके चलते जो है आप आपका जो पैर वगैरह जब फिनिशिंग लाइन को क्रॉस करेंगे उसके पहले ही आपका सर जो है वो फिनिशिंग लाइन से टकरा जाएगा या फिनिशिंग लाइन वगैरह को पार कर लेगा। ठीक है जी। अब इसमें मगर अपने बैलेंस को बना के रखने के लिए आप अपने हाथों को जो है पीछे की तरफ में पीछे की तरफ में जो है एक्सपैंड, पीछे की तरफ में स्प्रेड करते हैं और अपनी चेस्ट को आगे की तरफ में एक्सपैंड करते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से जो है आप अपने सर थोड़ा सा अपने बॉडी के अपर पोर्शन को झुकाए हैं और बैलेंस को बनाने के लिए हाथों को पीछे करके आपने रखा हुआ है। हाथों को पीछा करने के बाद में आपका हाथों को पीछा करके पीछे की तरफ में करके अपनी चेस्ट को एक्सपैंड कर कर जो है आप बैलेंस वगैरह बनाने की कोशिश कर रहे हैं और वेट डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं। While spreading his arms the athlete needs to balance his body. और ऑब्वियस सी बात है, ये सारी चीज़ें की इसलिए जा रही हैं, हाथों को पीछे की तरफ में स्प्रेड करना, चेस्ट को एक्सपेंड करना, ताकि आप अपनी बॉडी के बैलेंस को बनाकर रख सको। तो एक तो ये तकनीक होती है लंजिंग फॉरवर्ड। दूसरा होता है शोल्डर श्रग। शोल्डर श्रग में ये होता है कि एथलीट जो हैं अपने सर वगैरह को या फिर अपने अपर पोर्शन को झुकाने की जगह अपने पूरे के पूरे कंधे जो हैं वो बेंड कर देता है और अपने फिनिशिंग लाइन की तरफ जो है आ, जाता है। The body weight is carried forward while maintaining the balance of the body. अब ये पूरे प्रोसेस में जो है आपका बॉडी का वेट वगैरह जो है उसको मेंटेन करना पड़ता है। अब देखिए यहाँ पर आपने पूरे कंधे वंधे जो हैं झुका दिए हैं। While shrugging the shoulder, the athlete needs to bend his head as well as upper body towards the finish line. अब ये पूरी की पूरी प्रोसेस जो है जिसमें आप अल्टीमेटली अपने आप को इस तरीके से झुका रहे हो, ये सारी की सारी चीज़ें की इसलिए जा रही हैं ताकि आप अपनी फ्रंट लाइन जो है उस तक जल्दी पहुंच सको। तो जितना आगे आप झुक कर करोगे उतना जल्दी आप अपनी फ्रंट लाइन को छू लोगे अपने पैरों के पहले। तो जितना आप बैलेंस के साथ में बेंड कर सकते हो उतना बेंड कर कर इसमें दौड़ा जाता है। तीसरा होता है रन थ्रू। जनरली ये नई नए एथलीट्स वगैरह जो हैं, जो इतना ज़्यादा प्रोफेशनल नहीं है, जो इतना ज़्यादा अभी पारंगत नहीं हो पाए, उनके लिए टेक्निक इस्तेमाल की जाती है। इसमें आपके जो एथलीट्स होते हैं वो फिनिशिंग फिनिश लाइन जो है उसको दौड़ कर पार कर लेते हैं। आ, उसके बाद में भी जब एक बार आपकी रेस कंप्लीट हो गई है तब भी वो रुकते नहीं हैं, थोड़ा सा वो आगे दौड़ते चले जाते हैं और धीरे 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 वो अपना मोमेंटम वगैरह कम करते हैं वक्त के साथ में। एकदम से फिनिश लाइन आने के बाद में अपना मोमेंटम वगैरह डाउन नहीं करते। अब अगली बात अपने को करनी है रिले रेसेस की। रिले रेसेस क्या होती हैं, थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग डिस्कशन वगैरह करेंगे। चलें देखते हैं सर। तो रिले रेसेस जो हैं ये आपकी टीम इवेंट्स होती हैं। इसमें एक इंडिविजुअल बंदा पार्टिसिपेट नहीं करता, इसमें कुछ लोग जो हैं एक टीम के तौर पर कम्पीट करते हैं और उन सबका जो परफॉर्मेंस रहता है ओवरऑल उसके बेसिस पर ये डिसाइड होता है कि आपकी टीम एज अ वोल जीतेगी या हारेगी। इस रेस में जनरली आपके चार रनर जो हैं वो दौड़ते हैं और वो एक सर्टेन डिस्टेंस वगैरह कंप्लीट करते हैं। मतलब वो चारों साथ में नहीं दौड़ते, एक एक करके जो हैं वो एक सर्टेन डिस्टेंस वगैरह दौड़ते हैं और चारों का फिर सम टोटल जो है आपका टोटल डिस्टेंस वगैरह के बराबर निकल कर आता है। हर एक जो आपकी रिले टीम होती है इसमें चार आपके रनर्स होते हैं और आपको जो टोटल डिस्टेंस दौड़ना है एक टीम के तौर पर हर एक को उसका क्वार्टर यानी कि एक चौथाई के बराबर जो है डिस्टेंस दौड़ना होता है। और ये डिस्टेंस दौड़ते वक्त उसको हाथ में जो है एक बैटन पकड़ना होता है। बैटन आप एक तरह से मान लें कि एक आपका सिलेंड्रिकल स्टिक जैसा होता है, जैसे ये हाथ में इस बंदे ने पकड़ा हुआ है, इसको हम लोग बैटन बोलते हैं। तो ये जो बैटन है ये पकड़कर आपको आपकी जो टोटल डिस्टेंस दौड़ना है आपकी टीम को उसका वन फोर्थ या एक चौथाई के करीब जो है आपको दौड़ना पड़ेगा।
अब जब आप अपना डिस्टेंस दौड़ चुके होंगे और दूसरे जो दूसरा जो बंदा है उसको जब जहाँ से दौड़ना है उसके पहले एक छोटा सा पोर्शन आता है, इस छोटे से पोर्शन वगैरह को बोला जाता है एक्सचेंज जोन। वो वहाँ पे खड़ा होकर आपका वेट करेगा, आप अल्टीमेटली वहाँ पहुँचेंगे, उसको बैटन पकड़ाएंगे और उसके बाद में फिर वो जो है दौड़ना अपना शुरू कर सकता है। अब अगर सपोज कर लीजिए कि ये एक्सचेंज जोन में बैटन वगैरह पकड़ते वक्त, जैसे ये यहाँ पर इस बंदे को जो है बैटन पकड़ा रहा है और उसको जैसे ये बैटन मिलेगा वो पकड़ के दौड़ना शुरू कर देगा। इस पर्टिकुलर जगह पे अगर आपका बैटन वगैरह फॉल हो जाता है तो फिर सिर्फ वही एथलीट जो है उसको उठा सकता है जिसने उसको ड्रॉप किया था। जब जिस अगर लेट से मैं आपकी तरफ आ रहा हूँ, आपको बैटन पकड़ाना हो, गलती से मेरे से बैटन गिर गया तो मैं उठा के फिर आपको पकड़ाऊंगा, और अगर बैटन लेने के बाद में वो आपके हाथ से गिर गया तो फिर आप झुकोगे, आप उठाओगे और उसके बाद में फिर जो है आगे बढ़ना है। अब रिले रेसेस जो है वो महिलाओं के इवेंट्स भी में भी होता है और पुरुषों के इवेंट्स में भी होता है। मैन एंड वुमेन दोनों के लिए जो है आपकी रिले रेसेस करवाई जाती हैं। आ, ये दो तरीके से आप करवाते हैं, एक तो आपका फोर इंटू हंड्रेड मीटर्स होती है और एक होती है फोर इंटू फोर हंड्रेड मीटर्स। मतलब ये कि आपका बैटन पकड़ के हर एक खिलाड़ी जो है सौ सौ मीटर दौड़ेगा और कुल मिला के जो टोटल डिस्टेंस आपको दौड़ना होगा वो 400 मीटर के आसपास होता है। और दूसरा होता है फोर इंटू फोर हंड्रेड, यानी कि बैटन पकड़ के पकड़ के हर एक खिलाड़ी जो है वो चार चार सौ मीटर दौड़ेगा और टोटल डिस्टेंस जो आपकी टीम को दौड़ना होता है वो होता है 1600 मीटर। कुल मिला के आपकी जो रिले टीम है इसमें छह मेंबर्स होते हैं, मगर फाइनल रेस में जो है अल्टीमेटली इनमें से चार मेंबर्स उतरते हैं। दो मेंबर्स को आप आ, रखते हो रिजर्व के तौर पे कि अगर रेस के जस्ट पहले कोई बंदा अगर बीमार पड़ गया, कुछ इश्यूज हो गए, कोई इमरजेंसी हो गई, तो फिर दोनों में से किसी एक को जो है उतारा जाता है। अब बैटन की जो लेंथ है वो 28 से 30 सेंटीमीटर के आसपास होती है। मैंने बता ही दिया कि शेप आप उसका जो है सिलेंड्रिकल होता है, सरकमफ्रेंस बाकी से भी मैटर नहीं करता। और वेट की बात की जाए तो लगभग 50 ग्राम के करीब जो है उसका वेट होना चाहिए। अब वो रीजन जिसमें आप बैटन एक्सचेंज करते हो वो लगभग 20 मीटर का होता है। बैटन एक्सचेंज जोन जो है वो 20 मीटर का होता है और एक्सेलरेशन जोन लगभग 10 मीटर का होता है। यानी कि उसके बाद अब आप दौड़ना शुरू करोगे तो ऐसा भी नहीं एकदम से आप फर्राटा दौड़ दौड़ने लगोगे, दस एक मीटर के अंदर अंदर जो है आप अपना मोमेंटम वगैरह बनाओगे और उस मोमेंटम को बनाकर जो है आप अपना एक्सेलरेशन वगैरह इंक्रीज करोगे, आप अपना एक्सेलरेशन वगैरह बढ़ाओगे। अब मैं अब हमको बात करनी है मेथड्स ऑफ बैटन एक्सचेंजेस के बारे में कि बैटन जो है आपका एक्सचेंज कैसे किया जाता है। कई सारे तरीके होते हैं बैटन एक्सचेंज करने के। सबसे पहला आता है downward pass. In such a pass the runner who is to run will move his hand back to the baton with palms facing upward, the thumb will be towards the inner side and the palm will be upward. तो कुल मिलाकर इसमें कहानी यह है कि अब जो बंदे को दौड़ना है बैटन पकड़ के वो अपना हाथ पीछे की तरफ में करके रखेगा और उसकी जो हथेली है वो इस तरह से ऊपर की तरफ में रहेगी। जैसे ही उसने बैटन को छुआ या उसकी हथेली से बैटन टकराई, वो पकड़ के जो है आपका दौड़ना शुरू कर देगा। तो इसमें या अब यहाँ पर आपका जो पास दिया जाएगा उसको डाउनवर्ड पास बोलते हैं। मतलब जो बंदे को बैटन पकड़ के दौड़ना है उसने जो है अपना हाथ इस तरीके से खुला रखा है कि ये जो पाम है ये पाम आपका पीछे की तरफ में ऐसा ऊपर की तरफ में उठा हुआ है। अब ये पाम आपका ऊपर की तरफ में फेस करता हुआ करता हुआ अपने हाथ जो है खोल के रखा हुआ है। ऐसी परिस्थिति में अब आपका जो बैटन है देने वाला जो एथलीट है उसको बैटन को एक एंड से पकड़ना पड़ेगा ताकि दूसरा वाला जो एंड है वो आप जो हाथ खोल के इस तरीके से खड़ा हुआ है उसके हाथ में रख सके। एंड ये जो चीज़ है ये कहलाती है आपकी डाउनवर्ड पास। तो ध्यान रखिएगा डाउनवर्ड पास में क्या हो रहा है, वो बंदा जिसको दौड़ना है बैटन पकड़ के वो अभी खड़ा हुआ है, वो इस तरीके से अपना हाथ जिसमें आपको उसका जो पाम है वो ऊपर की तरफ में फेस करे, यूँ पकड़ करके अपना हाथ पीछे की तरफ में खड़ा रहेगा। वो बंदा जो भी बैटन पकड़ के दौड़ रहा है, क्योंकि उसको जो है बैटन अब सामने वाले के हाथ में रखना है पीछे से, तो वो एक काम करेगा कि एक सिरे से जो है वो बैटन को पकड़ लेगा और उसका जो दूसरा सिरा है वो अपना इस तरीके से रखेगा कि उसका जो दूसरा सिरा है वो सामने वाले के हाथ में रख सके। लगभग कुछ इसी तरीके की कहानी वगैरह जो है आपको देखने के लिए मिलेगी कि इसने जो है अपना हाथ इस तरह से खोल रखा है, इसने उसको एक सिरे से पकड़ रखा है और ये जो है उसके दूसरे सिरे को उसके हाथ में रखने की कोशिश करेगा। जैसे ही उसने उसके हाथ में उसको धर दिया, ये पकड़ लेगा उसे, ये छोड़ देगा और उसके बाद में एक जो बंदा है ये वाला, ये पकड़ लेगा, ये अपनी ग्रिप मजबूत करेगा, ये अपनी ग्रिप लूज करेगा और उसके बाद ये दौड़ना शुरू करेगा। ये बंदा जो है रेस्ट में आ जाएगा। चलें आगे बढ़ते हैं। और उसका एक जो आपको पिक्टोरियल डायग्राम यहाँ पे बताया गया है एनसीईआरटी से उठा के, Class 11th की अपनी स्टैंडर्ड एनसीईआरटी किताब से उठा के मैंने यहाँ पर उसको लगाया है। तो आप इसको देख सकते हैं कि ये बंदा जो है इस तरीके से खड़ा हुआ था, ये दौड़ते हुए, ये खड़ा हुआ था, ये दौड़ते हुआ आया, इसने इसको पकड़ाया, जैसे ही आपका बैटन एक्सचेंज हुआ तो फिर ये रेस्ट में आ गया, इसने जो है दौड़ना अपना शुरू कर दिया। चले अगला देखना। दूसरा होता है upward pass. In such a pass the athlete who is going to hold the baton will keep the hand in a V shape. आप which will which will be use to take the baton near the hip upside down. अब अपवर्ड पास में ये होता है कि आपका वो एथलीट जो अभी बैटन को पकड़ने वाला है, जो अभी बैटन को पकड़ के दौड़ेगा, वो अपने हाथ को वी के शेप में जो है रख लेता है, वो अपने हाथ को वी के शेप में लेकर आता है और इसकी मदद से आप करते ये हो कि अपना जो बैटन है उसको हिप के पास में अपसाइड डाउन पकड़ने में आपको मदद मिलती है। ये कुछ इस तरीके की शेप होती है, इसमें आपका वी के शेप में जो है आप अपने हाथ को इस तरीके से रखते हो, अपने हिप के पास में जो है आप अपना इसको पकड़ सकते हो। इसके पहले तो आपने अपना हाथ सिंपली से स्ट्रेट कर रखा था, मगर अब ऐसा ना करके आप अपने हाथ को इस तरह से वी के शेप में ट्विस्ट करके रखते हैं। अपने हाथ को आपने इस तरीके से ट्विस्ट करके रखा हुआ है। अब यहाँ से होगा ये कि आप अपने बैटन को अपने हिप के पास में अपसाइड डाउन पकड़ के दौड़ने में आपको सहूलियत होती है। The athlete who is passing the baton will hold the baton in such a way that it will get nearer to the athlete. अब वो बंदा जो आपका एथलीट, वो बंदा जो आपको बैटन पकड़ाएगा वो इस तरीके से बैटन को पकड़ेगा कि वो जितना हो सके उतना ज़्यादा आपके करीब आए, क्योंकि हाथ अगर आप सीधा करते तो एक सर्टेन डिस्टेंस पे भी कर सकते थे, मगर अब जब आपने हाथ मोड़ के वी के शेप में लेकर आप आ गए हो तो वी के शेप में लाने के चलते अब होगा ये कि आप एक सर्टेन डिस्टेंस से ज़्यादा जो अपने हाथ को बेंड नहीं कर सकते। अब सामने वाला जो है उसी को आपके थोड़ा ज़्यादा करीब आना पड़ेगा अगर उसको आपको अपना बैटन वगैरह पकड़ाना है। ये जो पास होता है ये थोड़ा सा ज़्यादा आसान पड़ता है अगर आपका रनर जो है वो नया है और ये खतरा है क्योंकि सामने वाला भी जो है एकदम तैयार बैठा है कि बैटन उसके हाथ लगे वो पकड़े और दौड़े। तो अगर उसमें कई बार ये होता है कि बैटन गिरने का खतरा रहता है और फिर आपको अगर अगर वो गिर गया फिर आपको और थोड़ा आप दौड़ गए, फिर आपको वापस आके उसको उठाना पड़ा और फिर दौड़े, तो इतने में रेस खत्म है आपके लिए, बाकी लोग बहुत आगे निकल जाएंगे। तो पॉइंट यह है कि अब यहाँ पर इस तरीके के नए आपके जो रनर्स होते हैं उनके लिए ये जो आपका अपवर्ड पास होता है ये थोड़ा सा कंपैरेटिवली ज़्यादा आसान होता है, इसमें बैटन वगैरह के गिरने के चांसेस वगैरह थोड़े से कम होते हैं। देख लें। तीसरा होता है push pass. Push pass is exactly similar to the downward pass at the change over the box. The athlete, athlete who is holding the baton runs while aiming at the elbow of the other athlete with the baton. The other athlete takes the baton with its arms moving backwards. अब आपका जो पुश पास होता है इसकी लगभग लगभग आपका डाउनवर्ड पास की तरह ही होता है, बस एक थोड़ा सा फर्क है, वो ये है कि वो वाला बंदा जिसको अपना बैटन देना है वो सामने वाले के पाम पर फोकस ना कर कर वो उसकी एल्बो पर फोकस करता हुआ आता है, और ये वाला बंदा जो है अपना हाथ इस तरीके से मूव करते हुए जो है उसको पकड़ के आगे की तरफ में करता हुआ दौड़ लगा देता है, आगे की तरफ में ऐसा करता हुआ जो है वो दौड़ना शुरू कर देता है। चलें थोड़ा सा पीछे की तरफ इस तरह से वो यूँ अपना हाथ जो है उसको इस तरह से करता है, जैसे ही आपके हाथ में उसका बैटन आया उसके बाद में वो चला जाएगा। ये पॉस्चर मगर तब तक वो अपना करता रहेगा। ये आपका पुश पास जो है कहलाता है। देखिए अब बात करते हैं जंपिंग इवेंट्स वगैरह के बारे में कि जंपिंग इवेंट्स कौन कौन से होते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। तो जंपिंग इवेंट्स में बेसिकली चार तरीके के इवेंट्स जो हैं वो ऑर्गेनाइज करवाए जाते हैं। जब भी हम लोग बात करते हैं जंपिंग इवेंट्स की एथलेटिक्स में या फिर ट्रैक एंड फील्ड में, तो चार तरीके के इवेंट्स की बातचीत हो रही होती है। और इन चार इवेंट्स में से हमको अपनी किताब में क्योंकि दो इवेंट्स के बारे में बताया गया है तो हम दो ही इवेंट्स को डिस्कस करेंगे। पहली का नाम है लॉन्ग जंप और दूसरे का नाम है हाई जंप। हम इन दोनों को ही डिस्कस करेंगे। मगर अगर आप देखें तो चार तरीके के आपके जंपिंग इवेंट्स आपको देखने को मिलते हैं, long jump, high jump, triple jump और पोल वॉल्ट। ये चार इवेंट जो हैं आपको देखने के लिए मिलेंगे और इन चारों इवेंट्स को जो है कंबाइंड तौर पर जंपिंग इवेंट्स बोला जाता है। अब इन जंपिंग इवेंट्स में से हमको हमारी किताब में दो के बारे में बताया गया है, लॉन्ग जंप और हाई जंप, तो इनके बारे में जो है हम लोगों को बातचीत करनी है। चले देखते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग लॉन्ग जंप के बारे में बात करें तो शुरू करने के पहले ये जो फोटो यहाँ पे लगाई गई है देखिए, ऐसे सामने वाला दौड़ते हुए आ रहा है, ये दौड़ते हुए आया, इसने जंप मारी, ये एक आपका सैंड का पिट है और इसमें अल्टीमेटली ये जंप जो है लैंड करता है। जितना जहाँ पे इसके पैर पड़े स्टार्टिंग पॉइंट से वहाँ तक का डिस्टेंस आप मेजर कर लेते हैं और वो जो है उसकी जंप मानी जाती है कि इतने मीटर्स वगैरह जो है बंदा जंप कर गया है। ठीक है जी। अब ये जो है इसको कहा जाता है लॉन्ग जंप कि एक बंदा दौड़ता हुआ आएगा, एक सर्टेन पॉइंट से वो जंप लेगा, उसके बाद उसके सामने रेत की एक पिट है उसमें जो है वो जंप कर देगा। कितनी आसान बात है, इसको हम लोग जो है लॉन्ग जंप कहते हैं। अब ये कितनी भी आसान बात लगे मगर इसमें बहुत प्रैक्टिस लगती है, बहुत अभ्यास लगता है। आठ आठ नौ नौ मीटर ऐसे जंप करना आसान बात नहीं होती, उसके लिए शरीर के ऊपर बहुत मेहनत करनी पड़ती है। तो किस तरह से ये पूरा का पूरा इवेंट करवाया जाता है थोड़ा सा हम लोग देखते हैं। पहली चीज़ तो ये कि लॉन्ग जंप जो है इसको one of the main field events माना जाता है। ट्रैक एंड फील्ड में जो फील्ड के इवेंट्स वगैरह होते हैं उसका ये सबसे मेन इवेंट जो है उनमें से एक कंसिडर किया जाता है। इसमें आपका जो एथलीट है वो एक सर्टेन डिस्टेंस दौड़ता हुआ आता है, उसके बाद में एक टेक ऑफ बोर्ड लगा रहता है, उस टेक ऑफ बोर्ड से जो है वो जंप लेता है और जंपिंग पिट में जाके वो कूदता है। ध्यान से देखिएगा, जैसे ये बंदा दौड़े जंप करेगा उसके पहले एक आपका जंपिंग पिट आता है। देखिए यहाँ पे वो जो व्हाइट कलर का आपको निशान देखने को मिल रहा है या व्हाइट कलर का छोटा सा जो सेक्शन देखने को मिल रहा है, उसे जो है हम लोग उस, उसको जो है हम लोग टेक ऑफ बोर्ड बोलते हैं। देखिए यहाँ पे ये जैसे ही वो दौड़ रहा था वैसे ही आपका ये टेक ऑफ बोर्ड आया था, व्हाइट कलर का जो है आपका टेक ऑफ बोर्ड आया था, वहाँ से वो जंप लेता है और उसके बाद में सामने जो सैंड की पिट है उसमें वो जंप मार देता है। ठीक है जी। आ, तो इसमें अब वही बात लिखी हुई है कि इस इवेंट में the athlete has to jump from the take off board to the jumping pit. The entire group of athletes will get three jumps to qualify for the final phase of the competition. तो इस तरीके से यूं दौड़ते हुए आके आपका टेक ऑफ बोर्ड से जंप लेकर पिट में आपको जंप करना है और जो भी फिर आपकी जंप वगैरह होगी, जिसकी सबसे हाईएस्ट है वो विजेता हो जाएगा, जिसकी सेकंड हाईएस्ट है वो सेकंड नंबर पे, और जिसकी थर्ड हाईएस्ट आई है वो थर्ड नंबर पे आएगा। इसी तरीके की कहानी रहती है। अब यहाँ पर the entire group of athletes will get three jumps to qualify for the final phase of the competition. तो जब आपका पहला राउंड होता है उसमें हर एक बंदे को तीन बार जो है मौका दे दिया जाता है जंप करने का। आपको तीन जंप्स जो हैं वो मिलती हैं, एक के बाद एक, एक के बाद एक, आप कुल मिलाकर तीन बार जंप कर सकते हो। अब जो भी आपका सबसे बेस्ट होगा उसको कंसिडर किया जाएगा, उसके बेसिस पे डिसाइड किया जाएगा कि आपका फाइनल राउंड के लिए सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। और फाइनल में फिर जो जो क्वालिफाई कर जाएंगे उनमें से फिर आपका जो भी बंदा, उनमें से फिर जो भी आपका फिर से वो जंप वगैरह करते हैं उसमें फिर जो भी फर्स्ट आएगा, जो सबसे ज़्यादा जो आपका फर्स्ट सबसे ज़्यादा डिस्टेंस जो कवर करेगा, जो फर्स्ट आएगा उसे गोल्ड मिलेगा, अकॉर्डिंगली सिल्वर और ब्रॉन्ज, इस तरीके से जो है आपके ये मेडल्स वगैरह बांटे जाएंगे। अब यहाँ पर अच्छी जंप करने के लिए या लॉन्ग जंप में अच्छा परफॉर्म करने के लिए एथलीट के लिए ज़रूरी यह है कि उसके पास में स्पीड होना चाहिए, उसके पास में पावर होनी चाहिए और उसके पास में फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। कुल मिलाकर एट क्वालिफाइड जंपर जो हैं उनको फाइनल फेज़ के लिए सिलेक्ट किया जाता है। तो पहले फेज़ में या पहले राउंड में जब आपको तीन तीन चांसेस मिल रहे हैं जंप करने के लिए, तब आपको कितने, तब आप कितने भी जो हैं आपके जंपर्स वगैरह वो पार्टिसिपेट करवाना चाहते हैं वो आपकी मर्जी के ऊपर है। मगर फाइनली आपका जो फाइनल राउंड होता है उसके लिए आप आठ क्वालिफाइड जंपर्स को जो है सेलेक्ट करते हैं आपके कॉम्पिटिशन के फाइनल फेज के लिए, और इनको जो है फिर तीन तीन चांसेस मिलते हैं जंप करने के लिए फिर से, और उसमें फिर जो भी आपका बेस्ट होता है उसको फाइनल रैंकिंग रैंकिंग के लिए कंसिडर किया जाता है। प्रोसेस यही रहती है, इसमें ज़्यादा कुछ बताने के लिए है नहीं। दौड़ते हुए आओ, एक आपका स्टार्टिंग बोर्ड जो है वहाँ से अगर आप जंप लो और उसके बाद में ये जंप कर जाओ। ये हवा में कुछ जिस देर तक आप रहते हो और उसके बाद में इस तरीके से आप अपना अल्टीमेटली जंप ख़त्म करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर जो रनवे है जिसके ऊपर ये बंदा दौड़ता हुआ भी आपको दिखा, इस तरह से हर एक बंदा जो है वो दौड़ते हुए अपना ख़त्म करेगा। तो रनवे जो है वो लगभग 40 से 45 मीटर के आसपास में रहता है। इसके बाद में आपका जो टेक ऑफ बोर्ड है जिससे आपको टेक ऑफ लेना है वो लगभग 1.22 मीटर के आसपास में रहता है। थिकनेस वगैरह इतना एज सच मैटर नहीं करती हैं, मगर ये दो चीज़ें या दो डायमेंशंस मैटर करते हैं। लगभग 40 से 45 मीटर के आसपास में आपका रनवे है, इसमें आपको दौड़ते हुए मोमेंटम बनाना है और इसके बाद में फिर जो है आपके पास 1.22 मीटर का टेक ऑफ बोर्ड है, इसके ऊपर से फिर आपको टेक ऑफ लेना है और उसके बाद में फिर अल्टीमेटली आप जंप करेंगे। ठीक है जी। अब वो जो आपका पिट है जिसमें आपको जंप करना है, ये कितनी लंबी होती है ये भी जानना ज़रूरी है। वो रेत से भरी हुई पिट जिसमें आपको जंप करना है कम से कम जो है वो 10 मीटर की होती है, 10 मीटर से ज़्यादा की भी बना सकते हैं, बट मिनिमम आपको 10 मीटर तक जो है उसको रखना ही पड़ता है। 10 मीटर से कम में आपका काम नहीं चलता। चलें आगे बढ़ते हैं। अब ये जो मेथड्स होते हैं लॉन्ग जंप वगैरह करने के, तीन तरीके जो हैं जनरली यूज़ किए जाते हैं। अगर आप लॉन्ग जंप में हैं, अगर आप दौड़ते हो इस तरीके से जंप वगैरह करना करते हैं तो तीन तरीके के मेथड्स का इस्तेमाल जो है इसके लिए किया जाता है। पहला होता है आपका सेल टेक्निक, दूसरा होता है हैंग टेक्निक और तीसरा होता है hitch kick technique. Sail technique, hang technique और हिच किक टेक्निक, इन तीन टेक्निक्स वगैरह की मदद से लॉन्ग जंप वगैरह किया जाता है। दौड़ते हुए आप आए, आपने फाइनली जंप ली, कुछ वक्त तक आप हवा में रहे और उसके बाद में अल्टीमेटली आप जो है उतर गए। ये हैंग टेक्निक है। इसमें ध्यान दीजिएगा कि इसमें अपने हाथों को जो है आपने बहुत ज़्यादा कोई हवा में ऐसे खोला नहीं है, आपने बहुत ज़्यादा अपने हाथों को स्प्रेड नहीं किया। दौड़ते हुए आप आए, आपने जंप ली, अपने पैरों से आपके हाथ अभी नॉर्मली थे, उसके बाद आपने ऊपर की तरफ उठाए बैलेंस बनाने के लिए आप अल्टीमेटली इनको इस तरह से लेकर आए। ये हिच किक टेक्निक में ये होता है कि आप दौड़ते हुए जब जंप करते हैं, आप हवा में होते हैं, तब अपने हाथों को खोलते हैं और अल्टरनेटिवली जो है एक हाथ ऊपर एक हाथ नीचे इस तरीके से रखते हैं। उसके बाद इन दोनों हाथों को फिर पैरेलल करते हैं, देन फिर उसके बाद में इस तरह से आगे की तरफ लाते हुए जंप करते हैं। ये तीन चार स्टेप्स वगैरह में जो है आपको फ़र्क या फिर डिफरेंस वगैरह इसमें समझ में आने लगता है। चलें अब इनके जो अलग अलग फेजेस वगैरह होते हैं थोड़ा सा उसके बारे में बात करेंगे। तो कुल मिलाकर आपका जो लॉन्ग जंप का पूरा का पूरा प्रोसीजर है, इसमें चार फेजेस या चार स्टेप्स आपको देखने के लिए मिलते हैं। पहला जो है फेज, इसको बोला जाता है runway. The athlete attains his maximum speed by running on the runway so that he can reach the uh, reach the takeoff board with full speed and also get the maximum momentum. तो रनवे का जो फेज होता है लॉन्ग जंप में, चार फेजेस अपने को कुल मिला के पढ़ना है। पहला है रनवे, दूसरा है टेक ऑफ, तीसरा है फ्लाइट और चौथा है लैंडिंग। इसमें अब जो रनवे वाला हिस्सा है आपका, इसमें द एथलीट जो है वो अपनी मैक्सिमम स्पीड कैसे अटेन करता है। रनवे के ऊपर आपने दौड़ना शुरू किया, 40 से 45 मीटर का आपका रनवे होता है, इसके ऊपर दौड़कर आप अपनी मैक्सिमम स्पीड जो है उसको अटेन कर लोगे, ताकि फाइनली जब आप जंप लोगे, जंप करने के लिए आपके बोर्ड वगैरह से, तब आपके पास में मैक्सिमम मोमेंटम हो और वो मोमेंटम आपको जितना हो सके उतना ज़्यादा आगे की तरफ में लेकर जाए और आप कंफर्टेबली अपनी जंप जो है एक लंबा डिस्टेंस कवर करने के बाद में कवर एक लंबा डिस्टेंस कवर करने के बाद में आप जो है अपनी जंप वगैरह को समाप्त कर सको। तो बस वही बात यहाँ लिखी है कि एथलीट जो है वो मैक्सिमम स्पीड कैसे अटेन करता है, रनवे के ऊपर अपनी पूरी शक्ति से दौड़कर, अपनी पूरी स्पीड से दौड़कर, और उसके बाद जो उसका ऑफ बोर्ड आता है वहाँ तक पहुँचते पहुँचते वो अपनी मैक्सिमम या स्पीड या टॉप स्पीड अटेन कर चुका होता है। अब ये टॉप स्पीड जब आप जंप लोगे तो अल्टीमेटली फिर ये मैक्सिमम मोमेंटम में कन्वर्ट हो जाएगी और ये मैक्सिमम मोमेंटम फिर आपको जितना हो सके उतना आगे की तरफ में लेकर जाएगा। एंड इसकी मदद से फिर जो है आप अपनी जंप जब खत्म करोगे तो एक उसके पहले एक कंफर्टेबली एक लंबा डिस्टेंस वगैरह जो है आपसे कवर अप हो जाएगा। दूसरा आता है take off. The athlete takes off with his strong foot by pushing it against the takeoff board. The athlete raises both the hands up and as a result his entire body is raised up. The front leg is lifted upwards and the knee is bent. अब यहाँ पर एथलीट जो है दौड़ते हुए आया, टेक ऑफ बोर्ड पर उसने पैर मारे और फाइनली वो अब हवा में आ गया है। एंड यहाँ पर बहुत ज़रूरी होता है कि आप स्ट्रांगली अपने पैरों को जो है ज़मीन पर मारें टेक ऑफ बोर्ड पर, ताकि आपको जो है बैक जो आपका किक आया वो या फिर आपका जो बैक रिएक्शन है वो अच्छा आए और आप फाइनली अच्छे से जो है टेक ऑफ वगैरह कर सकें। टेक ऑफ करने के बाद में या टेक ऑफ करते वक्त आपको अपने दोनों हाथों को भी जो है हवा में उठाना है ताकि आपका पूरा का पूरा शरीर जो है ऊपर की तरफ में उठे, इफेक्टिवली जो है आपका पूरा का पूरा शरीर जो है ऊपर की तरफ में उठे। और इस प्रक्रिया में आपके फ्रंट लेफ्ट लेग वगैरह जब आपके दोनों लेग्स वगैरह उठ जाते हैं, स्पेसिफिकली आपका फ्रंट लेग जब उठ जाता है तब आप नी वगैरह को जो है बेंड कर लेते हैं। इसके बाद आता है flight. When the body of the athlete is in the air after the take off it is known as flight. जब आपकी बॉडी हवा में है, अभी तक आप रेत पे उतरे नहीं हो, जब तक आपने अपनी जंप पूरी नहीं करी है तब तक का जो ये फेज है इसको क्या बोला जाता है, फ्लाइट बोला जाता है। During flight position, the athlete uses various techniques like hang method or hitch kick method. The momentum gained during the runway helps the body to move forward in the air. अब जब आप अल्टीमेटली हवा में आ गए हो तो अब आपकी कोशिश ये है कि लैंड करने के पहले अपने आप को और जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा पुश किया जाए ताकि आपका डिस्टेंस ज़्यादा हो सके। लेट से अगर आप सात मीटर की जंप मारते हैं ऐसे ही, तो साथ में आप हवा में आपको दो चार सेकंड जो मिलते हैं, दो एक दो एक सेकंड जो मिलते हैं, उसमें अपने साथ में कुछ ऐसा किया जाए कि वो सात साढ़े सात में कन्वर्ट हो, सात से ज़्यादा ही जो है आपका डिस्टेंस वगैरह मिले, या आठ है तो फिर साढ़े आठ में हो, नौ है तो साढ़े नौ में हो, जितना हो सके अपने डिस्टेंस वगैरह जो कवर किया जाता है उसको बढ़ाने की कोशिश करते हो। अब उसके लिए आप कई सारे मेथड्स का यूज़ करते हो, हैंग मेथड हो गया, हिचकिक मेथड हो गया, या जो भी टेक्निक आप इस्तेमाल करना चाहते हो। हैंग में आपने सिंपली अपने हाथों को इस तरह से ऊपर आगे की तरफ में किया है, पूरे के पूरे शरीर को आगे की तरफ में बेंड करके, अगर आप नॉर्मली पैरों को सीधा रख के अगर जिस जितने डिस्टेंस पे बेंड करते हो उससे ज़्यादा आप अपने आपने अपने आप को पुश किया, उससे ज़्यादा डिस्टेंस आपने कवर किया है। हैंग में और हिचकिक में भी लगभग इसी तरीके की कहानी है, हाथों की मदद से आप अपने आप को और थोड़ा सा पुश कर रहे हो ताकि आप और ज़्यादा डिस्टेंस वगैरह जो है कवर कर सको। तो ये हो गई आपकी फ्लाइट की बात में। और लास्ट होता है landing. Both feets of the athlete simultaneously touch the ground while while landing. अब आपके जो दोनों पैर होते हैं एथलीट के वो साइमल्टेनियसली आपके ग्राउंड को टच करते हैं जब आप लैंड करते हो। During landing the leg should be kept straight, both hand should be raised and taken forward. अब जब आप लैंड कर रहे हैं उस वक्त में एक तो पैरों को बहुत आपका जो है स्ट्रेट रखना है पहली चीज़, और दूसरा यह है कि दोनों के दोनों हाथों को आपको ऊपर की तरफ उठा के रखना है और आपको दोनों हाथों को ऊपर की तरफ में उठा के रखना है एंड अपने फीट की तरफ में लेकर जाना है। नेक वगैरह जो है उसको आगे की तरफ में आपको बेंड करना है। ये पॉस्चर अगर आप रखोगे तो इसके चलते भी जो है कहीं ना कहीं आप थोड़ा सा और ज़्यादा डिस्टेंस जब आप हवा में हो तो गेन कर लेते हो। अपने हाथों को अपनी फीट्स की तरफ लेकर आप जा रहे हो, अपने पैरों को आपने स्ट्रेट रखा हुआ है, आपने बाकी जो पोर्शन वगैरह है नीज वगैरह को अपने आ, अपने नेक वगैरह जो है आगे की तरफ में बेंड फॉरवर्ड कर दी है, हाथों को आपने उठा के रखा हुआ है। इस पॉस्चर में आप थोड़ा सा और ज़्यादा डिस्टेंस जो है एयर में कवर करते हो। और सबसे बड़ी बात यह कि जब आप ज़मीन पे लैंड करोगे तब अल्टीमेटली आपका जो बैलेंस वगैरह है वो बना रहेगा, उसमें कोई डिस्टर्बेंस वगैरह नहीं आएगा। चलें, तो ये जो है आपका लॉन्ग जंप की बात हो गई। एक बार और देख लेते हैं इसे और उसके बाद में ख़त्म करते हैं, फिर हम लोग हाई जंप के बारे में बात करेंगे। दौड़ते हुए आए, जंप ली और आपने जो कूदा है, क्या क्या किया है, मोमेंटम बनाया, मोमेंटम का इस्तेमाल किया। जब तक आप हवा में थे इसने कौन सी टेक्निक इस्तेमाल करी है, हिच किक टेक्निक इस्तेमाल करी है। दोनों हाथों को अल्टरनेटिवली इस तरह से घुमाया है एंड उसके बाद में अपने आप को बेंड करते हुए आगे की तरफ में बंदा लैंड कर गया। नौ मीटर के आसपास की जो है इसने छलांग मारी है। नॉर्मली अगर करता है तो साढ़े आठ या आठ मीटर के आसपास में छलांग रह जाती, मगर हवा में रहते वक्त में हिच किक टेक्निक का इस्तेमाल करते हुए और अपने आप को आगे की तरफ में बेंड करने के चलते इसने लगभग एक मीटर के आसपास गेन कर लिया और आठ की जगह नौ मीटर की जो है छलांग उसने मारी है। एक बार और देख लें उसे, उसके बाद में फिर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। देखिए इत्मीनान से एक दो बार देख लीजिए। ये दौड़ के आया, ये जंप ली, ये जब हवा में था तब देखिएगा हाथों को किस तरीके से हिलाया ये, और ये उसके बाद में उसने अपने शरीर को आगे की तरफ में बेंड किया और ये पैरों को आगे की तरफ में किया और कूद गया। चलो, ये जो है आपका हिचकिक टेक्निक का इस्तेमाल कर कर नौ मीटर की जंप उसने मारी। अब अगला जो है वो है हाई जंप। हाई जंप के बारे में हम लोग बातचीत करेंगे कि ये क्या इवेंट होता है, इसमें क्या किया जाता है, देखते हैं सर। तो अब बात करते हैं हाई जंप के बारे में। हाई जंप भी जो है वो हमारे मेजर फील्ड इवेंट्स में से एक माना जाता है, या जिन इवेंट्स को हम लोग मेजर फील्ड इवेंट्स बोलते हैं, ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स अगर करवाए जा रहे हैं, फील्ड इवेंट्स अगर उसमें हो रहे हैं, तो वो इवेंट्स जो होने ही होने हैं उनको आपने मेजर फील्ड इवेंट्स बोला है, तो उसमें से ये भी जो है हमारा एक मेजर फील्ड इवेंट है, उसको हाई जंप बोला जाता है। इसमें आपका जो एथलीट होता है वो जंप करके क्रॉस बार को क्रॉस करता है। जैसे ये एथलीट यहाँ पर ये क्रॉस बार को जो है क्रॉस कर रहा है जंप कर कर। इसमें आपकी एक्टिवनेस और फ्लेक्सिबिलिटी जो है वो इंपॉर्टेंट मानी जाती हैं, इन दोनों चीज़ों का रेलेवेंस होता है। अब कैसे क्या किया जाता है उसके पहले थोड़ा सा इसके अपरेटस और बाकी सारी चीज़ों के डायमेंशन देख लेते हैं। तो मिनिमम लेंथ ऑफ रनवे यानी कि वो डिस्टेंस जो आपको दौड़ना है जिसके बाद में आप अल्टीमेटली जंप लेकर जो है अपना ये अपना जंप वगैरह लेके क्रॉस बार क्रॉस कर, क्रॉस करोगे, तो लगभग पंद्रह मीटर के आसपास उसको रखा गया है। मिनिमम लेंथ जो है रनवे की पंद्रह मीटर है। अब वो लैंडिंग एरिया जिस पर आपको लैंड करना है उसका साइज रखा गया है सिक्स मीटर इंटू फोर मीटर, यानी कि ट्वेंटी फोर मीटर स्क्वायर के आसपास उसका लैंडिंग एरिया रखा गया है। ये देखिए यहाँ पर सामने वाले ने जंप किया, जिस एरिया पे जंप किया वो लैंडिंग एरिया है। इसके बाद इसकी जो हाइट वगैरह है लैंडिंग पिट की वो लगभग पॉइंट सिक्स जीरो मीटर से पॉइंट सेवन जीरो मीटर के बीच में रखी जाती है। वो दोनों पोल्स जिसके ऊपर आपका ये क्रॉस बार रखा जाएगा वो लगभग चार से 4.04 मीटर के डिस्टेंस पर होते हैं और क्रॉस बार की लेंथ जो होती है लगभग चार मीटर के आसपास में होती है। वेट वगैरह इसका दो किलोग्राम के आसपास होता है, डायमीटर 29 mm टू 31 mm के आसपास होता है। बाकी सारी चीज़ें ऐसा जो है रेलेवेंट नहीं है, इतने डायमेंशंस वगैरह अपने को थोड़ा सा पता होने चाहिए थे कि ये कुछ आपके डायमेंशन है कि कितने डिस्टेंस दौड़ कर आओगे, जब जंप करोगे तो वो क्रॉस बार की लेंथ और बाकी सारी चीज़ें कितनी, और जब आप लैंड करोगे तो उसके बाद में पिट वगैरह की क्या कैसी क्या स्थिति है। अब अपन बात करते हैं हाई जंप की टेक्निक्स वगैरह के बारे में कि हाई जंप की टेक्निक्स वगैरह कौन कौन सी होती हैं। अब आप आए, आप जंप किए और जंप कर कर आपने क्रॉस बार क्रॉस कर लिया, कितनी आसान बात लग रही है सुनने में ये, मगर ये आसान है नहीं। यहाँ पर भी अगर हम देखेंगे तो हम में से बहुत से लोग शायद ये प्रक्रिया कर नहीं पाएंगे कि इस तरह से यूं जंप लेकर हम लोग ये एक अच्छी खासी हाइट पर जो ये बार लगा रखा है आपने इसको क्रॉस कर जाएं। तो कहने में बड़ा आसान लगता है कि दौड़ते हुए आए या फिर खड़े होकर आपको जंप लेनी है और जंप कर कर आपने ये इसमें जो दूसरी तरफ आपका जो ये लैंडिंग एरिया बना रखा है इसमें आपको कूद जाना है या फिर इसमें आपको जंप करना है या लैंड करना है, बस बात खत्म होगी। आसान लगता है देखने या कहने में तो कम से कम आसान लगता है, देखकर समझ में आ रहा है कि उतना आसान है नहीं। आप टेक्निक्स वगैरह होती हैं कुछ, आपको जब हाई जंप करना है तो उसके अपने कुछ तरीके होते हैं, अपने कुछ टेक्निक्स होती हैं, थोड़ा सा उस पर बात कर लेते हैं। सबसे पॉपुलर टेक्निक जो होती है उसको बोला जाता है फॉस्बरी फ्लॉप। फॉस्बरी फ्लॉप का मतलब क्या, मतलब क्या होता है, कैसे क्या इस टेक्निक को किया जाता है, उसके बारे में बात करेंगे। मगर ये पॉपुलर टेक्निक के अलावा और भी आपकी कुछ टेक्निक्स वगैरह होती हैं जिनका इस्तेमाल वगैरह किया जाता है, या कम से कम शुरुआत में जब आपको सिखाया जाएगा तो कम से कम वो टेक्निक्स वगैरह में आपको पारंगत किया जाता है। सबसे पहले आता है सीजर जंप। सीजर जंप में आप क्या करते हैं, to jump over the cross bar with alternate legs and to land on the feet is is called scissor jump. यानी कि आप क्रॉस बार के ऊपर से जंप करते हैं और आपके जो लेग्स हैं वो दोनों एक दूसरे के अल्टरनेट होते हैं और आप जमीन पे जो है अपने या आपका जो लैंडिंग एरिया है उसमें अपने अपने फीट्स पर अगर आप लैंड करते हैं तो ये चीज जो है वो सीजर जंप कहलाती है। दूसरा होता है western roll. Rolling over the cross bar and landing on the back is known as western roll. अब आप इस तरीके से जो है क्रॉस करते हैं कि ऐसा लगता है आप क्रॉस बार के ऊपर से रोल करते हुए जा रहे हैं और अल्टीमेटली आप अपनी पीठ के बल जो है लैंड करते हैं आपका जो भी लैंडिंग एरिया है। तीसरा होता है स्ट्रैडल टेक्निक। स्ट्रैडल टेक्निक में आपके जो लेग्स हैं वो अल्टरनेटिवली आपका क्रॉस बार को क्रॉस करते हैं, यानी कि आप ऐसे जंप करते हो कि पहले आपका एक लेग जो है वो पार जाता है और उसके बाद में फिर आपका दूसरा लेग जो है वो क्रॉस करता है और अल्टीमेटली इस तरीके से जो है आप अपना वहां पे जाते हैं। The legs are taken alternatively over the cross bar and the body is rolled over rolled near the bar. अगला आता है Fosbury flop. Fosbury flop it's a new technique. In this the bar is crossed by back after bending the body. इसमें हम लोग क्या करते हैं कि आपका बार बार जो है आपकी बॉडी को बेंड करने के बाद में क्रॉस किया जाता है और लैंडिंग जो है वो शोल्डर्स पर होती है। अब एक एक करके इन टेक्निक्स को देखते जाते हैं। सीजर जंप में क्या बोला गया है, आपका क्रॉस बार जो है आपको अल्टरनेट लेग्स के साथ में जो है जंप ओवर करना होता है और लैंडिंग जो है वो फीट पर होती है। कुछ इस तरीके की कहानी है।
आप जंप कर गए वहां से इस तरह से और अल्टीमेटली अब जो है अपने पैरों के ऊपर आप अपना लैंड वगैरह करने वाले हैं। वहां से आप जंप करते हुए आए, पहले ये वाला पैर आया, उसके बाद ये वाला पैर आया और अब आप जो है क्रॉस बार को जंप करते हो अपने पैरों पे ही जो है आप अपनी फीट्स पर ही जो है आप कूदने वाले हो। ये आपका सीजर जंप हो गया। वेस्टर्न रोल में आप किस तरह से हैं? वेस्टर्न रोल में दौड़ते हुए आए, दौड़ते दौड़ते अब आपने जंप ली, जंप करने के बाद आप रोल करते हुए जो हैं या जाके गिरे हैं या फिर इस तरह जाके आपने लैंड किया या इस तरीके से आपका पॉस्चर बना है कि ऐसा लग रहा है कि आप क्रॉस बार के ऊपर से रोल करते हुए जा रहे थे, पूरी बॉडी को आप रोल कराते हुए लेकर जा रहे थे। तीसरा आपका स्ट्रैडल टेक्निक है। स्ट्रैडल टेक्निक के बारे में हम लोगों ने क्या बोला था? स्ट्रैडल टेक्निक पर हमने बोला था कि लेग्स को अल्टरनेटिवली आप लेकर जाते हो क्रॉस बार के ऊपर से और बॉडी को पूरा का पूरा जो है रोल करते हो। तो ये जो वेस्टर्न रोल है और इसमें क्या फर्क आ जाएगा? वेस्टर्न रोल में आप लेग्स को अल्टरनेटिवली लेकर नहीं जा रहे, सिर्फ बॉडी को रोल करा रहे हो। यहाँ पे बॉडी को रोल भी करा रहे हो और यहाँ पर अपने जो लेग्स हैं उनको अल्टरनेटिवली लेकर भी जा रहे हो और इस तरीके से आप अपने बैक के ऊपर जो है लैंड करते हो, बैक के ऊपर जो है आप गिरते हो। अगला जो है वो है फॉस्बरी फ्लॉप। फॉस्बरी फ्लॉप में क्या बोला गया है? फॉस्बरी फ्लॉप में ये बोला गया है, पहली चीज तो ये एक नई टेक्निक है, दूसरी बात ये कि इसमें the bar is crossed by the the bar is crossed by back after bending the body, the landing is done on the shoulders. तो आप जो है अपने पेट के बल जो है क्रॉस बार को क्रॉस नहीं करते हैं, आप अपनी बैक की तरफ क्रॉस करते हैं, या फिर यूं बोलना चाहिए कि आपका जो चेहरा होता है वो क्रॉस बार से दूर की तरफ में होता है। ये आपकी फॉस्बरी फ्लॉप है। दौड़ते हुए आप आए, अब आपका मुंह जो है वो क्रॉस बार की तरफ था, मगर जब आपने जंप ली और जंप लेने से अल्टीमेटली जब तक क्रॉस बार तक आपकी बॉडी पहुंचेगी उसके पहले पहले अपना चेहरा जो है आपने घुमा लिया है क्रॉस बार से, और अब आपका जो मुंह है वो क्रॉस बार से अपोजिट डायरेक्शन में है, आपका चेहरा क्रॉस बार से अपोजिट डायरेक्शन में, आपकी पीठ जो है वो क्रॉस बार को देख रही है और इस तरह से आप जो है अल्टीमेटली जंप करने वाले हो। जंप करके आप अपने शोल्डर्स पर, अपने बैक पर जो है लैंड करोगे। इस चीज को फॉस्बरी फ्लॉप बोला जाता है। दौड़ते हुए आप आए, जैसे यूं दौड़ते हुए जा रहे हो और यूं जंप लेते हुए आपने अपना जो है चेहरा घुमाया है। अब जब आप जंप लेके पीछे की तरफ में गिरोगे तब आपका चेहरा जो है वो क्रॉस बार से पीछे की तरफ में और उसके बाद आप अल्टीमेटली शोल्डर्स पर अपने बैक पर लैंड कर जाओगे। क्या किया, दौड़ते हुए आया और यूं जंप लेने के पहले आपने जो है टर्न लिया है और उसके बाद में फिर सारी की सारी चीजें हुई हैं। तो ये आपका फॉस्बरी फ्लॉप कहलाता है। चलें आगे बढ़ते हैं। इसकी कुछ और भी फोटोग्राफ्स वगैरह हैं कि इस तरह से जब आप जंप लोगे आ, तो जंप, ये तो खैर एनसीईआरटी की फोटोग्राफ्स हैं, तो आपका आपका कुल मिला के बैक जो है वो फॉस्बरी फ्लॉप के आपका क्रॉस बार की तरफ में होता है और आपका चेहरा जो है वो इससे दूर की तरफ में हो जाता है और लैंडिंग वगैरह शोल्डर्स पर और बैक की तरफ में होती है। चलें आपको जनरल रूल्स वगैरह की बात कर लेते हैं कि इसके जनरल रूल्स वगैरह क्या क्या होते हैं। सबसे पहला जो आपका हाई जंप का नियम है वो ये है कि जंपर जो है उसको एक ही फुट पर आपका जंप करना है। आप दौड़ते हुए आए, आप खड़े होकर जंप करें, डजेंट मैटर, मगर जब अल्टीमेटली जंप लेंगे तब आप एक ही पैर पर जो है जंप लेंगे, एक ही फुट से जो है आपको जंप लेनी है। अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर फाउल होगा। इसके अलावा भी कुछ तरीके होते हैं इससे फाउल होगा। तो फाउल कब कब होता है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो पहली चीज क्या, दौड़ते हुए आओ, खड़े होके जंप करो, फर्क नहीं पड़ता, मगर जंप आपको एक ही लेग पर करनी है, एक ही फुट पर जो है आपको जंप करना है। फाउल कब कब होगा? अगर एक एथलीट जो है गलती से एक बार को शेक कर देता है उसके सपोर्ट से, तब फाउल हो जाएगा। दूसरा यह है कि अगर उसका जो पोल वगैरह है उसको क्लियर करने के पहले ग्राउंड अगर उसका जो उसकी बॉडी का कोई पार्ट वगैरह जो है वो ग्राउंड को टच कर जाता है पोल वगैरह क्लियर करने से पहले, जंप लेने के बाद में आपको पोल्स क्लियर करने हैं, क्रॉस बार वगैरह को पार करते हो आपको दूसरी तरफ गिरना है, उसके पहले अगर ग्राउंड को आप फिर टच कर गए जंप लेने के बाद में तो फिर वो जो है फाउल हो जाएगा। मतलब आपने जंप ली और आपने अपने आप को उछाला जरूर था, मगर फिर आप क्रॉस बार की उस तरफ ना जाके फिर यहीं पे लैंड कर गए, आपने जंप पूरी नहीं करी, तब भी जो है वो फाउल माना जाएगा। अब एक आप कितनी हाइट पे आप अपना क्रॉस बार रखवाना चाहते हो जिससे फिर आप जंप करोगे वो आपकी मर्जी है। आप चाहो तो एक सर्टेन डिस्टेंस जो है, लेट से आपके ये दोनों पोल्स हैं, इस पे आप क्रॉस बार इतना भी रखवा सकते हो, इतना भी रखवा सकते हो, इतना भी रखवा सकते हो और इतना भी रखवा सकते हो। जितने पे आपको हाइट पर आपको क्रॉस बार रखवाना है उतना आप रखवा सकते हो। तो एक एथलीट जो है जंप वो किसी भी हाइट से कर सकता है, मगर अगर आपने तीन बार अगर उस पर्टिकुलर हाइट को क्लियर नहीं किया तो फिर ऐसी कंडीशन में आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। ऐसी परिस्थिति में फिर आप आ, आप ये माना जाएगा कि अब आप जो है रेस से बाहर हैं। Poles should not be move during the competition. अभी जो पूरी प्रक्रिया जब चलेगी कंपटीशन वगैरह की, तो जो पोल्स हैं जिसके ऊपर क्रॉस बार को रखा जा रहा है उसे बिल्कुल मूव नहीं करना है, वो जैसा जहाँ पे रखा हुआ है उसको वैसा का वैसा ही रहने देना है, उसमें किसी तरीके की कोई छेड़खानी नहीं करनी। If there are more than three athletes the time fixed for each jump is jump is one minute. If two और three athletes are there in the competition, time of one minute thirty seconds is given, whereas a time of three minute is given to a single athlete. अब अगर आपके तीन से ज्यादा एथलीट हाई जंप में पार्टिसिपेट कर, आपका हाई जंप में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो हर एक जो एथलीट है उसको अपनी हर एक जंप के लिए एक एक मिनट का टाइम मिलता है। अगर दो से तीन एथलीट अगर हैं तो फिर हर एक एथलीट को डेढ़ डेढ़ मिनट का टाइम मिलता है। आ, आ, बाकी अगर एक सिंगल एथलीट है उसी का अगर आप इवेंट वगैरह करा रहे हैं तो फिर उसको तीन मिनट का जो टाइम है वो दिया जाता है। Athlete can mark the runway according to the wish. आप कितना डिस्टेंस दौड़ के आना चाहते हो, पंद्रह मीटर की आपकी लेंथ वगैरह वो आप मेजर कर लो, but can only use the adhesive tape given by the organisation. अब कितना डिस्टेंस दौड़ के आओगे उसके लिए मार्किंग वार्किंग करनी होगी। मार्किंग अपनी मर्जी से नहीं है कि कहीं पर भी चौक मारते फिर आप, उसके लिए फिर आपको एक एडेसिव टेप दिया जाता है, वो आप लगा लो उस पॉइंट पर जहाँ से दौड़ना है, दौड़ते हो आओ, उसके बाद जंप वम्प करके आप कूदो, ये सारी चीज़ें जो हैं करवाई जाती हैं। अब बात करते हैं थ्रोइंग इवेंट्स के बारे में कि थ्रोइंग इवेंट्स क्या क्या होते हैं, इसको देख लेते हैं। तो थ्रोइंग इवेंट्स के बारे में बात करनी है। अब एनसीईआरटी में हमको दो थ्रोइंग इवेंट्स मेंशन किए गए हैं, दोनों के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। पहला है शॉर्ट पुट और दूसरा है डिस्कस। चलें देखते हैं। पहली चीज़ तो ये कि शॉर्ट पुट में आपका शॉर्ट पुट में किया क्या जाता है। आपके पास में एक मेटल का गोला होता है या फिर आप एक मेटल का स्फीयर होता है जिसमें काफ़ी ज़्यादा वजन होता है, इसको आपको फेंकना है। कुल मिला के सिंपल सी बात है, जितना डिस्टेंस तक आप फेंक सकते हो, अगर आपने हाईएस्ट डिस्टेंस तक फेंका तो फिर आप जीत जाओगे। ये आपका शॉर्ट पुट कहलाता है। इसमें शॉर्ट को आप जितना हो सके उतने डिस्टेंस तक आपको थ्रो करना होता है। वो बंदा ये जो इसको थ्रो करेगा उसको शॉर्ट पुटर बोला जाता है, और ये जो मेटल का स्फीयर है, ये जो मेटल का गोला है जिसको आपको थ्रो करना है, इसको शॉर्ट बोला जाता है। ठीक, अब ये जो शॉर्ट पुटर जो शॉट को फेंकता है इससे रिलेटेड कुछ आपके डायमेंशन है जिनको अपने को ध्यान में रखना है। सबसे पहली चीज़ तो ये कि ये जो शॉट है इसका वेट क्या है वो देख लेते हैं। इसका जो वेट होता है वो लगभग 7.260 किलोग्राम होता है मेन के लिए और लगभग 4 किलोग्राम होता है वुमेन के लिए। और इसका जो डायमीटर है वो 110 mm से लेके 130 mm के बीच में है मेल के लिए और 95 mm टू 110 mm के बीच में है वुमेन के लिए। बाकी सारे डायमेंशंस वगैरह अपन लोग जैसे जैसे इसको पढ़ेंगे उसमें देख लेंगे, मगर ये दो बातें ध्यान रखना है कि अगर आप पुरुष हैं और शॉर्ट पुट में जाना चाहते हैं तो लगभग सात किलो दो सौ ग्राम या सात किलो ढाई सौ ग्राम के आसपास का वजन जो है वो फेंकना पड़ेगा। और अगर महिला है और शॉर्ट पुट में जाना चाहती हैं तो लगभग चार किलो के आसपास जो है आपको ये फेंकना पड़ेगा। चलें आगे बढ़ते हैं। अब शॉर्ट पुट जो है ये मेन थ्रोइंग इवेंट माना जाता है। थ्रोइंग में आपको क्या करना है, किसी चीज़ को फेंकना है, कितना डिस्टेंस तक आप फेंक सकते हो वो आपका थ्रोइंग की कैटेगरी में आ जाएगा। तो शॉर्ट पुट जो है इसको मेन थ्रोइंग इवेंट जो है माना जाता है। अब वो एथलीट जो इसको थ्रो करता है उसको शॉर्ट पुटर बोला जाता है। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर आपको यहाँ पर इस पर्टिकुलर मेटल के गोले को जो सात सवा सात किलो का है या फिर चार किलो का है डिपेंडिंग अपॉन योर जेंडर, इसको फेंकना है तो उसके लिए आपको स्ट्रेंथ, पावर, फ्लेक्सिबिलिटी, काफ़ी सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वालिटी एक शॉर्ट पुटर में चाहिए वो होती है स्ट्रेंथ, या फिर आपके हाथों में दम होना चाहिए, पावर होनी चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। इसके अलावा आपको जो शॉट है उसको आपको स्पीड के साथ में थ्रो करना है ताकि एक सर्टेन एक बड़ा डिस्टेंस वगैरह जो है वो कवर कर सके। अब यहाँ पर जो शॉर्ट पुट फेंका जाता है इसके भी अपने कुछ तरीके होते हैं, इसके भी कुछ अपने मेथड्स होते हैं। सबसे पहला टेक्निक जो होता है वो होता है ग्लाइडिंग टेक्निक, और ग्लाइडिंग टेक्निक के बाद में जो दूसरा मेथड होता है वो होती है रोटेटिंग टेक्निक। दोनों को देख लेंगे। ग्लाइडिंग टेक्निक में देखिए क्या किया जाता है। सबसे पहली चीज़ तो ये कि जहाँ से आप थ्रो करते हैं, जहाँ पर आप ये थ्रो करते हैं वहाँ पर एक पूरा का पूरा इस तरीके से ये एक थ्रोइंग एरिया बना होता है, या फिर इसको हम लोग कई बार शॉर्ट पुट सेक्टर भी बोलते हैं। ये इस तरीके से एक थ्रोइंग एरिया बना हुआ है, ये लाल कलर का जो आपको एरिया देखने को मिल रहा है, और सामने की तरफ में आपको ये जो सेमी सर्कल वगैरह देखने को मिल रहा है, इसका बड़ा एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। ये सेमी सर्कल वगैरह है, इसी तरीके इसके सा, सामने जो है एक आपकी एक लाइन होती है, इन दोनों की मदद से हम लोग इसको फेंकते हैं। कैसे देख लेते हैं। देखिए ये एक पैर जो है आप अपना सेमी सर्कल पर रखते हैं, जनरली आपका उल्टा वाला पैर इसके ऊपर रखा, आपका सीधा वाला पैर इसके ऊपर रखा जाता है और आपका उल्टा वाला पैर जो है इस सेमी सर्कल से अपोजिट डायरेक्शन में आप ले रखते हैं। अपना जो शॉर्ट पुट है उसको आप अपने गाल के पास में अपनी जो कॉलर बोन है इसके ऊपर इस तरीके से पकड़ के रखते हैं, एंड आपका सीधा वाला पैर जो है वो पीछे की तरफ, आपका सीधा वाला पैर आगे की तरफ में, उल्टा वाला पैर आपने पीछे की तरफ में लगा के रखा है सेमी सर्कल से। अब आप यूं घूमते हुए ग्लाइड करते हुए उसको जो है फेंकना है, ठीक है जी। ये पूरी की पूरी चीज़ जो है वो ग्लाइडिंग टेक्निक कहलाती है। ग्लाइडिंग टेक्निक में एक ही चीज़ की जा रही है, आपने क्या किया है, आपने शॉर्ट को अपने एक हाथ से पकड़कर उसको अपने कॉलर बोन और अपने शोल्डर के बीच में रखा हुआ है एक सर्टेन डिस्टेंस पर। एक पैर आपका सेमी, आपका जो ये सेमी सर्कल देखने को मिल रहा है, यहाँ पर इस पर रखा हुआ है और एक पैर इसके सामने एक लाइन वगैरह बनाई जाती है, उसके ऊपर आप रखते हो और आपका पीठ जो है इनिशियली उस डायरेक्शन के अपोजिट डायरेक्शन में होती है जहाँ पर आपको या जिस तरफ आपको शॉर्ट पुट को फेंकना है, अपने आपको शॉट को फेंकना है। उसके बाद में फिर आप ग्लाइड करना शुरू करते हैं और ग्लाइड करते हुए मोमेंटम गेन कर कर फिर अपनी पूरी स्ट्रेंथ से जो है आप इसको फेंकते हैं। एक लब्बो लुबाब या फिर एक सार मैं आपको इसका बता रहा हूँ, इसको पूरा भी हम लोग डिटेल में देखेंगे, मगर ये चीज़ जो है की जाती है। तो ग्लाइडिंग टेक्निक में क्या किया जा रहा है, एक बार मैंने आपको एक सरसरी निगाह इसलिए दिखा दी कि जब जब बात करेंगे तो आपको समझ में आएगा। इस तरीके से आपने वो डायरेक्शन जिसमें आपको शॉट फेंकना है उसके अपोजिट डायरेक्शन में पीट कर कर आप खड़े हैं, एक पैर आपका एक पैर आपका इस सेमी सर्कल पर है और एक पैर उसके आगे की तरफ में। आप ग्लाइड करते हुए आपने आधा सेमी सर्कल जो है घूमे हैं, आप अच्छा खासा ग्लाइड करते हुए घूमे हैं और उसके बाद में आपने मोमेंटम जो गेन किया था इस ग्लाइडिंग में उसकी मदद से इसको फेंका है। चले अब देखते हैं इसको कैसे क्या किया जा रहा है। तो मेथड जो है शॉर्टपुट में, पहला मेथड ग्लाइडिंग टेक्निक है। ग्लाइडिंग टेक्निक में हमको पहली चीज़ जिसका ध्यान रखना है वो है grip. The shot is held at the base of the fingers not at the palm. सबसे पहली चीज़ तो ये कि आपका जो ये शॉट है इसको आप फिंगर्स से पकड़ते हैं, ना कि आप हथेली से पकड़ते हैं। इंपॉर्टेंट बात है, आप इसको अपने पाम से टच नहीं कराएंगे, पूरी की पूरी बॉल या हाथ पे नहीं लगनी चाहिए, आप सिर्फ उसको अपनी फिंगर्स वगैरह की मदद से जो है पकड़ते हैं। ठीक है जी। Fingers are slightly spread apart with thumbs for support. अब ये फिंगर्स वगैरह भी ऐसा नहीं कि चिपका के आपने रखी हो, एकदम थोड़ा सा अपार्ट अपार्ट जितना जितना आप खींच सकते हैं, जितना आप खोल सकते हैं उतना खोल कर आप अपने उस शॉट के ऊपर उसको हाथों को रखें और थंब वगैरह जो है सो सपोर्ट वगैरह लिया जाता है। The hand will be bent back in a cocked position when holding the shot. अब ये हैंड जो है आप इसको कॉक्ड पोजीशन में रखते हो, यानी कि थोड़ा सा इरेक्ट आपका इस तरीके से आप पकड़ के रखते हो, थोड़ा सा इसमें टेंशन की पोजीशन में आप रखते हो जब आपने शॉट को होल्ड करना है। उसके बाद में shot placement, the shot is placed below the ear, it needs to be placed near the jaw bone and over the collar bone. अब आप इसको कहाँ पे रख रहे हो, शॉट को आपने कान के नीचे की तरफ में रखा है, अपने जॉ से लगाकर कॉलर बोन के ऊपर शोल्डर वगैरह पे यहाँ पर इस तरीके से आपने इसको सपोर्ट करके रखा हुआ है। तो shot is placed below the ear, कान के नीचे की तरफ में आपने यहाँ पर कहीं पर रखा हुआ है, आपके जॉ से टकराते हुए कॉलर बोन और शोल्डर वगैरह के बीच में सपोर्ट पर आपने इसको रखा हुआ है। चलें आगे बढ़ते हैं। अब स्टैंडिंग पोजीशन ऐसी होती है कि जो शॉर्ट पुटर है वो अपना राइट फुट जो है वो अपना हाफ वे सर्कल पे रखता है and the left foot along the back line. ठीक है, यहाँ पर यानी कि आपका जो शॉर्ट पुटर है इसका जो ये वाला पैर है वो जो हाफ वे सर्कल पे रखा है वो राइट वाला पैर है और इसके सामने एक लाइन खींच के अपने लेफ्ट वाले पैर को इस तरीके से रखता है। बॉल उसने अपने हाथ में कान के नीचे इस तरीके से रखी हुई है अपने जॉ से लगा के कॉलर बोन और कंधे के बीच में सपोर्ट के साथ में। ठीक इस तरीके से वो यहाँ पे खड़ा हुआ है। इसके बाद में फिर वो ग्लाइड करता है। ग्लाइड करने में अब जैसे मैं यहाँ पे यूँ इस तरीके से खड़ा हुआ हूँ, अब ग्लाइड करूंगा तो यूँ इस तरीके से घूमूंगा या इस तरीके से ग्लाइड करूंगा। अब आपका पूरा ग्लाइड होने के बाद में मेरा जो सीधा वाला पैर था या जो भी पैर मैंने यहाँ पे पीछे की तरफ में रखा था वो पीछे की तरफ जो अभी ऐसे खड़े होकर जो मेरा ये वाला पैर है जो आगे की तरफ में है वो घूम कर ये यहाँ पे जाएगा और जो ये वाला पैर है जो भी पीछे था वो इस तरफ आ जाएगा और इस तरीके से ग्लाइड करते हुए एक पूरा का पूरा मोमेंटम बनेगा। अभी जो मोमेंटम वगैरह बनेगा उस पर्टिकुलर मोमेंटम वगैरह का इस्तेमाल करते हुए अल्टीमेटली फिर अपने हाथों को उठाते हुए इस तरह से मैं जो है शॉट को जितना हो सके उतना दूर फेंकने की कोशिश करूंगा और अकॉर्डिंगली फिर वही चीज़ मैटर करती है कि आपका शॉट जो है वो कितना दूर गया है। दूसरी जो टेक्निक होती है वो होती है रोटेटिंग टेक्निक। रोटेटिंग टेक्निक मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए शॉट को पकड़ने का लगभग लगभग तरीका वही है, उसमें कोई डिफरेंस नहीं आ रहा, मगर यहाँ पर जैसे अब यूं आप खड़े थे और यूं ग्लाइड करते हुए आपने जो शॉट को फेंका था उसकी जगह पे अब यहाँ पे क्या किया जा रहा है, यहाँ पर दो एक चक्कर लगाए जा रहे हैं ताकि और ज़्यादा मोमेंटम गेन किया जा सके। यानी कि यहाँ पर यूं ग्लाइड ना कर कर आप एक सर्कल कम से कम एक बार पूरा कर रहे हो, फिर एक बार पूरा कर रहे हो, अच्छा खासा मोमेंटम गेन कर लिया और उसके बाद में फिर जो है उसको फेंका जा रहा है। वो चीज़ अब यहाँ पे आपको अच्छे से समझ में आ रही है। देखिए ये वो आपका सर्कल है वो उसके जिसमें आपको खड़ा होना है, ये उसके सामने की तरफ में आपका सेमी सर्कल का वो जो स्ट्रक्चर बना हुआ है। अब यहाँ पर आप उसके एकदम एक सिरे पे खड़े हुए हैं। अब आप स्टार्टिंग लाइन, अब इसके पहले वाली कहानी क्या थी कि आप ये जो सेमी सर्कल है उस पर एक पैर था और एक पैर उसके सामने एक स्टार्टिंग लाइन पे था और आप ग्लाइड करते हुए बॉल को फेंके थे। वो ना करके अब आपने क्या किया है, ये आपका पूरा का पूरा जो स्टैंडिंग सर्कल है और उसमें आगे की तरफ में जो सेमी सर्कल बना हुआ है जिस पे आपने पैर रखा था वहां पे ना खड़े हो कि आप एकदम एंड पे खड़े हो गए और यहाँ से यहाँ तक जाने में आपने कम से कम दो से तीन बार जो है टर्न्स लिए हैं और उसके बाद में आपने बॉल को फेंका। देखिए ऐसे ये एक, ये दो टर्न, एक टर्न, दो टर्न, उसके बाद बॉल फेंकने के बाद रुका नहीं, तीन चार टर्न लेके अपने आप को नॉर्मल कर रहा है, अपना मोमेंटम वगैरह डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है। देख लें इस तरीके से ये जो तरीका होता है इसको हम लोग रोटेटिंग टेक्निक बोलते हैं और इस तरीके से भी शॉट को फेंका जाता है। तो इसको ध्यान रखना है। ये जो है आपका शॉर्ट पुट फेंकने, शॉर्ट पुट की पूरी की पूरी प्रक्रिया है। क्या क्या किया जा रहा है शॉर्ट पुट में, सिंपल सी बात है, आपने एक गोला है मेटल का जो सात किलो, सवा सात की, सात किलो दो सौ पचास ग्राम से थोड़ा सा ज़्यादा है, अगर आप पुरुष हो और अगर महिला हो तो फिर चार किलो के आसपास है, उसको कुल मिला के फेंकना है। दो तकनीकों का इस्तेमाल होता है, ग्लाइडिंग टेक्निक हो गई और दूसरा आपकी रोटेटिंग टेक्निक हो गई। ग्लाइडिंग टेक्निक में क्या होता है, दोनों टेक्निक्स में भी आपका जो शॉट, आपका जो शॉट है उसको आप कान के नीचे जॉ से लगाकर कॉलर बोन और शोल्डर के बीच में पकड़ के रखते हैं। अपने पाम से उसको पकड़ा नहीं जाता, अपने हाथों की उंगलियों के बेस से पकड़ा जाता है। इसके बाद में क्या किया जा रहा है, एक पैर आगे की तरफ में, एक पैर आपने उस सेमी सर्कल पे रखा हुआ है। अब यूं घुमाते हुए आपने जो है उसको फेंकना है और उसके बाद में जितना डिस्टेंस आप कर जाओ, ये आपका ग्लाइडिंग टेक्निक होती है। और रोटेटिंग टेक्निक में क्या किया जा रहा है, इसकी तो फोटोग्राफ, ये ग्लाइडिंग टेक्निक का जो है ये लगा हुआ है इस तरीके से फोटोग्राफ एनसीईआरटी का, कि इस तरह से आप ग्लाइड करते हो, मोमेंटम बनाओगे उसको फेंक दोगे। और रोटेटिंग रोटेटिंग टेक्निक में क्या किया जा रहा है, रोटेटिंग टेक्निक में एक दो तीन इस तरीके से तीसरे चक्कर पे उसने बॉल फेंकी और उसके बाद एक दो चक्कर और लेते हुए अपने आप को बैलेंस कर रहा है। ये टेक्निक जनरली लोगों की ज़्यादा फेवरेट होती है क्योंकि इसमें मोमेंटम बहुत अच्छे से बन जाता है और मोमेंटम वगैरह जो अच्छे से बना है उसके चलते फिर आप शॉर्ट पुट जो है उसको एक लंबे डिस्टेंस तक जो है फेंक पाते हैं, एक लंबा डिस्टेंस जो है वो कवर कर पाता है। चलें, ये हो गया शॉर्ट पुट। अब बात करेंगे डिस्कस के बारे में। अब डिस्कस थ्रो के बारे में बातचीत कर लेते हैं। डिस्कस थ्रो देखिए क्या है कि काफ़ी पुराना और एक पॉपुलर इवेंट रहा है, अभी से नहीं, मिडिल एजेस वगैरह से और उसके पहले से भी डिस्कस थ्रो जो है किसी न किसी फॉर्म में किया जाता था। तो अब डिस्कस थ्रो क्या होता है, सिंपल सी अगर आप बात करें तो आपको एक डिस्क मिलती है, डिस्क जैसा कोई ऑब्जेक्ट मिलता है, एक तश्तरी जैसा ऑब्जेक्ट मिलता है और उसको आपको एक सर्टेन डिस्टेंस तक फेंकना है। जिसने सबसे ज़्यादा लंबे डिस्टेंस तक फेंका वो जीत जाएगा। It's as simple as that. अब ये जो डिस्कस होता है कैसे दिखता है पहले वो देख लेते हैं और उसके बाद में फिर आगे बात करेंगे। इस तरीके की आपकी जो कि सेमी सर्कुलर प्लेट है, एक सिरे से आपको पकड़ना है और उसके बाद में उसको फेंकना है। जितना डिस्टेंस तक फेंक दोगे तो अगर आप उसके बेसिस पर डिसाइड होगा कि आप विजेता हो या फिर क्या है। तो ये जो है डिस्कस कहलाता है। अब थोड़ा सा इसके बारे में बातचीत कर लेते हैं कि ये डिस्कस थ्रो में किया क्या जाता है। तो पहली चीज़ तो ये कि एक ओल्ड और पॉपुलर इवेंट है, पहली बात। दूसरी बात ये कि हर एक आपका जो एथलीट है उसको इसमें अगर अच्छा परफॉर्म करना है तो आपके हाथ में पहले तो पावर होनी चाहिए, क्योंकि डिस्क इतनी भी हल्की नहीं होती, थोड़ा आपके हाथों में दम होना चाहिए, प्लस इलास्टिसिटी, स्पीड, बैलेंस और प्लस फिर आपकी टेक्निक वगैरह और आपकी प्रैक्टिस भी और अभ्यास भी जो है मैटर करता है। जनरली जो डिस्कस का वेट होता है, अगर आप पुरुष हैं या फिर आप मेन कैटेगरी में कर रहे हैं तो दो किलोग्राम का वेट जो है उसका डिस्कस का रहेगा, और अगर आप फीमेल हैं तो उसमें एक किलोग्राम का जो है डिस्कस का वेट रहता है। लगभग 219 से लेकर 221 मिलीमीटर के बीच में, यानी कि 21.9 टू 22.1 सेंटीमीटर के आसपास जो है आपका इसका क्या बोलते हैं डायमीटर वगैरह रहता है। एंड इसका जो अगर आप मेल कैटेगरी में और अगर आप पुरुषों के अगर आप फीमेल कैटेगरी में हैं तो फिर 18 सेंटीमीटर से लेके 18.2 सेंटीमीटर के बीच में या 182 182 mm के बीच में जो है आपका आ, इसका डायमीटर वगैरह रहता है अगर आप फीमेल कैटेगरी वगैरह में पार्टिसिपेट कर रही हैं तो। तो इस तरीके से जो है बाकी सारे डायमेंशंस वगैरह अच्छा रेलेवेंट नहीं है। जिस तरीके से एक सर्कल आपको इसके पहले शॉर्टपुट में देखने के लिए मिला था, लगभग वैसा का वैसा ही सर्कल जो है आपको यहाँ पर डिस्कस के लिए भी देखने को मिलेगा। ये सर्कल में जो है रहते हुए आपको अपने डिस्कस को थ्रो करना है, कैसे क्या थ्रो करना है उसके बारे में बातचीत कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि थ्रो कैसे किया जाता है। इस तरीके से इसमें भी घूमते हुए आप आए, आपने अपने दोनों पैरों के ऊपर अल्टरनेटिवली अपने वजन वगैरह को जो है शिफ्ट किया है और फाइनली आपने जो है मोमेंटम जो बनाया था उस मोमेंटम की मदद से जितना हो सके उतने डिस्टेंस तक आपने डिस्कस को थ्रो कर दिया। अब जिसका सबसे ज़्यादा जाएगा वो जो है जीत जाएगा। इस तरीके से वो अपने बैलेंस को बना के रखा हुआ है, एक दो सर्कल्स और लेके जो उसने मोमेंटम बनाया था उसको फाइनली वो फ्री ऑफ कर रहा है। तो डिस्कस वगैरह को थ्रो करने में किया ये जाता है, एथलीट जो है वो आपके सर्कल में खड़ा होता है रिंग के पास में, against the back against the direction of throwing the discus. फिर यहाँ पे भी वही कहानी आ जाती है कि अगर आपको पीछे की तरफ में डिस्कस फेंकना है तो आप उसके uh, तरफ पीट करके जो है अपनी खड़े होते हैं और उसके बाद अपना पोस्चर या पोजीशन बनाते हैं और उसके बाद में फिर वहाँ से ग्लाइड करते हुए या रोटेट करते हुए आप जाएंगे।
और स्विंग्स लेते हुए एक दो स्विंग लेने के बाद में जो है आप अपने डिस्कस को थ्रो करते हैं। इस बीच में होता यह है कि जब आप स्विंग कर रहे होते हैं, जब आप एक से दूसरे उस लेग पर जब रोटेट कर रहे हैं, यहाँ पर जो आप एक से दूसरे लेग पर रोटेट करना है, इसमें आपका पूरा का पूरा वजन जो है एक से दूसरे आपके पूरे के पूरे बॉडी में अल्टरनेटिवली आपके दोनों पैरों पर आपका वजन वगैरह जो है वो शिफ्ट होता चला जाता है। एंड इस इस तरीके से जो है और ये जो पूरी की पूरी प्रक्रिया जब आप कर रहे होते हो, जनरली जब आपका वेट एक से दूसरे पैर पे शिफ्ट हो रहा है और आपकी बॉडी रोटेट कर रही है, तब आप जनरली पूरे फुट पे रोटेट नहीं करते, आपके हील पे आप रोटेट करते हैं और आपका जो पैर का जो पीछे का पोर्शन वगैरह है वो ऊपर की तरफ में उठ जाता है। एंड जनरली ये करते वक्त में एक बात का और ध्यान रखना है कि आपका जो अपर पार्ट होता है बॉडी का, उसको सीधे हाथ की तरफ में आपको बेंड करना है। अगर आप डिस्कस को सीधे हाथ की तरफ से पकड़े हुए हैं, उल्टे हाथ की तरफ से पकड़े हैं तो उल्टे हाथ से जो है आप बेंड कर सकते हैं, आ, उल्टे हाथ की तरफ में आप बेंड कर सकते हैं। और जो सर्कल जिसमें आप रोटेट करेंगे वो आपका शुरू करता है बॉडी के लोअर पार्ट से, यानी कि सर्कल में जो रोटेट करना आप शुरू करेंगे तो आपका पहले लोअर पार्ट जो है वो रोटेट करना शुरू करेगा और उसके बाद में आपका जो अपर पार्ट वगैरह है मोमेंटम में आएगा। एंड अल्टीमेटली फिर आप दोनों पैरों पर अल्टरनेटिवली वजन वगैरह शिफ्ट करते हुए इस तरह से आप जो है रोटेट करते हुए आपका आएंगे और इसको डिस्कस को जो है फेंकेंगे। उसके बाद भी एक दो टर्न्स लेते हुए फिर अपना बैलेंस वगैरह जो है आपको बनाकर रखना है। तो ये जो है डिस्कस वगैरह थ्रो करने का आपका तरीका होता है, इसकी मदद से डिस्कस जो जनरल एक मेथड वगैरह जो है ये अपनाया जाता है। तीन तरीकों से आप इसमें भी जो है डिस्कस वगैरह थ्रो कर सकते हैं। पहले तो आप जो राइट फुट को है सेंटर लाइन पर रखिए, लेफ्ट फुट राइट फुट को जो है आप एथलीट जो है राइट फुट को सेंटर लाइन पर रखे और लेफ्ट फुट जो है उसके 10 सेंटीमीटर पीछे की तरफ रखिए और फिर ये चक्कर मारता हुआ जो भी आपको मैंने जीआईएफ में दिखाया था उस तरह से घूमता हुआ है। दूसरा ये हो सकता है कि सेकंड मेथड में athlete keep the centre line between their feet. दूसरा, दोनों आपके जो पैर हैं वो सेंटर लाइन के, दोनों पैरों के बीच में आपकी सेंटर लाइन होनी चाहिए और उसके बाद आप रोटेट करते हो आओ। तीसरा मेथड जो होता है अपना लेफ्ट फुट जो है आप सेंटर लाइन के ऊपर रखो और उसके बाद में आप रोटेट करना शुरू करो एंड उसके बाद में आपने थ्रो करना है। आ, तो ये जो है आपकी पूरी की पूरी प्रोसीजर रहेगी। आपने पकड़ा जिस तरफ आपको थ्रो करना है उसकी तरफ आपने फीट करी। दो तीन तरीके हैं जिसमें आप सेंटर लाइन के रिस्पेक्ट में अपनी पोजीशन, अपनी फीट्स को पोजीशन कर सकते हैं। रोटेट करना शुरू किया, सीधे हाथ से अगर थ्रो करेंगे तो सीधे हाथ की तरफ थोड़ा बेंड करके रखें, उल्टे हाथ से करेंगे उल्टे हाथ की तरफ थोड़ा बेंड करके रखें। जब आप रोटेट करेंगे तब आपके पूरे की पूरी बॉडी का वजन अल्टरनेटिवली एक से दूसरे पैर के ऊपर शिफ्ट होता रहेगा। एंड फाइनली जब आपने थ्रो करना है उसके पहले दो तीन टर्न्स लेकर अच्छा खासा एक मोमेंटम बना लेते हैं और उसके बाद में फिर जो है इसको थ्रो किया जाता है। थ्रोइंग वगैरह में भी यहाँ पे पूरा जो मैकेनिज्म है वो बताया गया है कि आपके दोनों हाथ फीट जो है उनको स्ट्रेट रखना है, नीज वगैरह जो है उनको स्ट्रेट रखना है, शोल्डर वगैरह जो है उनको जितना हो सके उतना आगे की तरफ में फॉरवर्ड कर कर रखना है वगैरह वगैरह। ये सारी की सारी चीज़ें बताई गई हैं। एंड जब आप अल्टीमेटली थ्रो कर चुके होंगे तो उसके बाद में रोटेट करते हुए दोनों फीट्स को फिर आपको ग्राउंड पर लाना है, वेस्ट वगैरह को आपको थोड़ा सा बेंड करना है और और बाकी सारी चीज़ें वो नॉर्मल होते होते रिलैक्स करते करते जो पॉस्चर वगैरह बनाया जाता है उस सब में आपको आने के पहले की प्री रिक्विसाइट्स वगैरह बताई गई हैं। मेन बात यह है कि रोटेट करते हुए इस तरीके से आपको फाइनली जब ये आपका जो पूरा बॉडी सर्कल में मूव कर रही है, हाथ भी सर्कल में मूव कर रहा है, जब अल्टीमेटली आपको लगे कि दिस इज़ द पॉइंट, तब वो सर्कल जो है जिसमें आप मूव कर रहे हो उसका टेंजेंट लेते हुए आपका आ, जो डिस्कस है वो निकल जाएगा। अब कितना डिस्टेंस कवर करता है उसके बेसिस पे डिपेंड करेगा कि आप कितना आ, आ, उसके बेसिस पर डिपेंड करेगा कि आपका फिर क्या होना है, आप फर्स्ट आ रहे हैं, सेकंड आ रहे हैं, थर्ड आ रहे हैं, या फिर आप कंपटीशन से बाहर हो रहे हैं। तो ये जो है आपके थ्रोइंग इवेंट्स की एक प्रिसाइज समरी थी। आप थोड़ा सा स्पोर्ट्स अवार्ड्स के बारे में बातचीत कर लेते हैं। अब बात करते हैं स्पोर्ट्स अवार्ड्स के बारे में। तो देखिए बात यह है कि इंडिया में कई सारे तरीके के स्पोर्ट्स अवार्ड्स दिए जाते हैं ताकि आप आपके जो आउटस्टैंडिंग कोचेज़ वगैरह हैं जो खिलाड़ियों को ट्रेन करते हैं, और आपके जो आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्स पर्सन हैं जो देश के लिए लॉरल्स और मेडल्स वगैरह जीत कर लाते हैं, उनका सम्मान किया जा सके। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है वो आपके स्पोर्ट्स पर्सन, कोचेज सबके सम्मान वगैरह के लिए कुछ अवार्ड देती है, उनके बारे में थोड़ा बात करनी है। सबसे पहले आपके द्रोणाचार्य अवार्ड हैं, दूसरे आपके अर्जुन अवार्ड हैं, तीसरे आपके राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड है और इनका नाम अब चेंज कर कर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कर दिया गया है, और चौथे आपके ध्यानचंद अवार्ड हैं। याद रखिएगा दोनों में डिफरेंस है, ध्यानचंद अवार्ड पहले से दिया जाता रहा है, मेजर ध्यानचंद खेल खेल रत्न अवार्ड जो है वो आ, अलग अवार्ड है, ध्यानचंद अवार्ड के साथ में कंफ्यूज मत करिएगा। राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड का नाम चेंज कर कर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कर दिया गया, वो एक अलग अवार्ड है, और ध्यानचंद अवार्ड एक अलग अवार्ड है। तो ये चार कैटेगरीज जो हैं इन, ये आपको दी जाती हैं, इनके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। द्रोणाचार्य अवार्ड जो है ये गवर्नमेंट ने इंस्टीट्यूट किया था ताकि जो आपके कोचेज और ट्रेनर्स वगैरह हैं उनके एफर्ट्स वगैरह को रिकॉग्नाइज किया जा सके, जो अपनी ज़िंदगियां डेडिकेट करते हैं आपके एथलीट्स वगैरह को ट्रेन करने में, और पहले तो आइडेंटिफाई करने में, उसके बाद ट्रेन करने में, और उनके स्टैंडर्ड्स वगैरह जो है उनको रेज अप करने में। सबसे पहले ये अवार्ड आपका 1985 में दिया गया था और हर साल ये अवार्ड एक्सपर्ट कोचेज वगैरह को दिया जाता है जो कंसिस्टेंटली आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस वगैरह दे रहे हैं या जिनके कोच किए हुए प्लेयर्स वगैरह अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं नेशनल इंटरनेशनल लेवल पर। इसमें आपको एक कैश प्राइस दिया जाता है पाँच लाख रुपए का, साथ ही साथ आपका एक ब्रॉन्ज की स्टैचू दी जाती है गुरु गुरु द्रोणाचार्य की, और साथ में एक टाई, एक ब्लेजर, स्क्रोल और सूट वगैरह सब दिया जाता है। तो ये एक सम्मान है जो जनरली किया जाता है। अब इसकी एलिजिबिलिटी यह है कि ये सारे वो सारे कोचेज वगैरह के, के लिए अवार्ड ओपन है जिन्होंने या तो एक इंडिविजुअल को ट्रेन ट्रेन किया है या फिर एक टीम को ट्रेन किया है कम से कम दो सालों तक, और ये टीम जो है फिर आउटस्टैंडिंगली कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस दे रही है, या तो ग्लोबल ओलंपिक इवेंट्स में अच्छा परफॉर्म कर कर आई है, या फिर आपका सरकार के द्वारा किसी रिकॉग्नाइज स्पोर्ट्स डिसिप्लिन में अच्छा परफॉर्म कर रही है, या फिर अगर कोई इंडिजिनस स्पोर्ट्स है जिसको सरकार ने रिकॉग्नाइज कर रखा है उसके इवेंट्स वगैरह में अच्छा कर रही है। तो नेशनल लेवल पर अच्छा कर रही है, इंटरनेशनल लेवल पर कर रही है, या इंडिजिनस इवेंट्स वगैरह जो सरकार करवा रही है उसमें अगर अच्छा परफॉर्म कर रही है आपके द्वारा ट्रेन टीम या फिर आपके द्वारा ट्रेन
ट्रेन जो प्लेयर्स वगैरह वो अगर अच्छा कर रहे हैं उस केस में आपको द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाता है। कुछ जो आपके वेल नोन एथलीट, आपके जो कोचेज वगैरह हैं जिनको ये अवार्ड मिला है, ओ एम नंबियार साहब का नाम याद रखना पड़ेगा क्योंकि सबसे पहले इनको दिया गया था। इसके बाद में फिर आपके इलियास बाबर हो गए 94 में, करण सिंह हो गए, और भी काफ़ी सारे नाम वगैरह हैं, इन लोगों को जो है अवार्ड वगैरह दिए गए हैं। थोड़ा सा आप इनके बारे में जाके सर्च करिएगा, थोड़ा सा इनके बारे में पढ़िएगा कि किन प्लेयर्स वगैरह को इन्होंने जो है ढूंढा था, कि इन्होंने कैसे फिर इनको तराशा, कैसे ट्रेन किया और फिर इनके ट्रेन किए हुए प्लेयर्स ने कहाँ कहाँ पे क्या क्या परफॉर्मेंसेज वगैरह अपने अच्छे दिए हैं। अगला आता है अर्जुन अवार्ड। अर्जुन अवार्ड 1961 में जो है इंस्टीट्यूट किया गया था और ये हाईएस्ट नेशनल अवार्ड है for outstanding performance in sports and games at in the Olympics, Asian Games, Commonwealth, World Cup, World Championship. यानी कि ओलंपिक्स में अच्छा कर कर आए हो, एशियन गेम्स में अच्छा कर कर आप आए हो, कॉमनवेल्थ में अगर आप अच्छा कर कर आए हो, वर्ल्ड कप में, वर्ल्ड चैंपियनशिप्स में अगर आप अच्छा कर कर आए हो, तो आपके इन सारे अच्छे परफॉर्मेंसेस वगैरह को फैसिलिटेट करने के लिए 1961 से हाईएस्ट आपका जो अवार्ड देश में दिया जा रहा है वो अर्जुन अवार्ड है। ये आपका हाईएस्ट रिकॉग्निशन है, ठीक है जी, इंडिया में। इसके बाद में फिर 2002 में इसमें स्कीम वगैरह रिवाइज की गई थी और ऑब्जेक्टिव जो है आज की तारीख में आपके अर्जुन अवार्ड वगैरह का वो ये है कि आपका इंटरनेशनल लेवल पर जो बंदे अच्छा परफॉर्म करते हैं, आप यानी कि इसके अलावा भी अगर कोई और इवेंट वगैरह हो रहा है इंटरनेशनल लेवल पर, अगर उसमें आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस देते हैं तो उसको रिकॉग्नाइज करने के लिए ये अवार्ड वगैरह दिया जाता है। विनर्स वगैरह आपके सिलेक्शन कमेटी के द्वारा सिलेक्ट होते हैं। कैश प्राइज इसमें एक पांच लाख रुपए का मिलता है। अर्जुन की एक ब्रॉन्ज स्टैच्यू मिलती है और एक स्क्रॉल वगैरह जो है सरापा, एक जो है सिरोपा या सरापा बोला जाता है, वो दिया जाता है। नॉमिनेशन जो है इसके इन्वाइट किए जाते हैं ministry of youth youth affairs के द्वारा, यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स के द्वारा, from all recognise national sports federation. सारी नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन से बोला जाता है अपने अपने जो भी स्पोर्ट्स वगैरह उसके आउटस्टैंडिंग प्लेयर्स या टीम्स वगैरह के बारे में आप जो है नॉमिनेशन वगैरह हमें भेजिए एंड उसमें से फिर एक सिलेक्ट कमेटी आपका डिसाइड करती है, जो भी डिसाइड होता है फिर उसको ये अर्जुन अवार्ड दिया जाता है।
तो जो कुछ हमारे फेमस एथलीट्स वगैरह हैं जिनको अर्जुन अवार्ड मिला है, उनके नाम वगैरह हम लोग देख लेते हैं। आ, सबसे पहले जो अर्जुन अवार्ड दिया गया था वो दिया गया था गुरबचन सिंह रंधावा साहब को 1961 में। ये याद रखना पड़ेगा क्योंकि इनको सबसे पहला अर्जुन अवार्ड मिला था। उसके बाद फिर अजमेर सिंह 1966, विजय सिंह चौहान 1972, श्रीराम सिंह हो गए, टीसी योहानन हो गए, हरिचंद, सबीर अली, पीटी उषा, शाइनी अब्राहम, अंजू बॉबी जॉर्ज और आजकल लेटेस्ट में अगर हम लोग बात करें रिसेंट में तो हिमा दास हो गई या नीरज चोपड़ा हो गए, इन लोगों को जो है अर्जुन अवार्ड्स वगैरह दिए गए थे। तो थोड़ा सा ये जो हमारे लेजेंड्स वगैरह रहे हैं अलग अलग खेलों के, जो आपके अजमेर सिंह हुए हैं, गुरबचन सिंह रंधावा हुए हैं, कौन सा गेम खेला करते थे, विजय सिंह चौहान हो गए, श्रीराम सिंह हो गए, अंजू बॉबी जॉर्ज, हरिचंद, इन सब के बारे में थोड़ा थोड़ा सा आप लोग गूगल करके पढ़ें, देखें कि ये कौन लोग थे, कौन से पायनियर्स थे, अपनी फील्ड में कैसे उठकर आए। और हर एक की कहानी जो है अपने आप में ग्रेट और डिटर्मिनेशन की कहानी है। बड़ी मोटिवेशनल स्टोरीज हैं इनकी कि किस तरीके से ये लोग अपने जो है ज़मीन से एकदम उठकर आए और इन्होंने किस तरीके से जो है एक्सेल किया है आपका इस पूरे के पूरे स्पोर्ट्स में। तो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, इन, इनकी लाइफ स्टोरीज भी अपने आप में इंस्पायरिंग है, तो देखिएगा इनमें काफ़ी सारी कॉमन बातें आपको मिलेंगी, उससे आपको ये भी समझ में आएगा स्पोर्ट्स से अगर अलग हटके दो मिनट बात करें कि किस तरीके से कुछ जो क्वालिटीज़ हैं जो चरित्र निर्माण के लिए ज़रूरी हैं, एक मजबूत व्यक्तित्व के लिए ज़रूरी हैं, वो आपके अंदर होना चाहिए। चले आगे बढ़ते हैं। अब राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड के बारे में बात करेंगे। इसका नाम अब चेंज कर दिया गया, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कर दिया गया, मगर क्योंकि एनसीईआरटी किताब में वही नाम है इसलिए फिलहाल हम लोग ये लेकर चल रहे हैं। पर याद रखना है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड का मतलब अब मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कर दिया गया। चले तो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड जो है इंडिया का हाईएस्ट ऑनर है and it is given for achievement in sports, यानी कि स्पोर्ट्स के अचीवमेंट में जो सबसे हाईएस्ट ऑनर आपको मिलता है वो कौन सा है, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, या जो आज की तारीख में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड के नाम से जाना जाता है। अब खेल रत्न का अगर आप लिटरल मतलब निकालोगे तो उसका मतलब इंग्लिश में स्पोर्ट्स जेम बनता है, यानी कि जो आपका स्पोर्ट्स वगैरह की फील्ड में हिंदुस्तान के रत्न हैं उनको जो है ये खेल रत्न अवार्ड वगैरह दिया जा रहा है। आ, इसमें आपको एक तो मेडल मिलता है, एक स्क्रोल मिलता है ऑनर के लिए, और एक साथ में सात लाख पचास हजार रुपए की जो है आपको कैश प्राइज वगैरह जो है वो दी जाती है। ये अवार्ड आपका 1991 से जो है दिया जा रहा है, या फिर 1991-92 में इसको इंस्टीट्यूट किया गया था for for supreme accolade in the field of sports in India. Sports की फील्ड की बात की जाए तो सुप्रीम एकोलेट के तौर पर ये जो है अवार्ड वगैरह दिया जाता है। पहला प्लेयर जिसको राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड जो है मिला था वो थे Anand Viswanathan, world chess chess championship वगैरह जीतने के लिए इनको ये अवार्ड वगैरह दिया गया था। ठीक है जी, याद रखिएगा। इसके अलावा जो आपके जो एथलीट्स वगैरह हैं जिनको ये अवार्ड वगैरह रिसेंट में मिला है, आपके ज्योतिर्मयी शिकदार हो गई 1998-99 में दिया गया था उनको, के एम बीना मोल हो गए 2002-3 में, अंजू बॉबी जॉर्ज 2003-4 के बीच में मिला था। लेटेस्ट में किसको दिया गया था आप मुझे पता करके बताइएगा, कमेंट सेक्शन वगैरह में इसका जवाब आप लोग लिखिएगा। तो ये आपका राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड हो गया। इसके बाद आ जाते हैं हम लोग Dhyanchand award winners in athletics पे। आप ध्यानचंद अवार्ड के बारे में बात करेंगे, फिर वही बात मैंने इसके पहले भी दोहराई थी, फिर बता रहा हूं, इसके पहले वाले का नाम चेंज कर कर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड किया गया है। ये अवार्ड और ये आपका ध्यानचंद अवार्ड अलग अलग अवार्ड, इनको इनको आपस में मिलाइएगा मत। उसमें मेजर लगा हुआ है ध्यान से और उसमें खेल के साथ में खेल रत्न भी लगा हुआ है, मेजर मेजर वर्ड लगा हुआ है, यहाँ पे सिर्फ ध्यानचंद है और अवार्ड ना लिख के वहाँ पे खेल रत्न दिया गया है। ठीक है जी, तो ये डिफरेंस है। ध्यानचंद अवार्ड आप किस किस को दिया गया है उसके बारे में बात कर लेते हैं और एथलेटिक्स में किस किस को मिला है थोड़ा सा उसकी भी बात करेंगे। पहली चीज़ तो ये कि ध्यानचंद अवार्ड दिया क्यों जाता है, तो ध्यानचंद अवार्ड जो है आपको स्पोर्ट्स में की फील्ड में लाइफ टाइम अचीवमेंट के तौर पर दिया जाता है। स्पोर्ट्स की फील्ड में लाइफ टाइम अचीवमेंट का जो अवार्ड होता है वो ध्यानचंद अवार्ड है। इसके अलावा इसको ना, किसके नाम पर दिया गया है, इसको दिया गया है मेजर ध्यानचंद के नाम पर, जो इंडियन फील्ड हॉकी के प्लेयर थे कहना तो छोटी या फिर एक बड़े प्लेयर थे कहना छोटी मोटी बात होगी। इंडियन फील्ड हॉकी की बात कर ली जाए या फिर वर्ल्ड फील्ड हॉकी की बात कर ली जाए, उसके लेजेंड थे और इन्होंने हज़ार से ज़्यादा गोल्स जो हैं अपने 1926 से लेकर 1948 के करियर के बीच में किए थे। Bobby Aloysius received the Dhyan Chand Award for his lifetime contribution towards sports from the Government of India. अगर हम लोग बातचीत करें एथलेटिक्स वगैरह की तो ये बॉबी एलोसियस जो थे इनको ध्यानचंद अवार्ड वगैरह जो है मिला था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से इनके स्पोर्ट्स वगैरह में कंट्रीब्यूशन वगैरह के लिए। चलें तो अब यहाँ पर जो है अपन लोगों ने एथलेटिक्स की बातचीत को करके ख़त्म किया है। अपना जो पहला स्पोर्ट्स था एथलेटिक्स का वो हम लोगों ने यहाँ पर पूरा ख़त्म कर दिया है। नेक्स्ट जो अब स्पोर्ट्स वगैरह हम लोग यहाँ से शुरू करेंगे उसका नाम है बैडमिंटन। बैडमिंटन क्या है, कैसे खेला जाता है, क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, उसके बारे में अब हम लोग बातचीत करेंगे। देखते हैं सर। बैडमिंटन की अगर हम लोग बातचीत करें तो बैडमिंटन की खासियत यह है कि ये दुनिया के रैकेट स्पोर्ट्स वगैरह जितने भी होते हैं, यानी कि वो सारे के सारे स्पोर्ट्स जिसमें रैकेट का इस्तेमाल होता है किसी चीज़ को हिट करने के लिए, बॉल को या शटल कॉक या शटल कॉक को, इन इस तरीके के जितने भी स्पोर्ट्स होते हैं ना रैकेट स्पोर्ट्स बोला जाता है। इन सारे रैकेट स्पोर्ट्स में बैडमिंटन जो है दुनिया का सबसे ज़्यादा फास्टेस्ट रैकेट स्पोर्ट जो है माना जाता है और ये बहुत पॉपुलर स्पोर्ट है अपने आप में, चाहे बॉयज़ की बात कर लें या गर्ल्स की बात कर लें, खासतौर पर स्कूल लेवल पर। इनफैक्ट इंडिविजुअल लेवल पर भी आप लोग जो है इसको खेलते हैं कई बार, जैसे गर्मियों की छुट्टी के बाद छुट्टियों में खास तौर पे आपको स्ट्रीट लाइट्स की रोशनी में फैमिली के मेंबर्स वगैरह जो है बैडमिंटन खेलते हुए दिख जाएंगे। तो एक तो फास्टेस्ट स्पोर्ट है, अच्छी खासी आपकी फिजिकल एक्सरसाइज हो जाती है और बहुत पॉपुलर है। उसकी अपनी फिर वजूहात वगैरह भी हैं, उसके बारे में अपन लोग बातचीत करेंगे। इसकी वजह एक, अब इतना ज़्यादा ये जो पॉपुलर है खास तौर पे आ, और इसके अलावा अगर एक तो ये वजह है कि ये काफ़ी सिंपल है, दो रैकेट और एक आपका शटल कॉक की मदद से भी आप इसे खेल सकते हो, नेट वगैरह अगर नहीं है तो भी आपका काम चल जाता है। एक तो वो बात हो गई, प्लस इसमें एक्सरसाइज वगैरह अच्छी हो जाती है, प्लस किसी भी एज के बच्चों के लिए ये सूटेबल है, इसमें ऐसा कोई चोट वगैरह लगने का खतरा नहीं होता। सारी एजेस के बच्चों के लिए थोड़ा बहुत आपका बच्चा अगर पैर पर खड़ा होने हो सकता है, थोड़ा बहुत इधर उधर भाग सकता है, तो वहाँ से लेके फिर आप किसी भी एज तक के हों आप ये गेम वगैरह जो है खेल सकते हैं। ये सारी एजेस के लिए और के लिए आपका जो है सूटेबल है। और अगर लेट से कहीं पे थोड़ा बहुत अगर कुछ इश्यूज भी हैं बॉडी में तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप खेल सकते हो उस गेम में, कुल मिला के आपको दिक्कत नहीं आएगी। ये इस गेम की खासियत है। तो बैडमिंटन सबसे ज़्यादा फास्टेस्ट रैकेट स्पोर्ट है, याद रखना है। स्कूल लेवल पे काफ़ी ज़्यादा फेमस है और सारे एज और एबिलिटीज़ के बच्चों वगैरह के लिए ये बहुत सूटेबल माना जाता है। अब सवाल उठता है कि इतना ज़्यादा पॉपुलर क्यों है, ऐसी क्या खास बात है इसमें, और इस इनफैक्ट इसको रिकमेंड भी किया जाता है कि बैडमिंटन खेला जाना चाहिए। इसकी वजह यह है, बैडमिंटन जो है या फिर बैडमिंटन की एक्टिविटीज़ जो है ऑल राउंड आपके फिजिकल स्किल्स वगैरह को डेवलप करने में काफ़ी ज़्यादा बड़ा योगदान निभाती हैं। स्कूल एज से अगर हम लोग बात कर लें, छोटी उम्र से अगर बच्चों को बैडमिंटन वगैरह खेलने में लगाया जाए तो इसके चलते एक तो उनका आई हैंड कोऑर्डिनेशन बहुत बढ़िया होता है, दूसरा कैचिंग एंड थ्रोइंग एबिलिटी जो है वो बहुत बढ़िया तरीके से डेवलप होती है। इसके अलावा स्टेबिलिटी और बैलेंस जो है बॉडी का वो अच्छे से डेवलप होता है, स्पीड और एजिलिटी उनके अंदर आती है। इसके अलावा आप अगर एक से दूसरी जगह आपको जाना है तो डायरेक्शन वगैरह आपकी बॉडी का जो चेंज करना है, इसकी एबिलिटी की क्विकली आप एक से दूसरी जगह मूव करने में अपना डायरेक्शन वगैरह चेंज कर सको, ये अच्छे से जो है डेवलप होना शुरू होता है। जंपिंग और लैंडिंग स्किल्स वगैरह जो है ये अच्छे से डेवलप होती हैं। एंड सबसे बड़ी बात, इन सब ये फिजिकल आपकी की स्किल्स हैं।
एक स्किल जो बहुत ज़्यादा रेलेवेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बैडमिंटन में अगर आप सीखो ऐसे दुनिया या आपका ज़िंदगी में बाद में भी काम आए, वो होता है आपका डिसीजन मेकिंग स्किल्स और टैक्टिकल स्किल्स। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। टैक्टिकल का मतलब होता है आपके सामने कोई परिस्थिति है और अकॉर्डिंगली आपको इन हैंड कोई फैसला लेना पड़ रहा है, तो ये आपकी टैक्टिकल स्किल्स होती हैं। इसी तरीके से अगर कोई आपको निर्णय लेना है तो वो अपने आप में डिसीजन मेकिंग स्किल्स हैं। तो क्योंकि बैडमिंटन में अब शटल कॉक इतना तेज तेज चल रहा है कि आपको जल्दी से जल्दी जो है फैसला वगैरह लेना है और एट द टाइम ग्राउंड पर आपको फैसला लेना है, ये नहीं कि आप जाके पहले सोचोगे और उसके बाद में आप उसे इंप्लीमेंट कराओगे। तो इस तरीके की जो ये आपका डिसीजन मेकिंग और टैक्टिकल स्किल्स वगैरह आपके अंदर डेवलप करता है, इसलिए जो है बैडमिंटन अपने आप में एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट या फिर एक रेलेवेंट स्पोर्ट्स माना जाता है। अब बैडमिंटन जो है, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, आप में से कई लोगों को पता नहीं होगा, इसको पहले बैडमिंटन के नाम से जाना नहीं जाता था, इसको पूना के नाम से जाना जाता था या पूना के नाम से जाना जाता था। और ये पूना या पूना के नाम से क्यों जाना जाता था? क्योंकि ब्रिटिश इंडियन आर्मी के अफसरों ने इस गेम को पूना में खेलना या पुणे में खेलना शुरू किया था 1860 के आसपास। तो वहीं पर क्योंकि इस गेम को खेला जाने लगा था तो वहां से इसका नाम फिर जो है पूना या फिर पुनः पड़ गया, क्योंकि उस वक्त उसे पुणे बोलते नहीं थे। ठीक है जी, तो बैडमिंटन को पहले पूना के नाम से भी जाना जाता था या पूना के नाम से भी जाना जाता था, याद रखिएगा। अब ये जो गेम आज की तारीख में बैडमिंटन कहलाता है, हम लोग इसको जो आज की तारीख में बैडमिंटन बोलते हैं, ये नाम कहां से आया? इसकी जवाब, इसका जवाब यह है, एक ड्यूक हुआ करते थे, Duke of Beaufort, badminton house in Gloucestershire. ये ग्लूचेस्टर शायर का बैडमिंटन हाउस और इसके ड्यूक ऑफ ब्यूफोर्ट, इनके जो हाउस का नाम है बैडमिंटन, इससे जो है इस गेम का नाम बैडमिंटन पड़ गया। तो खैर ये तो खैर उसकी कुछ आपकी बेसिक बातें हैं कि नाम कैसे मिला, कहाँ पे खेलना शुरू किया वगैरह वगैरह। आ, आज की तारीख में अगर हम लोग बात करें तो इन बैडमिंटन वगैरह को जो गवर्निंग बॉडी वगैरह है, बैडमिंटन को जो गवर्न करती है, उसका नाम है इंटरनेशनल बैडमिंटन फेडरेशन। और ये इंटरनेशनल गवर्निंग बॉडी जो है बैडमिंटन से रिलेटेड जो भी आपके नियम कायदे और बाकी सारी चीज़ें उसको देखती है, गेम के प्रचार प्रसार को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए अपना योगदान देती है। इसको सेटअप या इसको स्टैब्लिश 1934 में किया गया था। ठीक है जी। अब ये जो ये जो आपका इंटरनेशनल बैडमिंटन फेडरेशन है 1934 में बन गई, उसके बाद से बैडमिंटन का प्रचार प्रसार करने लगी। बाद में इसका नाम जो है 2006 में बदला गया, 2006 में इसका नाम चेंज कर कर बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन कर दिया गया और आज की तारीख में इसको BWF के नाम से जाना जाता है। तो पहले जो आपका इंटरनेशनल बैडमिंटन फेडरेशन था IBF, उसी का जो है नाम चेंज किया गया है और 2006 से इसको बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन या BWF के नाम से जाना जाता है। आ, अगर हम लोग इसके कुछ इंपॉर्टेंट कॉम्पिटिशन्स की बात करें तो थॉमस कप एक कंपटीशन है जो मेंस वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप के नाम से भी जाना जाता है। ये सबसे पहले 1948 में करवाया गया था। उसके बाद उबर कप हो गया, ये women's team world badminton championship है, ये पहली बार 1956 में करवाई गई थी। तो ये तो खैर बेसिक्स वगैरह हैं जो अपने को पता होने चाहिए। इसके अलावा सुदीरमन कप जो है आ, ये आपका world mix team badminton championship है, ये सबसे पहले 1989 में करवाया गया था। इसके अलावा इंडिविजुअल वर्ल्ड चैंपियनशिप की बात की जाए तो वो आपका 1956 से स्टार्ट हुई थी। बैडमिंटन की अगर हम लोग ये तो अब बैडमिंटन के अपने जो इवेंट्स वगैरह हो रहे हैं, आपका सिंगल्स का हो गया, डबल्स का हो गया, मेल हो गया, फीमेल हो गया, उनके जो बड़े बड़े इवेंट्स हैं उसकी बात हो गई। अब बात कर लेते हैं ओलंपिक्स की। बैडमिंटन सबसे पहले अगर ओलंपिक्स की बात की जाए तो 1972 का जो म्यूनिक ओलंपिक्स था, ओलंपिक गेम्स थे जो जर्मनी में हुए थे, बैडमिंटन वहां पर एक डिमॉन्स्ट्रेशन इवेंट के तौर पर खेला गया था। मतलब ये कि इसका सिर्फ आपको डिमॉन्स्ट्रेट करके बताया जा रहा है कि ये भी एक गेम होता है, जीतने हारने वाले को ऐसा कोई मेडल वेडल नहीं मिलना था। डिमॉन्स्ट्रेटिंग इवेंट के तौर पर यह भी एक गेम है, उसके तौर पर जो है इसको ओलंपिक्स में खिलवाया गया था। और बाद में 1998 के ओलंपिक्स वगैरह में जो है एग्जीबिशन स्पोर्ट के तौर पर इसको खुलवाया, एग्जीबिशन स्पोर्ट के तौर पर जो है इसको खिलवाया गया था। 1992 के जो समर ओलंपिक्स हुए थे ऑफिशियली बार्सिलोना में, वहां से फिर जो है इसको आपका ऑफिशियली जो है एक इवेंट के तौर पर शामिल किया गया जिसमें जीतने पर आपको मेडल्स वगैरह मिलेंगे और बाकी सारी चीज़ें एज इट इज जैसे दूसरे इवेंट्स होते हैं उसकी तरह से की जाएगी। तो ये सारी की सारी जो है बैडमिंटन की अपनी एक कहानी है, याद रखिएगा। 1992 में जो है इसको ओलंपिक्स में एक इवेंट के तौर पर शामिल किया गया था। अब बात करते हैं कि कितने तरीके से जो है बैडमिंटन के इवेंट्स वगैरह करवाए जाते हैं। एक तो यह है कि एक रैकेट आप पकड़ लो, एक रैकेट मैं पकड़ लूँ, सड़क पर चलते हैं जहाँ पर ट्रैफिक वगैरह ना आ रहा हो, कॉलोनी वगैरह की जो सड़कें होती हैं, स्ट्रीट लाइट की रोशनी में अपन ने खेलना शुरू कर दिया, वो आप शौकिया खेल रहे हो ठीक है, अब उसमें चाहे तीन लोग भी एक साथ खेल लो या दो लोग भी खेल लो, सिंगल भी खेल लो, डजेंट मैटर। मगर अब जब हम लोग प्रोफेशनल इवेंट्स की बात करते हैं तो प्रोफेशनल इवेंट्स का मतलब जो नेशनल लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर या ओलंपिक्स वगैरह के लेवल पर करवाए जाते हैं, जो रूल्स एंड रेगुलेशंस उसमें फॉलो होते हैं, हम उन सारे इवेंट्स वगैरह की बात कर रहे हैं। तो उन इवेंट्स की बात की जाए तो देखिए सबसे पहले आपका मेंस और वुमेन्स का सिंगल होता है, यानी कि आपका मेल टू मेल जो है सिंगल वो मैचेस वगैरह खेल रहे हैं, वो वाले इवेंट होते हैं। फीमेल टू फीमेल या वुमेन टू वुमेन जो है आपके सिंगल्स होते हैं, उसमें महिलाएं जो है आपस में कम्पीट कर रही हैं। इसके अलावा आपका डबल्स होते हैं, यानी कि दो मेल एक तरफ और उनके कंपटीशन में भी दो मेल, या फिर दो फीमेल्स एक तरफ और उनके कंपटीशन में भी दो फीमेल्स, ये आपके डबल्स हो गए। और एक होता है आपका मिक्स डबल्स, यानी कि एक महिला और एक पुरुष एक तरफ और दूसरी तरफ में भी एक महिला और एक पुरुष, इस तरीके के आपके इवेंट्स वगैरह जो है करवाए जाते हैं। इसके अलावा अंडर सेवनटीन और अंडर नाइनटीन में जूनियर बॉयज और गर्ल्स के इवेंट्स वगैरह करवाए जाते हैं, सिंगल्स में भी, डबल्स में भी और मिक्स डबल्स में भी। देन आपका सब जूनियर लेवल पर बॉयज और गर्ल्स के इवेंट्स करवाए जाते हैं अंडर थर्टीन और फिफ्टीन में, सिंगल्स, डबल्स, मिक्स डबल्स सारे के सारे। तो अगर आप बात करेंगे कि भैया कितने तरीके के इवेंट्स होते हैं, मेंस का सिंगल होता है, वुमेन्स का सिंगल होता है, इनके डबल्स होते हैं, इनके मिक्स डबल्स होते हैं। अब वो आप चाहो तो अंडर सत्रह, अंडर उन्नीस खिलवा लो जूनियर बॉयज और गर्ल्स को, या फिर आप अंडर तेरह, अंडर पंद्रह खिलवा लो, या इंटरनेशनल लेवल पर खिलवा लो, वो आपकी मर्जी है। मगर इस तरीके से ये अलग अलग इवेंट्स वगैरह जो हैं करवाए जाते हैं। चलें अब बैडमिंटन के जो आपके कोर्ट वगैरह हैं और बाकी सारा जो इक्विपमेंट है उनके डायमेंशंस वगैरह पे थोड़ा बातचीत कर लेते हैं। मोटे मोटे तौर पे बड़े बड़े जो डायमेंशंस हैं उसकी बात हम लोगों ने करनी है। तो बैडमिंटन पहली चीज तो ये कि एक इंडोर गेम है, इसको याद रखिएगा। खेलने को आप इसको सड़क पे खड़े होकर भी खेल सकते हो, आउटडोर में भी, मगर जनरली अगर आप देखोगे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से तो बैडमिंटन एक एक आपका इंडोर गेम है, इसको एक बंद कोर्ट में खेला जाता है, ठीक है जी। तो बैडमिंटन एक इंडोर गेम है, इसको खेलने के लिए आपको एक एक रैकेट या फिर फॉर that matter दो रैकेट्स की जरूरत पड़ती है। हर एक प्लेयर को एक एक रैकेट लगता है, एक नेट लगता है और दो पोस्ट और एक शटल कॉक वगैरह लगते हैं। इससे ज्यादा कोई सामान वगैरह की इसमें जरूरत नहीं पड़ती। अब बैडमिंटन का जो कोर्ट है जिसके ऊपर ये मैच खेला जाता है वो रेक्टेंगुलर होता है शेप में, वो स्क्वायर नहीं होता, वो रेक्टेंगुलर शेप का कोर्ट होता है। डायमेंशन की अगर आप बात करें तो थर्टीन पॉइंट, उसके एरिया की बात कर लें तो thirteen point four zero into six point one zero metres, और अगर आप सिंगल्स की बात कर लें तो वहां पर सिक्स पॉइंट वन जीरो की जगह फाइव पॉइंट वन एट मीटर का कोर्ट होता है। एंड इसमें चारों तरफ जो है आपके मार्किंग वगैरह के लिए व्हाइट लाइंस बनाई जाती हैं, और ये व्हाइट लाइंस जो होती हैं चार सेंटीमीटर चौड़ी होती हैं। व्हाइट कलर की भी हो सकती हैं, येलो कलर की भी हो सकती हैं, जनरली व्हाइट कलर से इनको जो है बनाया जाता है। सारी जो मार्किंग वगैरह की जाती है, ये जो कोर्ट पे आपकी लाइनें वगैरह दिख रही हैं, चार चार सेंटीमीटर चौड़ी लाइनें बनाई जाती हैं, ठीक है जी। The height of the ceiling from the court for the international competition shall be twelve metre. मतलब ये कि ग्राउंड के लेवल से अगर आप ऊपर इंडोर कोर्ट का जो छत है उसकी बात कर लो तो ये जो हाइट है वो बारह मीटर के आसपास जो है मिनिमम रखनी है। उससे ज्यादा रखना चाहते हो रख लो, मगर मिनिमम ग्राउंड के कोर्ट से आप इंटरने आप जो कोर्ट ग्राउंड का जो कोर्ट है, कोर्ट का जो ग्राउंड है वहां से अगर आप ऊपर की सीलिंग तक की बात कर रहे हैं तो सीलिंग तक की जो हाइट है वो आपका बारह मीटर के आसपास मिनिमम जो है आपको रखनी होती है। चलें, ये जो है बैडमिंटन का कोर्ट है, इस तरीके से आपको दिख रहा है। देख लेते हैं आगे। There shall be at least two metre clear space surrounding the court. तो आपका जो ये कोर्ट है इसके चारों तरफ भी दो दो मीटर का जो है चारों तरफ आपका क्लियर स्पेस वगैरह भी जो है खुला छोड़ा जाता है। देन आपका जो पोस्ट वगैरह है जिसके ऊपर नेट लगाया गया है वो लगभग 1.55 मीटर्स हाई होते हैं। ये जो आपके पोस्ट हैं जिसके ऊपर नेट टांगा गया है ये लगभग 1.55 मीटर होते हैं ग्राउंड से, ठीक है, ये याद रखना है। आपका 1.55 मीटर होते हैं हाइट से from the surface of the court and placed on the double slide side lines. तो या the post shall be 1.55 metre high in height from the surface of the court and placed on the double side lines. तो ये आपके पोस्ट वगैरह अपन लोगों ने देख लिए हैं, इस तरीके से लगाए जाते हैं। इसके बाद में net shall be of dark colour with height of 1.5 to 4 metre at the centre. अब आपका जो नेट है वो डार्क कलर का होगा, ब्लैक कलर का या इस तरीके का कोई डार्क कलर है आप उसके नेट का इस्तेमाल करोगे और उसको जो पोस्ट पे आप लटकाओगे तो इसकी हाइट 1.5 टू 4 मीटर के आसपास में आएगी, ठीक है जी। बाकी शटल कॉक में आपके 16 फेदर्स वगैरह होंगे, उसका वजन 5.74 से लेके 5.50 ग्राम तक होगा। आपका जो रैकेट है वो 680 मिलीमीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए लेंथ में और 230 mm से ज़्यादा नहीं होना चाहिए विड्थ में। ये आपके कुछ डायमेंशंस वगैरह हैं जिसका अपने को ध्यान रखना होता है। अब अगली अगला सवाल आता है, ये तो खैर बेसिक बातें हो गई कि बैडमिंटन क्या है, कब शुरू हुआ, आपका ओलंपिक्स वगैरह में कब आया वगैरह वगैरह, ये सारी बातें हम लोगों ने देख ली। अब जो अगला क्वेश्चन आता है कि बैडमिंटन खेला कैसे जाता है, इसके क्या नियम है। कई बार आपने भी सुना होगा कि आपकी साइना नेहवाल ने फलाने फलाने प्लेयर को सीधे सेटों में हरा दिया, टाई ब्रेकर तक मैच गया, इस तरीके के कई आपने चीज़ें सुनी होंगी, मगर इसका मतलब आप में से कई लोगों को शायद नहीं पता होगा कि सीधे सेटों का क्या मतलब है, टाई ब्रेकर बैडमिंटन में कैसे क्या होता है। तो सारी चीज़ों को हम लोग देखेंगे, समझेंगे कि बैडमिंटन कैसे खेला जाता है, क्या नियम कायदे हैं, उसके बारे में बातचीत हम लोग करेंगे। देखते हैं इसे।
तो बैडमिंटन कैसे खेला जाता है, इसके बेसिक नियम कायदों के बारे में अब हम लोग बातचीत करेंगे। For playing badminton, the following process is followed. The toss is conducted before the play starts. The side which wins the toss can choose either to serve or to receive first and at which side of the court to play. तो पहली चीज़ जो होती है बैडमिंटन का गेम में, या बैडमिंटन का गेम शुरू होने के पहले जो पहली चीज़ होती है वो ये है कि जो, जो आपके दो प्लेयर्स हैं या फिर अगर आपकी दो टीम्स हैं फॉर that matter, उनके बीच में टॉस करवाया जाता है। अब वो वाली टीम जो टॉस जीत जाती है वो टॉस जीतने के बाद में ये डिसाइड करती है कि उसको पहले सर्व करना है या फिर उसको रिसीव करना है। सर्व करने का मतलब होता है कि आपने सबसे पहले शटल कॉक जो है आपको बैट से मार के दूसरी तरफ पहुंचानी है या दूसरा जो है सामने वाला वो मार के आपकी तरफ पहुंचाएगा और उसके बाद आप जो है रिस्पॉन्ड करोगे। अगर आपने ये शुरुआत करी है, आपने जो है शटल कॉक मारी और उसके बाद गेम शुरू हुआ तो ये आपका सर्व कहलाता है। और अगर सामने वाले ने उस बॉल आपका जो शटल कॉक है उसको मार के आपके पास में पहुंचाया और अब आप जो है उसको रिस्पॉन्ड कर रहे हो तो फिर ये आप जो है रिसीवर कहलाते हैं। तो अकॉर्डिंगली कि आपका जो भी मन है उसके बेसिस पर जो आपकी विनिंग साइड है वो साइड जिसने आपका ये टॉस जीता है वो डिसाइड करता है कि उसको या तो सर्व करना है या फिर रिसीव करना है। एक चीज और दूसरा ये कि आप कौन से तरफ से खेलना चाहते हो कोर्ट के। ये आपका बैडमिंटन कोर्ट है, ये आपका बीच में नेट लगा है, ये एक हिस्सा है, ये दूसरा हिस्सा है। अब आप सेकंड वाले पोर्शन से खेलना चाहते हो और पहले वाले पार्ट से खेलना चाहते हो, आप कहां से खेलना चाहते हो ये डिसाइड आप कर सकते हो। ठीक है जी, तो ये दो चीजें अपने को देखने को मिलती हैं। अगर एक साइड ने टॉस जीता है तो दो चीजें हैं, एक तो वो कि रिसीव करना चाहते हैं या सर्व करना चाहते हैं, और दूसरा ये कि वो कौन से साइड से खेलना चाहते हैं, कोर्ट के कौन सी तरफ से वो अपना मैच जो है उसमें खड़ा होना चाहते हैं। To start the game the server delivers the service by hitting the shuttle with the racket below the waist in the in the diagonally opposite service court. मतलब यह है कि अब लेट से ये आपका कोर्ट है, ठीक है जी, ये आपका कोर्ट है, ये बीच में नेट लगी हुई है, ये आपका कोर्ट एक तरफ ये वाला हिस्सा है। कोर्ट्स में कुछ, चलिए मैं आपको डायग्राम पे ही दिखाता हूँ, ज्यादा बेटर समझ में आएगा। ये आपका कोर्ट है, ठीक है जी, इस कोर्ट में ये आपकी ये नेट लगी हुई है। नेट के बाद में ये नेट के एक तरफ जो है एक आपका कोर्ट का इलाका है और नेट के एक तरफ जो है ये दूसरा आपका कोर्ट का इलाका है। अब इसमें ये जो लाइन यहाँ पे बनाई जाती है इसको बोला जाता है शॉर्ट सर्विस लाइन, ठीक है जी। इसके पीछे की तरफ का जो ये कोर्ट वगैरह है एंड लाइन के पहले तक का, एक सेंटर लाइन बना के इसके दो हिस्से किए जाते हैं। एक होता है आपका राइट सर्विस कोर्ट और एक होता है आपका लेफ्ट सर्विस कोर्ट। एग्जैक्टली यही चीज आपको नेट के इस तरफ देखने को मिलती है, एक लाइन बनाई जाती है जिसको शॉर्ट सर्विस लाइन बोला जाता है और उसके बाद एंड लाइन तक यहाँ पर एक लाइन और बनाई जाती है, इसको सेंटर लाइन बोलते हैं। इसके एक तरफ का हिस्सा लेफ्ट सर्विस कोर्ट कहलाता है और उसके एक तरफ का हिस्सा जो है वो राइट सर्विस कोर्ट कहलाता है। इस तरीके से जो है ये पूरी की पूरी आपका चीज बनाई जाती है। और इसको हम लोग जरा इस पे देख लेते हैं। ये आपकी नेट लगी हुई है,
ये लाइन और उसके बाद ये पीछे की लाइन, तो उसकी एक तरफ आपका लेफ्ट सर्विस कोर्ट होगा, एक तरफ राइट सर्विस कोर्ट होगा, और यही चीज़ जो है उस तरफ आपको देखने के लिए मिलती है। तो यहाँ पर अब किया ये जाता है कि जब आपका मैच शुरू करना होता है आपको, तो लेट से अगर आप यहाँ से खड़े होकर सर्व कर रहे हैं तो आपको डायगनिक डायगनिकली या डायगनली अपोजिट डायरेक्शन में आप, आपका जो अपोनेंट है वो खड़ा रहेगा, उस तक आपको शटल कॉक मारनी है और उसके बाद में मैच शुरू होगा। अब सपोज कर लीजिए कि आप यहाँ से अगर खड़े होकर सर्विस कर रहे हैं तो डायगनली अपोजिट डायरेक्शन में आप यहाँ से जो है शटल कॉक मारेंगे और आपका जो अपोनेंट होगा वो इस तरफ खड़ा होगा और वो आपका जो है रिसीव करेगा। यही बात उसके लिए लागू होती है, अगर वो यहाँ से सर्व कर रहा है तो डायगनली अपोजिट डायरेक्शन में वो यहाँ से मारेगा और यहाँ से डायगनली अपोजिट डायरेक्शन में मारेगा, जैसे जहाँ से भी आप सर्व करना चाहते हैं। तो ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट बात है कि टॉस करने के बाद में दो तीन चीज़ें हो गई। एक तो आपने ये डिसाइड किया कि आपको सर्व करना है या फिर रिसीव करना है। दूसरी बात ये कि आप कोर्ट के कौन से हिस्से से जो है आ, को, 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 आप कोर्ट का मतलब कौन सा हिस्सा इस्तेमाल करना चाहते हैं, नेट के किस तरफ से आप खेलना चाहते हैं। अब जो भी आपका सर्वर होता है, ये आपका कोर्ट हो गया, ये बीच में आपकी नेट हो गई, ये आपकी एक सेंटर लाइन हो गई और ये उसके दो हिस्से हो गए। ये आपका left centre left service court हो गया, राइट सर्विस कोर्ट हो गया। इस तरीके से आपके ये कोर्ट के हिस्से वगैरह जो है बने हुए हैं। अब अगर आपने ये डिसाइड किया कि आप यहाँ से सर्व करोगे तो फिर आपको डायगनली अपोजिट डायरेक्शन में दूसरी तरफ इस ये जो लाइन है इसके सीध में जो है आपको शटल कॉक मारना पड़ेगी और यहाँ पे खड़ा हुआ प्लेयर उसको रिसीव करेगा। अगर आपने डिसाइड किया कि आप यहाँ से करोगे तो फिर आपको यहाँ से डायगनली अपोजिट डायरेक्शन में जो है शटल कॉक मारनी पड़ेगी और सामने वाला यहाँ पे खड़ा होगा और वो रिसीव करेगा। यही बात उसके लिए है, अगर वो यहाँ पे खड़ा है तो फिर वो डायगनली अपोजिट डायरेक्शन में आपकी तरफ यहाँ पे शटल कॉक मारेगा और अगर वो यहाँ खड़ा हुआ है तो यहाँ से डायगनली अपोजिट डायरेक्शन में यहाँ पे आपका जो है शटल कॉक मारेगा। इस तरीके से जो है गेम की शुरुआत होती है। ठीक है, तो वही बात यहाँ पे लिखी है, to start the game the server deliver the service by hitting the shuttlecock. Game शुरू करने के लिए आपका सर्वर क्या करता है, आपकी सर्विस जो है वो शुरू करता है या डिलीवर करना शुरू करता है कैसे, शटलकॉक को हिट कर कर रैकेट से बिलो द वेस्ट. और एक बात यह है कि आपको ये शॉट कमर से नीचे से लेना है। आपका ये मतलब अगर बैडमिंटन आप अगर लेट से शटलकॉक को यहाँ ऊपर पकड़े हुए हैं और फिर आप यूँ अगर आप मारते हैं तो ये चीज़ नहीं गिनी जाती। आपको जो शटलकॉक है वो नीचे से लेना है, वेस्ट के नीचे से जो है आपको उसका इस्तेमाल करना है और डायगनली अपोजिट डायरेक्शन में आपको वो शटलकॉक जो है उसको मारना है। अब during the service it is considered as a fault. Service के वक्त में अब फॉल्ट कब कब हो सकता है, थोड़ा सा उसके बारे में बात करते हैं। लेट से कि आपने जो है बॉल मारी, सॉरी लेट से आपने जो है शटलकॉक को मारा, आपने लेट से शटलकॉक को मारा और ये शटलकॉक जो है सामने वाले तक डिलीवर ना हो के नेट जो है उसी में जाके टकरा गई और उसी में फंसी की फंसी रह गई, तो ये चीज जो है एक फॉल्ट मानी जाएगी। सर्विस के वक्त की बात कर रहा हूं, गेम शुरू नहीं हुआ है, आप जो है शटलकॉक को मारकर गेम शुरू करने वाले हो, आपने शटलकॉक को लिया, आपने शटलकॉक को मारा और वो जाके पता चला नेट में अटक गई है, तो ये चीज जो है इसको एक फॉल्ट माना जाता है अगर वो जाके नेट में अटक गई। दूसरा, आपने अपनी तरफ से बॉल, आपने अपनी तरफ से जो है शटलकॉक को मार दिया है, मगर वो शटलकॉक अपना आपका जो कोर्ट है उसको क्रॉस करने के बाद में जाके किसी तरीके से नेट में फंस के रह गई है। तीसरा, if the server shuttle is hit by the receiver's partner.
अब अगर लेट से आप डबल्स खेल रहे हैं या मिक्स डबल्स खेल रहे हैं और आपके सर्वर ने जो है शटलकॉक को हिट करके दूसरी तरफ पहुंचाया है, अब दूसरी तरफ का आपका जो रिसीवर है, रिसीवर के जो दोनों प्लेयर्स हैं या फिर एक भी प्लेयर अगर खेल रहा है फॉर दैट मैटर, अगर बॉल उससे अगर आपकी जो शटलकॉक है उससे टकरा गई तो फिर जो है इसको भी एक फॉल्ट माना जाता है। तो ये तीन तरीके के फॉल्ट जो हैं ये आपका सर्विस फॉल्ट माने जाते हैं, यानी कि टॉस हुआ, टॉस होकर डिसाइड हुआ कि कौन जो है मैच शुरू करेगा, जिसने फाइनली अल्टीमेटली मैच शुरू करना है तो मैच ऐसे शुरू करना है कि वो शटलकॉक को आपका रैकेट से मारेगा और मैच शुरू होगा। अब ये सर्विस कहलाती है। जब आपने सर्विस कर ली और आपकी ये जो शटलकॉक है ये जाके नेट में अगर फंसी की फंसी रह गई, सामने वाले तक पहुंची नहीं, तो ये फॉल्ट है। आपने अगर जो है इसको मारा है और ये अगर नेट को पास ओवर कर भी गई मगर जाकर अगर नेट में अटक जाती है उसके बाद किसी तरह से, तो ये फॉल्ट हो जाएगा। और तीसरा अगर आपका तीसरा यह है कि अगर ये जो सर्व्ड शटल है जो आप तक पहुंची है, अगर ये आपके जो सिंगल प्लेयर है उससे या डबल प्लेयर्स में से किसी एक की बॉडी वगैरह से टकरा जाती है, किसी से किसी को हिट करती है अगर, या फिर किसी को टकराती है, तो इसको भी जो है फिर एक फॉल्ट माना जाता है। ये तो आपके सर्विस वगैरह के टाइम पीरियड में जब आप मैच शुरू कर रहे हैं, आपका सेट शुरू कर रहे हैं, तब का फॉल्ट है। इसके अलावा प्ले जब चल रहा है, जब आपका मैच चल रहा है, जब दोनों तरफ से शटलकॉक को मारा जा रहा है, सर्विस वगैरह बन गई है, दोनों पॉइंट स्कोर करने की कोशिश कर रहे हैं, उस वक्त में क्या क्या तरीके होते हैं जिसकी मदद से आपके फॉल्ट हो सकते हैं। तो पहला है the shuttle lands outside the boundaries of the court, यानी कि अब आपका मैच चल रहा है, लेट से मैं और आप खेल रहे हैं, मैंने आपकी तरफ शटल मारी, आपने मेरी तरफ मारी, मैंने आपकी तरफ मारी, आपने मेरी तरफ मारी, अब ये कि सर्विस बन गई है, आप लगा, हम लोग लगातार जो है एक दूसरे को सर्व कर रहे हैं और एक दूसरे के कोर्ट में आपका शटलकॉक गिराने की कोशिश कर रहे हैं। अब लेट से आपने या मैंने जो है अपनी तरफ से शटलकॉक को मारा पॉइंट स्कोर करने के हिसाब से या जिस भी तरीके से, मगर ये जो शटलकॉक है अपना जो कोर्ट की बाउंड्रीज वगैरह बनी हुई है उसके बाहर अगर लैंड कर जाता है, एक अगर शॉट हमने मैंने आपने आप में से किसी ने भी शॉट लिया और वो हमारी तरफ का नेट भी क्रॉस नहीं कर पाया, मैंने शॉट लिया और लेट से मेरे नेट के इसी तरफ गिर गया, आपने शॉट लिया और आपके नेट के उसी तरफ गिर गया, तो जो है ये अपने आप में एक फॉल्ट माना जाता है। तीसरा ये कि शॉट इतना ऊपर उठा दिया कि वो जाके जो है आपका इंडोर स्टेडियम की जो सीलिंग थी या छत थी उससे जाके टकरा गया, या फिर वो किसी प्लेयर की को टच हो गया या उसने किसी प्लेयर की ड्रेस वगैरह को टच कर दिया, तो भी जो है इसको आपका सर्विस के टाइम पीरियड, इसको जो है फिर आपका प्ले के वक्त का फॉल्ट माना जाता है। जब आपका मैच वगैरह जो है बन गया है, अब शटलकॉक वगैरह जो है प्ले में है, खेली जा रही है, उस वक्त ये इसका उस वक्त के टाइम पीरियड का ये शॉट उसका ये फॉल्ट ये माना जाता है। तो इसको याद रखना है, इसको कब ये जो फॉल्ट्स वगैरह है ये सर्विस के फॉल्ट्स हैं, मतलब जब आप मैच शुरू कर रहे हो, जब आप सेट शुरू कर रहे हो, या गेम अगर रोक दिया गया था और उसके बाद में उस गेम को फिर से शुरू किया जा रहा है, और ये तब के फॉल्ट हैं जब आपका मैच चल रहा था, दोनों तरफ से शटलकॉक लगातार मारी जा रही थी और एक दूसरे के साथ में शटलकॉक को प्ले किया जा रहा था, ये तब के फॉल्ट वगैरह हैं। चलें आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बात करेंगे सिंगल्स की कि सिंगल्स के जो मैचेस वगैरह हैं वो कैसे खेले जाते हैं, देखते हैं सर।
तो अब सिंगल्स वगैरह के मैच में देखिए, जब मैच की बिगनिंग होती है, गेम की जब शुरुआत होती है, तो दोनों जो पार्टीज हैं या दोनों जो प्लेयर्स हैं उनका स्कोर जीरो जीरो होता है। When the server score is even, the server serves from the right service court. अब लेट से यहाँ से तो जीरो जीरो से आपका फिर जो है गेम वगैरह शुरू हुआ, उसके बाद में आपका गेम वगैरह आगे बढ़ना शुरू हुआ और दोनों तरफ आपको किसी एक ने जो है आपका सर्व करना शुरू किया, किसी एक ने जो है रिसीव किया, उसके बाद में आपका मैच बनना यहाँ से शुरू हुआ। अब वो बंदा जिस जो आपका सर्व कर रहा है या फिर जिसने गेम की शुरुआत जो है शटल कॉक को मारकर करी थी, वो आपका सर्वर कहलाएगा। जब when the server score is even, the server serves from the right service court. अब जब तक इसका आ, इसका जो स्कोर है वो इवन है, यानी कि दो है, चार है, छह है, आठ है, जब तक इसका स्कोर इवन नंबर में चल रहा है, जिसने शटल कॉक को मारकर आपका गेम शुरू किया था, और उसको फिर अगर आप गेम में लेट से आपका शटल कॉक गिर जाती है, कोई फॉल्ट हो जाता है किसी वजह से, आपको फिर से आप सर आपको जो है उसको बोला गया है कि आपको सर्व करना है, तो जब तक आपका जो सर्वर है उसका स्कोर, जब तक आपके सर्वर का स्कोर इवन है, दो चार छह आठ इस तरीके से है, तब तक वो आपका राइट सर्विस कोर्ट से सर्व करेगा। राइट सर्विस कोर्ट का मतलब क्या है, वो यहां से सर्व करेगा, और जब उसका स्कोर ऑड हो जाएगा तब वो आपका लेफ्ट सर्विस कोर्ट से सर्व करेगा, मतलब तब वो यहां से सर्व करेगा। तो ये आपका राइट सर्विस कोर्ट है आरएससी और ये आपका लेफ्ट सर्विस कोर्ट है एलएससी। लेफ्ट सर्विस कोर्ट से तब सर्व करना है जब आपका स्कोर ऑड है, और राइट सर्विस कोर्ट से तब सर्व करना है जब आपका स्कोर इवन है। याद रखिएगा इस बात को, ये इंपॉर्टेंट है, ये अपने को नियम पता होना चाहिए कि बिगिनिंग में आपका स्कोर जीरो जीरो है, आ, उसके बाद आपका मैच वगैरह शुरू होता है। अल्टीमेटली जब तक आपके सर्वर का स्कोर इवन है और आ, और उसको अगर बोला जाए कि आपने अब सर्व करना है किसी वजह से कि लेट्स से शटल कॉक बाहर गिर गई कोर्ट के, फॉल्ट हो गया, और सर्वर से बोला गया कि अब फिर से जो है सर्विस शुरू करो, तो अगर उसका स्कोर इवन है तो फिर वो आपका राइट सर्विस कोर्ट से सर्व करता है, और अगर उसका स्कोर जो है ऑड है तो फिर वो आपका लेफ्ट सर्विस कोर्ट से हिट करता है। अब सर्वर ने आपकी जो शटल कॉक है उसको मारा, रिसीवर ने उसको रिसीव किया, रिसीवर ने उसको फिर मारा, आपके सर्वर ने फिर उसको मारा, रिसीवर ने फिर मारा, सर्वर ने फिर मारा, एक कहानी चल रही है। दोनों जो है अब इनके बीच में आपका जो बैडमिंटन है वो प्ले हो रहा है, या फिर आपका जो शटल कॉक है वो गेम में है, शटल इसको बोला जाता है shuttlecock is at the play. जब ये जब तक ये प्ले में रहेगा, यानी कि जब तक ये लगातार ये शटल कॉक को मारते रहेंगे तब तक, और कोई भी एक पॉइंट स्कोर नहीं कर रहा है, लगातार ये आपका रिदम सी बनी हुई है, मैं मार रहा हूं, आप मार रहे हैं, मैं मार रहा हूं, आप मार रहे हैं, ये कंटिन्यूएशन में बना हुआ है, तो इस चीज को बोला जाता है रैली। अब अगर लेट से कि मैंने आपकी तरफ में शटल कॉक गिरा दी तो ये बोला जाएगा कि मैंने ये रैली जीत ली है। अगर मैंने आपके कोर्ट में शटल कॉक गिरा दी तो मुझे एक पॉइंट मिल जाएगा और ये बोला जाएगा कि मैंने ये रैली जीत ली है। इसी तरह से अगर आपने मेरे कोर्ट में ये शटल कॉक गिरा दी तो फिर ये बोला जाएगा कि आपने ये रैली जीत ली है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। रैली का मतलब क्या, लगातार ये इंटरप्ले हो रहा है। मैंने आपकी तरफ में शटल कॉक मारा, आपने मेरी तरफ में मारा, फिर मैंने आपकी तरफ मारा, आपने फिर मेरी तरफ मारा, अब ये गेम बन गया। ना आप शटल कॉक मेरी तरफ गिरा पा रहे हो कोर्ट में, ना मैं आपकी तरफ गिरा पा रहा हूं, मगर ये गेम लगातार चल रहा है। तो इसको बोला जाता है कि शटल कॉक जो है अभी प्ले में है। इसके लिए जो नॉर्मल शब्द इस्तेमाल होता है वो है रैली। तो जब आपकी रैली वगैरह चल रही है, अब इस रैली में जो भी बंदा हम दोनों में से या फिर जो भी आपके दो प्लेयर्स वगैरह खेल रहे हैं उनमें से जो भी शटल कॉक गिरा देता है, जो भी आपका शटल कॉक वगैरह को गिरा देगा, आपके प्रतिद्वंदी की तरफ, उसको एक पॉइंट मिल जाएगा। वो पॉइंट स्कोर करेगा ही करेगा, मगर साथ ही साथ ये भी बोला जाता है कि वो रैली जीत गया है। तो अगर एक सर्वर एक रैली जीत जाता है, यानी कि जिसने गेम शुरू किया था शटलकॉक को मार के, अगर वो रैली जीत जाता है तो फिर वो एक पॉइंट स्कोर करता है और उसके बाद में वो फिर से जो है सर्विस करना शुरू करता है from the alternate service course service court. मतलब ये कि अगर मैंने आपके लेफ्ट से लेफ्ट सर्विस कोर्ट से आपकी सर्विस शुरू करी थी और उसके बाद में अपने बीच में मैच चल रहा था, अब मैंने रैली जीत ली है, अब मैंने आपकी तरफ में जो है पॉइंट गिरा, आपकी तरफ में जो है शटलकॉक गिरा के पॉइंट स्कोर कर लिया है, तो अब ये अब एक तो मुझे पॉइंट मिल गया, दूसरा फिर से मैच को कंटिन्यू करना है तो सर्विस फिर से मेरे पास आएगी। और दूसरी बात यह कि अब मैंने लेफ्ट वाले सर्विस कोर्ट से किया था तो इसके बाद अब मैं राइट सर्विस कोर्ट से जो है शुरू करूंगा। और अगर यही चीज मैंने राइट वाले सर्विस कोर्ट से की होती और उसके बाद मैंने रैली जीती होती तो उसके बाद फिर मैं आपका अल्टरनेटिवली लेफ्ट वाले आपके सर्विस कोर्ट में आ जाता और यहां से जो है आपका स्कोर करना, आपका जो है इसको करना शुरू करता। तो अगर एक सर्वर जो है वो रैली जीत लेता है तो उसको एक पॉइंट मिल जाता है, प्लस वो फिर से सर्व करता है आपका जो अल्टरनेटिव सर्विस कोर्ट होता है वहां से। इसी तरीके से अगर एक रिसीवर एक रैली जीत लेता है तो फिर उसको एक पॉइंट मिल जाता है और वो एक नया, वो नया सर्वर बन जाता है। मतलब मैंने आपकी तरफ में शटलकॉक मार के मैच शुरू किया था, मगर अल्टीमेटली अब हमारे बीच में जब रैली बनी उसके बाद में आपने पॉइंट मेरी तरफ में गिरा दिया, आपको पॉइंट मिल गया है, आपने शटलकॉक मेरी तरफ गिरा के पॉइंट स्कोर कर लिया। अब मैच जब फिर से कंटिन्यू करेगा तो अब आप नए सर्वर हो और मैं अब रिसीवर हो जाऊंगा, अब आप जो है शटलकॉक मेरी तरफ में मारोगे, इंपॉर्टेंट है। तो रिसीवर अगर रैली जीत लेता है तो फिर वो जो है एक पॉइंट स्कोर कर लेता है और वो आपका नया सर्वर बन जाता है। The player needs to serve from the from the appropriate service court, left if their score is odd and right if their score is even. तो ये याद रखना है कि आप जिस सर्विस कोर्ट से सर्व कर रहे हो, आपका ये बैडमिंटन का आपका कोर्ट हो गया, ये नेट हो गई, ये आपकी लाइन हो गई और यहाँ पे आपने दो सर्विस कोर्ट बना रखे हैं। आपका लेफ्ट सर्विस कोर्ट से आप तब सर्व करोगे, ये आपका जो लेफ्ट सर्विस कोर्ट है एल एस सी, यहां से आप तब सर्व करोगे जब आपका स्कोर ऑड है, और आपका right service court R S C यहां से आप तब सर्व करोगे जब आपका स्कोर इवन है। ये इंपॉर्टेंट बात है, याद रखिएगा। राइट से जब आपका स्कोर इवन है और लेफ्ट वाले सर्विस कोर्ट से तब करोगे जब आपका स्कोर ऑड है। चलें आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बातचीत करेंगे डबल्स के बारे में कि डबल्स में किस तरीके से जो है मैच वगैरह कंटिन्यू किया जाता है। तो अब बात करते हैं डबल्स के बारे में या उनके जो रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं उसके बारे में। पहली चीज तो ये कि डबल्स में हर एक साइड को सिर्फ एक ही सर्विस आपकी मिलती है, एंड दूसरी बात ये कि जो सर्विस है वो कंसेक्यूटिवली एक से दूसरे प्लेयर तक पास होती रहती है, ठीक है जी। यानी कि आपकी टीम की अगर एक सर्विस आई है तो आपका एक प्लेयर लेगा और उसके बाद में फिर आपकी जब दूसरी सर्विस आएगी तो वो दूसरा प्लेयर लेगा, पहला वाला प्लेयर नहीं लेगा। इसमें थोड़ी सी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, उसके बारे में आगे बात करेंगे। आ, मगर इस तरीके से आपकी जो सर्विस वगैरह है कंसेक्यूटिवली हर एक प्लेयर को पास होती चली जाती है। जब गेम की शुरुआत होती है, यानी कि जब स्कोर जीरो जीरो है या फिर जब आपका जो स्कोर है वो इवन है, तब आपका जो सर्वर है वो राइट वाले सर्विस कोर्ट से सर्व करता है, और जब आपका स्कोर ऑड है तब आपका जो सर्वर है वो लेफ्ट वाले सर्विस कोर्ट से सर्व करता है। अच्छा, अब यहाँ पे जो मैंने बोला था कि आपका सर्विस जो है वो कंसेक्यूटिवली पास होती रहती है दोनों प्लेयर्स के बीच में, उसमें थोड़ा सा पेंच है, थोड़ा सा उसमें यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग बात निकल कर आती है, वो देखिएगा। If the serving side wins a rally, the serving side scores a point and the same server serves again from the alternative service court. मतलब ये कि अगर आपका सर्विंग साइड, लेट से मेरी टीम जो है वो सर्व कर रही है और आपकी टीम जो है रिसीव कर रही है। अब मैंने आपकी तरफ में शटल कॉक मारा था, उसके बाद में फिर हमारे बीच में गेम शुरू हो गया। अब अगर लेट से मेरी टीम ने आपकी तरफ में अगर शटल कॉक गिरा दिया, यानी कि एक तो मैंने पॉइंट स्कोर कर लिया है और अब गेम फिर से शुरू होगा तो सर्विस फिर से मेरी टीम करेगी। अब यहाँ पर मेरी टीम में जिस बंदे ने सर्व किया था, यानी कि अगर मैंने सर्व किया था तो मैं ही जो है फिर से सर्व करूंगा, मगर अपने कोर्ट से ना सर्व कर कर जिस कोर्ट, जो जिस कोर्ट से मैंने सर्व किया था उससे ना कर कर अल्टरनेटिव कोर्ट से करूंगा। मतलब ये कि अगर मैंने यहाँ पे इस वाले कोर्ट से सर्व किया था और फिर से रैली जीत ली है तो अब सर्व तो मुझे ही करना है, मगर मैं इस तरफ आ जाऊंगा दूसरे वाले कोर्ट और यहां से सर्व करूंगा। और अगर लेट से मैं इस वाले कोर्ट से सर्व कर रहा था और अल्टीमेटली मैंने सर्विस जो है आपकी जीत ली है, आपका जो रैली वगैरह जीत ली है, पॉइंट स्कोर कर लिया, तब भी मैं ही सर्व करूंगा, मगर अब यहां से ना करके मैं यहां से सर्व करूंगा। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखिएगा कि जब भी कोई सर्विंग साइड जो है वो रैली जीत लेता है, जिन्होंने आपका मैच शुरू किया था शटलकॉक को मार के, तो, तो अगर कोई रैली उन लोगों ने जीत ली है तो एक तो उन्होंने पॉइंट स्कोर कर लिया है, दूसरा ये कि अब उनकी टीम का वही सर्वर सर्व करेगा जिसने सर्विस शुरू करी थी, मगर अल्टरनेटिव सर्विस कोर्ट से करेगा। If the receiving side wins a rally, the serving side the receiving side scores a point, the receiving side become the new serving side. तो अगर becomes the new serving side, यानी कि अगर आपका जो रिसीविंग साइड है, जिन्होंने आपका, जिनकी तरफ शटल कॉक को मार के मैच शुरू किया गया था, उन्होंने अगर पॉइंट स्कोर कर लिया है, लेट से मैंने आपकी तरफ शटल कॉक मारा था और फिर मैच शुरू हुआ, रैली वगैरह हुई और आपने मेरी तरफ जो है कोर्ट में शटल कॉक गिरा दिया और आपने पॉइंट स्कोर कर लिया, ऐसी परिस्थिति में आप जो है आपको एक पॉइंट मिल जाएगा और अब जो है आप नए सर्विंग साइड बन जाएंगे। अब जब मैच फिर से शुरू होगा <clears throat> तो इसके बाद में आप जो शटल कॉक है वो आप सर्व करेंगे, मैं सर्व नहीं करूंगा, या आपकी टीम सर्व करेगी, मेरी टीम सर्व नहीं करेगी। Player do not change their respective service courts until they win a point when their side is serving. अब जो भी प्लेयर आपके जो भी सर्विस कोर्ट में कोर्ट से सर्व वगैरह कर रहे हैं वो उसको चेंज नहीं कर सकते जब तक आपकी टीम जो है पॉइंट स्कोर नहीं कर लेती है। ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है, तो अपनी मन मर्जी से आप अपना जो है कोर्ट चेंज नहीं कर सकते। कोर्ट चेंज करोगे या नहीं करोगे वो डिपेंड करेगा इस बात के ऊपर कि आपने पॉइंट स्कोर किया है कि नहीं किया। अब बात करते हैं स्कोरिंग सिस्टम के बारे में। तो आपका जो मैच होता है ये होता है best of three games of 21 points each. मतलब ये कि आपके तीन गेम्स होते हैं मैच में, हर एक मैच जो है, हर एक जो गेम है वो 21 पॉइंट का होता है और इसमें से जो भी आपके दो गेम्स जीत जाता है वो आपका विनर बन जाता है। मिनिमम मिनिमम जो दो गेम जीत जाता है वो आपका विनर बन जाता है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। एक मैच में तीन गेम होते हैं, हर एक गेम इक्कीस इक्कीस पॉइंट का होता है और इसमें से फिर जो बेस्ट होता है, बेस्ट ऑफ थ्री गेम्स के बेसिस पर जो है आप मैच जीतते हो। मतलब ये कि जिसने इसमें से मिनिमम दो मैचेस जीत लिए, दो सेट्स जीत लिए, वो जो है आपका आ, आपके जो मैच है उसका विजेता बन जाता है। Every time there is a serve there is a point scored. The side winning a rally adds a point to its score.
At a score of 20 all, the side which gains 2 point leads the first uh, uh, 2 points lead first wins the game. If the score reaches 29 all, the score the side scoring the 30th point wins the game. The side winning a game serve the first in the next game. अब ये सारे के सारे पॉइंट्स जो मैंने पढ़े इनको मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। पहली चीज़ तो है कि बैडमिंटन के एक गेम में तीन मैचेस या ती, तीन सेट्स होते हैं। हर एक सेट जो है इक्कीस इक्कीस पॉइंट का होता है। एक बात, Every time there is a serve serve there is a point scored, यानी कि जब भी आपका कोई टीम सर्व करती है तो उसको एक पॉइंट जो है सर्व करने के लिए मिल जाता है। यानी कि मैंने आपकी तरफ सर्व किया है तो उसका एक पॉइंट जो है मुझे मिलेगा। अगर आपने जो है सर्व किया है मेरी तरफ तो उसका पॉइंट आपको एक मिलेगा। The side winning a rally adds a point to its score. अब जो भी रैली वगैरह बनी है दोनों आपके जो पक्षों के बीच में, तो जो भी साइड इस रैली को जीतता है उसको एक पॉइंट मिल जाएगा और वो जो है उसके स्कोर में ऐड होता चला जाता है। ऐसे करते करते अगर मैच आपका चला और 20 ऑल पर जो है आपका स्कोर आके रुक गया, पे रुक गया, यानी कि दोनों टीम जो है या फिर दोनों जो प्लेयर्स हैं उनके 20 20 पॉइंट्स आपके स्कोर हो गए, तो वो वाला प्लेयर जो 20 के बाद में अब दो पॉइंट्स की लीड ले लेगा, यानी कि 22-20 का अगर स्कोर किसने कर दिया तो फिर जो है वो विजेता डिक्लेयर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। At a score of 20 all the side who gains 2 point lead wins the game, यानी कि अगर 20-20 का स्कोर बन गया है तो उसके बाद में जिस बंदे को भी दो पॉइंट की लीड मिल जाएगी वो विजेता बन जाएगा। कहने का सेंस ये बनता है कि आपने स्कोर जो है 20-20 कर दिया, अब ये वाला बंदा अगर 21 करके 21-20 कर देगा तो आप विजेता डिक्लेयर नहीं हो जाओगे, तब आपको दो पॉइंट की लीड लेना पड़ेगी। वो 22-20 के स्कोर पर जो है विजेता डिक्लेयर हो गए, नहीं तो नहीं हो गए। इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा इस बात को। आप और मैं मैच खेल रहे हैं, लेट से आपका स्कोर 19 है, 18 है, 17 है और मेरा 20 है। अब मैंने एक पॉइंट स्कोर किया 21वां और तो फिर मैं आपका जो है सेट जीत जाऊंगा। मगर लेट से आपका स्कोर भी 20 हो गया, अब दोनों का स्कोर 20-20 है और अब मैंने 21वां पॉइंट स्कोर कर दिया तो मैं विजेता नहीं कहलाऊंगा, अब मुझे दो पॉइंट की लीड लेना पड़ेगी। लेट से कि अब आप मैंने 20 से 21वां स्कोर कर दिया तो मैच अभी भी कंटिन्यू करेगा, और आपने 21 कर दिया तो फिर अब मुझे 21-23 करना पड़ेगा, दो पॉइंट की लीड लेना पड़ेगी। 23-23 अगर स्कोर हो गया, 21 के पार निकल गया तो फिर 25 करना पड़ेगा। कुल मिला के 20-20 के स्कोर पर अगर आ गए, 20 से कम अगर किसी बंदे का स्कोर है और तब आपने वो पॉइंट स्कोर कर लिया 21 पर तो आप जीत जाओगे। मगर अगर आपका 20-20 का स्कोर बन गया तब 21वां पॉइंट स्कोर करने पर आप नहीं जीतोगे। उस कंडीशन में ये होगा कि फिर ये मैच खींचेगा और दो पॉइंट जो भी लीड ले लेगा, जैसे ही आपकी 23-20 हो गई, 21-23 हो गए, 23-25 हो गए, जैसे भी किसी एक प्लेयर को दो पॉइंट की लीड मिलेगी वैसे ही जो है वो विजेता डिक्लेयर हो जाएगा। इसको याद रखना है। एंड वो जो है वो इस गेम का विजेता डिक्लेयर हो जाएगा। अच्छा, इसी तरीके से लेट्स से बात करते हैं कि ये मैच खत्म ही नहीं हो रहा और होते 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 वो उनतीस पॉइंट पे पहुंच गया, मतलब दोनों जो है तगड़े खिलाड़ी हैं, लगे हुए हैं और उनतीस उनतीस पर पहुंच गए हैं। ऐसी कंडीशन में फिर जो भी बंदा तीसवां पॉइंट स्कोर करेगा वो विजेता डिक्लेयर हो जाएगा। अब ये थोड़ा सा पेचीदा हो सकता है मगर ये नियम है। नियम क्या है, इक्कीस पॉइंट का एक गेम होता है। इक्कीस पॉइंट के गेम में लेट से कि एक खिलाड़ी जो है उसने 18 स्कोर कर लिए हैं, एक खिलाड़ी ने जो है 20 स्कोर कर लिए हैं। अब अगर वो 21वां पॉइंट ले लेता है यानी कि 18-21 हो जाता है तब तो इसको विजेता मान लिया जाएगा। मगर सपोज कर लीजिए कि ये 18-20 वाले खेल की कहानी अब इस तरह से पलटी की ये आपका 20-20 पर आके रुक गया, सामने वाले ने अच्छी फाइट मारी और 20-20 पे आके आपका स्कोर रुक गया। अब अगर ये बंदा 21वां पॉइंट स्कोर कर लेगा तो भी इसको आप विजेता नहीं बोलोगे, अब इसको दो पॉइंट की लीड लेना पड़ेगी। 20-20 का स्कोर होने के बाद में अब दो पॉइंट की लीड लेना पड़ेगी, यानी कि अगर ये 22 कर लेता है, 22-20 पे ये विजेता डिक्लेयर हो जाएगा। सपोज कर लीजिए कि इसने 21 कर लिया, इस भी इसने 22 कर लिया और इसने 21 कर लिया, तब भी ये विजेता डिक्लेयर नहीं होगा, तब फिर इसको तेईस करना पड़ेगा। कुल मिलाकर आप दो पॉइंट की लीड जो जब तक आपको जब तक आपको नहीं मिलेगी तब तक आप में से कोई भी विजेता नहीं डिक्लेयर करवाएगा कराया जाएगा। अब ये प्रक्रिया भी चलती रही, दोनों तगड़ी फाइट मार रहे हैं, करते करते मैच आपका उनतीस उनतीस पर आ गया, अट्ठाईस उनतीस पर था और लेट से एक और पॉइंट किसी ने स्कोर किया वो उनतीस उनतीस हो गया। ऐसी परिस्थिति में अब अगर जिसने भी आपका अगला पॉइंट स्कोर करके तीसवा पॉइंट स्कोर कर लिया फिर उसको विजेता मान लिया जाता है, ठीक है जी। एंड ये जो अब बंदा है इसने इस गेम को जीत लिया है, इसने ये सेट जो है वो जीत लिया है। तो जैसे ही किसी बंदे ने जो है पहला सेट या पहला गेम जीत लिया है तो वो जो साइड आपका पहला सेट जीतती है वो दूसरे सेट में आपका सर्व करती है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला, when the leading score reaches 11 point players have a 60 seconds interval. अब जब स्कोर आपका 11 पॉइंट पे पहुंचता है, जब लीडिंग स्कोर आपका 11 पॉइंट होता है, तब आपके प्लेयर्स को 60 सेकंड का एक इंटरवल मिलता है। At interval of, uh, an interval of 2 minute is allotted between each game. इसका मतलब अब ये जो आपके एक गेम आपका खत्म होता है उसके बाद में दूसरा गेम शुरू होने के पहले आपको दो मिनट का इंटरवल दिया जाता है। इसके अलावा in the third party game player changes ends when the leading score reaches 11 points. इसके in the third game player changes end when the when the leading score reaches 11 point. मतलब ये कि जब तीसरा सेट आपका चल रहा होता है उसमें जैसे ही स्कोर किसी का भी 11 पॉइंट होता है तो आप अपना एंड जो है वो चेंज कर लेते हैं। लेट्स से अगर हमारे बीच में नेट लगी है, मैं इस तरफ से खेल रहा हूं, आप उस तरफ से खेल रहे हो, तीसरा सेट चल रहा है, तो जैसे ही 11 पॉइंट स्कोर होंगे तो फिर आप इधर से आके खेलोगे और मैं उस तरफ जाऊंगा और वहां से खेलूंगा और उसके बाद में जो है अपना गेम वगैरह कंटिन्यू करेगा। चलें आगे बढ़ते हैं, आप थोड़ा सा फंडामेंटल स्किल्स वगैरह जो होती हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो फंडामेंटल स्किल्स जो होती हैं बैडमिंटन में उसमें जो बेसिक स्ट्रोक्स वगैरह हैं थोड़ा सा उसके बारे में बात करते हैं। A wide range of strokes are used in badminton, the services are. अब स्ट्रोक्स वगैरह जो इस्तेमाल किए जाते हैं बैडमिंटन में वो तो खैर काफ़ी सारे होते हैं, अलग अलग तरीके के जो है स्ट्रोक्स वगैरह का इस्तेमाल अलग अलग तरीके के रिक्वायरमेंट के अनुसार किया जाता है। जैसे सर्विस वगैरह आपको करनी है तो सर्विस करने के लिए कई सारे आपके स्ट्रोक्स वगैरह होते हैं। एक होता है हाई सर्व, दूसरा होता है बैक हैंड लो सर्व, तीसरा होता है black back hand flick serve, चौथा होता है four hand low serve and फिर होता है आपका फोर हैंड फ्लिक सर्व। इस तरीके के जो ये अब अपने को इनके पूरा कैसे क्या होता है उतना अपने को नहीं जाना डिटेल में क्योंकि एनसीईआरटी में इतना मेंशन नहीं है, वो एकदम फिर प्रोफेशनल स्पोर्ट्स वगैरह के लिए हो जाता है। मगर हाँ ये कुछ आपके आप तरीके होते हैं, कुछ आपकी टेक्निक्स वगैरह होती हैं जिसकी मदद से किया जाता है। अब यहाँ पर आपको स्टैंड दिखाया गया है बैक हैंड लो सर्व का और फ्लिक सर्व करने का, कि आप एकदम से फ्लिक जो करते हैं बैक हैंड से वो किस तरह से किया जाता है। इसमें होता यह है कि आप मैं इसकी फोटोग्राफ आपको दिखाता हूं। आप जो, आपका जो प्लेयर है वो इस तरीके से ग्रिप बनाकर नीचे से आपके रैकेट को पकड़ता है, अंगूठा जो है ऊपर की तरफ में इस तरह से रखता है और आपका इसके बाद में यहां से इसको अगर फ्लिक करते हुए हिट करेगा तो ये जो है आपके बैक हैंड के स्ट्रोक्स वगैरह कहलाते हैं। अब यही चीज आप बदल दो, आप आगे से ऐसे ना पकड़ के, आप ऐसे ना पकड़ के ऐसे पकड़ लो, पकड़ लो उसे, तो उसके बाद में आप स्कोर करो और उसके बाद में आप ऐसे हिट करो, ऐसे हिट ना करने की जगह ऐसे हिट करो तो वो आपका फोर हैंड का जो है स्ट्रोक्स वगैरह बन जाएंगे। मगर ये सारे के सारे कुछ स्ट्रोक्स वगैरह हैं जिसका जिनका इस्तेमाल सर्विस वगैरह के लिए किया जाता है। इसी तरीके से आपके जो नेट स्ट्रोक्स वगैरह होते हैं या फोर हैंड के आपके जो स्ट्रोक्स वगैरह होते हैं या फोर कोर्ट के जो आपके स्ट्रोक्स वगैरह होते हैं जो इस तरह से खेले जाते हैं, इस तरह से आप फ्लिक करते हो उन्हें मारते हो, जिसमें आप ऐसे स्कोर नहीं कर रहे हो, जिसमें आपको ऐसे हाथ का इस्तेमाल करना है। उसमें कौन कौन से आ जाते हैं? पहला है आपका back hand net shot, forehand net shot, back hand net net lift, उसके बाद में आपका forehand net lift, back hand net kill और उसके बाद में फोर हैंड नेट किल। ये जो है कुछ आपके स्ट्रोक्स वगैरह हैं जिनका इस्तेमाल वगैरह किया जाता है। मिड कोर्ट की बात की जाए, जो बीच के कोर्ट से आपके स्ट्रोक्स वगैरह खेले जाते हैं उनके नाम क्या है? ब्लॉक हो गया, बैक हैंड ड्राइव हो गया, फोर हैंड ड्राइव हो गया। ये नाम अपने को ध्यान में रखने हैं। देन रियर कोर्ट की बात कर ली जाए तो हम पीछे के स्ट्रो के कोर्ट से अगर आप जो स्ट्रोक्स वगैरह ले रहे हैं, फोर हैंड आपका clear, forehand smash, forehand drop shot, back hand clear, back hand smash, back hand drop shot, ये नाम वगैरह ध्यान रखना है, ये पूछे जा सकते हैं, तो ये अपने को ध्यान रखना जरूरी है। अगली चीज आती है high serve. High serve travels to the rear of the opponent service court dropping vertically, यानी कि अगर आपने एक ऐसा शॉट लिया है जिसमें शटलकॉक जो है ऊपर की तरफ उठी, अच्छी खासी हाइट तक गई और उसके बाद में ऑलमोस्ट वर्टिकली आपका जो अपोनेंट है उसके कोर्ट के पिछले हिस्से में वो गिर रही है, तो इस चीज को बोला जाता है हाई सर्व। ये जनरली सिंगल्स के द्वारा इस्तेमाल की जाती है आपके रैली की शुरुआत में, यानी कि आपका जब सिंगल्स का मैच चल रहा है, एक एक वन टू वन प्लेयर है, तो उसमें आपका रैली की शुरुआत करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। एंड जनरली एक न्यूट्रल या फिर एक डिफेंसिव पोजीशन जो है वहां से इसको मारा जाता है। High serve is used in women single and sometimes in men single. Generally high serve का इस्तेमाल महिलाएं करती हैं, वुमेन सिंगल में इसका इस्तेमाल काफी आपको देखने को मिलता है और मेन सिंगल्स में भी जो है इसका इस्तेमाल आपको कभी-कभी देखने के लिए मिलता है। A sideway stand, stance is used with the racket held in the forehand grip. अब आपका जो साइडवे स्टैंस है उसका इस्तेमाल किया जाता है एंड दूसरी बात यह रैकेट को हमेशा फोरहैंड ग्रिप के साथ में पकड़ा जाता है, बैकहैंड की ग्रिप के साथ में आप वर्टिकल आपका जो हाई सर्व है उसको नहीं मार पाते या नहीं मार सकते। The racket and the shuttle are held in elevated position with the weight on the rear leg, और आपका पैर, आपका जो सारा का सारा वजन है वो पिछले वाले लेग पर करने के बाद में जो है आप इस स्ट्रोक को लेते हैं, इस शॉट को मारते हैं। Weight is continuously transfer forward towards the front foot and the shuttle is dropped from the to the side और और इन द फ्रंट. अब जब ये शॉट आप ले रहे होते हो तो आपका सारा का सारा वजन वगैरह जो है वो ग्रेजुअली आगे की तरफ में जो है आपकी बॉडी के ट्रांसफर होता है, क्योंकि आपने अल्टीमेटली उसको कुछ इस तरीके से वो शॉट लेना है तो या फिर उसके वो शॉट को जब आप लेते हैं तो उसमें आपका जो पीछे का पैर है वजन वहां से आगे के पैर की तरफ में और आपका कंसेक्यूटिवली आगे की तरफ में जो है शिफ्ट होता चला जाता है। The racket is lowered with bent wrist and swung forward by the by accelerating the racket head to hit the shuttle in front and side of the body. The racket is carried through the high and the long and the follow through. तो कुल मिला के यहाँ पे रैकेट जो है उसको आपको नीचे की तरफ में रखना है, बेंट रिस्ट के साथ में मारना है और एकदम आगे की तरफ में एक्सेलरेशन के साथ में उसको स्वंग उसको जो है घुमा के आपको आगे की तरफ में लाना है हिट करते वक्त में, जिससे कि हाइट वगैरह जो है वो ठीक मिल जाए वर्टिकल हिट वगैरह के लिए, उसको एक सर्टेन हाइट तक जो है आप उठा सकें और एक सर्टेन डिस्टेंस ट्रैवल करवा सकें जिस जिसके बाद में वो आपका अपोनेंट है उसके कोर्ट के पिछले वाले हिस्से वगैरह में वो गिरे। चले आगे बढ़ते हैं। तो अब बात करते हैं बैक हैंड लो सर्व की। बैक हैंड का जो लो सर्व है इसका इस्तेमाल जनरली आपको डबल्स में देखने के लिए मिलता है और मेंस के सिंगल्स में देखने के लिए मिलता है। इसका यूज भी हम लोग जनरली रैली वगैरह को जो है स्टार्ट करने के लिए करते हैं, मगर या तो किसी न्यूट्रल पोजीशन से इसको पे अगर आप खड़े होकर अपनी रैली शुरू कर रहे हैं या फिर किसी डिफेंसिव पोजीशन पर अगर आप खड़े होकर अपनी रैली शुरू कर रहे हैं तो बैक हैंड लो सर्व का इस्तेमाल किया जाता है। अब ये जो बैक हैंड लो सर्व है इसकी खासियत ये होती है कि इसमें शटल जो है वो जस्ट आपका नेट के ऊपर से निकल कर जाती है और आपका जो अपोनेंट का सर्विस कोर्ट है उसके फ्रंट में जो है गिरती है। अब यहां पर एडवांटेज ये आ जाता है कि सामने वाला या तो उसको रोक नहीं पाएगा और अल्टीमेटली आप पॉइंट स्कोर कर लोगे। दूसरी चीज जो होती है वो ये है कि अगर सामने वाला दौड़ के रश करके आ भी गया और उसने आपका जो शटल कॉक है उसको फिर से अगर उसने अपने तरफ के कोर्ट में मारा भी तो भी वो कोई अटैकिंग शॉट नहीं ले पाएगा, तो भी उसके पास में कोई जो है इस तरीके की उसकी अटैक वो मतलब कुल मिलाकर उसको अटैकिंग पोजीशन में आके वो अपने खिलाफ पॉइंट स्कोर करने की परिस्थिति में नहीं आ पाएगा। वो अगर आपने बैक हैंड लो सर्व मारा है तो या तो आपको पॉइंट स्कोर मिल जाएगा या फिर अगर नहीं मिला तो और सामने वाले ने अगर वापस खेल दिया आपकी शटल कॉक को तो भी वो अटैकिंग शॉट नहीं खेल सकता अपने ऊपर। तो ये जो बैक हैंड लो सर्व है कहीं ना कहीं ये आपके अपोनेंट की जो अपॉर्चुनिटी होती है अटैक करने की उसको रिस्ट्रिक्ट कर देता है and it create attacking opportunities for the serving side. अब सामने वाला जब जिस बीच में आपका ये शॉट खेलकर अपनी तरफ पहुंचा रहा है तब तक आप अपने पोजीशन या पोस्चर चेंज कर सकते हो एंड उसके बाद में आपके लिए अटैकिंग अपॉर्चुनिटी और फिर आप जल्दी से जो है बॉल को, क्योंकि वो आगे आ चुका था तो पीछे की तरफ में उसके कोर्ट के मार के आप जो है पॉइंट वगैरह स्कोर कर सकते हो। इस तरीके की चीजें वगैरह जो है हो सकती हैं। The server stands with the racket foot forward close to the tee on the court. अब जो कोर्ट के ऊपर आपका टी बना हुआ है इस तरीके से, जैसे ये आपका नेट है, नेट के इस तरफ में ये लाइन है और यहाँ पर ये आपके दोनों कोर्ट्स को डिवाइड करता हुआ ये जो लाइन बनी हो, तो यहाँ पर ये जो टी बना हुआ है आप यहाँ कहीं पर खड़े होते हैं अपने फुट्स को फॉरवर्ड की तरफ में रखकर एंड टी के पास में, और यहाँ से फिर जो है यहाँ कहीं से इसके आगे पीछे थोड़ा सा आप स्कोर वगैरह आप जो है इस पर्टिकुलर शॉट को लेते हैं। चले अब जो मेन डिफरेंस आपको यहाँ पर देखिए देखने को मिलता है, जो अलग अलग शॉट्स वगैरह की अपन बात कर रहे हैं, फोर हैंड से मार दो, बैक हैंड से मार दो, ये सारी की सारी चीजें, इसमें एक बेसिक बात या जो मेन डिफरेंस आ जाता है वो आ जाता है आपका शटल कॉक की ट्रेजेक्ट्री में कि शटल कॉक जो है वो बेसिकली कौन सी ट्रेजेक्ट्री जो है फॉलो करने वाली है। यहां से अब आपने जो है एकदम सबसे ऊपर की ऊपर की हाइट तक या वर्टिकली बहुत ऊंचाई तक आप गए और उसके बाद नीचे की तरफ में आ रहे हो तो ये हाई सर्व कहलाता है। आपने बैक हैंड से उसको मार दिया, एक सर्टेन हाइट तक वो गई और उसके बाद में वो नीचे की तरफ में गिर रही है तो वो आपका फ्लिक सर्विस हो जाती है। और एकदम ही नीचे से मारा है कि वो जस्ट आपका जो नेट है उसके ऊपर से होती हुई जा रही है तो फिर वो जो है आपका लो सर्व कहलाता है। तो ये जो सर्विसेज वगैरह आप ले रहे हैं अल्टीमेटली इनमें जो बेसिक डिफरेंस आ जाता है वो है आपकी ट्रेजेक्ट्री का। दूसरी बात ये कि जो पैराबोलिक पाथ आप फॉलो करते हैं उसकी कितनी हाइट वगैरह होती है। The trajectory is a parabolic path followed by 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 shuttle when hit in the certain angle. एक सर्टेन एंगल पर अगर आपने हिट किया है शटल को तो कितने एंगल पर जो है आपने हिट किया था और अकॉर्डिंगली वो कितना किस तरीके की पैराबोलिक ट्रेजेक्ट्री लेकर कितनी हाइट तक जा रही है उसके ऊपर ही जो है डिपेंड करता है मोर और लेस। इसके अलावा और ज़्यादा कोई फर्क जो है इन शॉट्स वगैरह में नहीं आ जाता है। चलें आगे बढ़ते हैं। ये कुछ फोटोग्राफ्स वगैरह हैं एनसीईआरटी से मैंने आपके लिए लगाई हैं, देख लीजिए। ये बैक हैंड ग्रिप है, पीछे की आप इस तरह से पकड़ के अपने अंगूठे की मदद से जो है इस तरह से अगर रखते हैं तो ये आपका बैक हैंड ग्रिप है और इसको यूं पकड़ के यूं ही मारा जाता है, इसको यूं पकड़ के यूं मारा जाता है तो आपको बैक हैंड हो जाता है और ये अगर ऐसे मारते हैं तो ये आपका फोर हैंड हो जाता है। देख लें सर, स्टांस बताया गया है, प्रिपरेशन बताया गया और उसके बाद में जब आप एग्जीक्यूशन करते हैं बैक हैंड का तो वो बताया गया है कि किस तरीके से जो है आपने पकड़ के यूं जो है आपका शॉट लिया था, यूं इस तरफ से आपका जब ये वाला हिस्सा जो है कलाई का ये वाला हिस्सा अगर आगे की तरफ है और उसके बाद आपने शॉट लिया है तो बैक हैंड और कलाई का ये वाला हिस्सा अगर आगे की तरफ है और उसके बाद आपने शॉट लिया तो फिर वो फोर हैंड का शॉट कहलाता है। अब उसका स्टांस, प्रिपरेशन और उसके बाद में एग्जीक्यूशन वगैरह बताया गया। चलें आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर अपना जो बैडमिंटन है वो टॉपिक खत्म होता है। अब हम लोग जिम्नास्टिक्स के बारे में बातचीत करेंगे। चलें देखते हैं सर। तो अब हम लोग बातचीत करते हैं जिम्नास्टिक्स के बारे में। सबसे पहले हम लोग इसकी हिस्ट्री देखेंगे कि जिम्नास्टिक का जो इतिहास है वो क्या है। देखिए बात यह है, अगर आप शुरुआत में जाएं कि जिम्नास्टिक्स की शुरुआत कहाँ से हुई है तो इसके बारे में एकदम आपका सटीक तौर पे कुछ भी कहना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, मगर जो ह्यूमन हिस्ट्री के रिटर्न रिकॉर्ड्स आपको देखने को मिलते हैं उससे अपने को ये पता चलता है कि एंशिएंट ग्रीस में लगभग ढाई हज़ार साल पहले जो है जिम्नास्टिक्स की शुरुआत हुई थी। इसकी इस्तेमाल जनरली की जाती थी लोगों को ट्रेन करने के लिए ताकि उनसे जो स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज़ वगैरह हैं वो सब करवाई जा सकें। अगर आप ग्रीक सिटी की बात कर लें, ग्रीस में एथेंस की बात कर लें, खासतौर पे ग्रीक सिटी ऑफ एथेंस की बात कर लें, तो वहां पर जिम्नास्टिक्स के अपने टूर्नामेंट्स वगैरह करवाए जाते थे और इसमें आपका कई सारी एक्टिविटीज होती थी। टम्बलिंग हो गई, रोप क्लाइंबिंग हो गई और इसके अलावा आपकी जो इसी तरीके की सिमिलर दूसरी एक्टिविटीज वगैरह होती थी, ये सब कुछ आपको जिम्नास्टिक्स वगैरह में करवाया जाता था। अब एंशिएंट ग्रीस के जो आपके कई सारे दार्शनिक रहे हैं, कई सारे आपके जो फिलोसफर्स वगैरह रहे हैं, इनमें खास तौर पे नाम आता है प्लेटो का, होमर का, एरिस्टोटल का। ये लोग जो है स्ट्रांगली एडवोकेट करते थे जिम्नास्टिक्स वगैरह को, जिम्नास्टिक्स वगैरह जो है उसको कि आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए। ये लोग उसके काफ़ी ज़्यादा सपोर्टर वगैरह थे, या फिर उन्होंने अपने जो भी काम वगैरह हैं, जो भी वर्क्स वगैरह अपने लिखे हैं, उसमें लिखी है इस बात को, अपने वर्क्स में इस बात का बाकायदा डिस्क्रिप्शन किया है कि जिम्नास्टिक्स वगैरह इंसान को करना चाहिए। इसको इतना ज़्यादा स्ट्रांगली एडवोकेट करने के पीछे इनकी जो वजह थी वो था कि जिम्नास्टिक्स में स्ट्रेंथनिंग क्वालिटीज़ होती हैं, वो आपके शरीर को मजबूत बनाती हैं, वो आपके शरीर को सख्त करती हैं।
फिट रखती हैं, इसलिए इसकी आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए। खैर ये तो एंशिएंट बात हो गई। अगर हम लोग मॉडर्न टाइम्स की बात करें तो जिम्नास्टिक्स वगैरह को कंट्रोल करने के लिए गवर्निंग बॉडी बनाई गई थी जिसका नाम था फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल जिम्नास्टिक्स। इसको कई बार हम लोग शॉर्ट में फिग भी बोलते हैं। लायक नाम की एक जगह है, 1881 में वहां पर इसकी स्थापना वगैरह जो है की गई थी। अब इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से बोला जाए तो इंडिया में 1951 में जिम्नास्टिक फेडरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना की गई एंड इसको जो है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के साथ में एफिलिएशन दिलवाया गया, इसको एफिलिएट करवाया गया। और जो इंटरनेशनल गवर्निंग बॉडी थी फेडरेशन इंटरनेशनल डी जिम्नास्टिक्स, इसको शॉर्ट में फिग बोला जाता है, उसके साथ में 1952 में इनको जो है एफिलिएट करवाया गया। अब जिम्नास्टिक फेडरेशन ऑफ इंडिया जो है ये फाउंडिंग मेंबर है of the Commonwealth Gymnastic Confederation and Asian Gymnastic Union का, since both these bodies came into existence. तो जिम्नास्टिक फेडरेशन ऑफ इंडिया बन गया, उसके बाद में आपका जो आपके कॉमनवेल्थ कंट्रीज वगैरह हैं, इन लोगों ने जिम्नास्टिक्स वगैरह के प्रचार प्रसार के लिए कॉमनवेल्थ जिम्नास्टिक कन्फेडरेशन या फिर सीजीसी नाम से एक बॉडी बनाई थी। इंडियन जिम्नास्टिक फेडरेशन उसके जो फाउंडिंग मेंबर्स हैं, जिन्होंने जब उसकी स्थापना हुई थी तब उन्होंने जो अपना कंट्रीब्यूशन दिया था, उसमें से एक है, फाउंडिंग मेंबर्स हैं। इसके अलावा एशियन जिम्नास्टिक यूनियन की जो स्थापना की है एजीयू की, जब ये बॉडी भी जब एग्जिस्टेंस में आई थी तो इंडियन जिम्नास्टिक फेडरेशन जो है या फिर जिम्नास्टिक फेडरेशन ऑफ इंडिया जो है, ये लोग जो है उसके फाउंडिंग मेंबर्स में से एक थे। National gymnastic championship for men and women were organised in 1952 and in 1962 respectively. अब जिम्नास्टिक फेडरेशन ऑफ इंडिया जब स्थापित हुआ तो उसके बाद में इन लोगों ने जिम्नास्टिक्स वगैरह के प्रचार प्रसार में अपने आप को लगाना शुरू किया हिंदुस्तान में। एंड अकॉर्डिंगली इन्होंने पहली जो आपकी नेशनल जिम्नास्टिक चैंपियनशिप थी पुरुषों के लिए वो 1952 में ऑर्गेनाइज करवाई और जो महिलाओं के लिए थी वो 1962 में ऑर्गेनाइज करवाई। इस तरीके से जो है जिम्नास्टिक्स वगैरह का प्रचार प्रसार इन लोगों ने शुरू किया। इसके अलावा जो पहली आपकी नेशनल चैंपियनशिप सब जूनियर गर्ल्स वगैरह की और बॉयज की थी वो 1986 में करनाल में ऑर्गेनाइज करवाई गई थी। Sports aerobics was also organised under Gymnastics Federation of India from 1997 along with gymnastics. तो एक तो जिम्नास्टिक्स वगैरह जो आपका रेगुलर होता है वो करवाया जाता है, वो उसके आपके अलग अलग इवेंट्स वगैरह ऑर्गेनाइज करवाए जाते हैं। साथ ही साथ स्पोर्ट्स एरोबिक्स वगैरह जो एक इवॉल्व होकर अब तक निकल कर आ गया था उसको भी जिम्नास्टिक्स का हिस्सा बना के 1997 से जिम्नास्टिक्स के इवेंट्स वगैरह के साथ में जिम्नास्टिक फेडरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा उसको भी जो है ऑर्गेनाइज करवाया जा रहा है। चलें, तो ये हो गई जिम्नास्टिक्स की बेसिक हिस्ट्री वगैरह की बात। अब थोड़ा सा अपैरेटस की बात करते हैं, यानी कि उन सारे इक्विपमेंट्स वगैरह की जिनकी जरूरत आपको पड़ती है जब आप जिम्नास्टिक्स वगैरह के वेरियस अलग अलग एक्टिविटीज वगैरह को परफॉर्म करते हैं। तो इस गेम में या फिर ये जो पूरा का पूरा इवेंट होता है, एक तो जिम्नास्टिक्स में कई सारे तरीके के आपके इवेंट्स वगैरह होते हैं और अलग अलग इवेंट्स के लिए आपके पास में अलग अलग एपरेटस का इस्तेमाल किया जाता है। एक ये एपरेटस वगैरह में जो मेजर आपके एपरेटस होते हैं, एक तो आपकी हॉरिजॉन्टल बार्स होती हैं, मैं आपको फोटोग्राफ्स वगैरह इसकी दिखाऊंगा अभी। हॉरिजॉन्टल बार्स होती हैं, पैरेलल बार्स होती हैं, रिंग्स होती हैं, वॉल्टिंग टेबल होता है, पोमेल हॉर्स होता है, और भी इस तरीके के कुछ आपके दूसरे अपरेटस वगैरह होते हैं। कुछ आपके फीमेल पार्टिसिपेंट्स के लिए स्पेशली आपके डिजाइन किए गए हैं, कुछ आपके मेल पार्टिसिपेंट्स के लिए, जैसे अनइवन बार्स हो गई, बैलेंसिंग बीम्स हो गई, ये आपकी फीमेल आपके जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनके लिए स्पेसिफिकली बनाए जाते हैं। इसी तरीके से आपके मेल जो है उनके लिए भी कुछ स्पेसिफिक आपके जो हैं, जैसे रोमन रिंग्स वगैरह हो गई, इस तरीके के आपके आ, इस तरीके के आपके अपरेटस वगैरह बनाए जाते हैं। तो कई सारे तरीके के अपरेटस वगैरह जो है उनका इस्तेमाल किया जाता है। कई सारे अपरेटस वगैरह हैं वो यूज में आते हैं जिनका इस्तेमाल करके आपके अलग अलग तरीके के जिम्नास्टिक इवेंट्स वगैरह करवाए जाते हैं। वैसे मैं भी आपको डिटेल में इन सब के बारे में बताऊंगा, मगर आप फोटोग्राफ देखना चाहें तो अलग अलग आपके जो जिम्नास्टिक इवेंट्स हैं कुछ इस तरीके के आपको देखने को मिलता है। ये पैरेलल बार्स हो गई, ये आपकी अनइवन बार्स हो गई, ये पोमेल हॉर्स हो गया, ये आपका बैलेंसिंग बीम हो गया। इस तरीके से आपके जो अलग अलग डिवाइसेस वगैरह हैं वो दिए, आपके जो अलग अलग अपरेटस वगैरह हैं उनकी फोटोग्राफ है। अभी और इनको डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे। अब जैसा कि मैंने आपको बोला कि महिलाओं के जो है कुछ आपके स्पेसिफिक अलग इक्विपमेंट्स होते हैं, पुरुषों के जो है कुछ आपके अलग इक्विपमेंट्स होते हैं। तो महिलाओं के जिम्नास्टिक का जो अपरेटस है पहले वो देखेंगे, उसकी लिस्ट, और उसके बाद में जो आपके मेल जिम्नास्टिक्स वगैरह के अपरेटस वगैरह है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो जिम्नास्टिक आपका दोनों महिला और पुरुषों के द्वारा परफॉर्म किया जाता है। कुल मिला के अगर आप महिला, अगर आप पुरुषों की बात करें तो उनके पास में छह अपरेटस होते हैं और महिलाओं के पास में चार अपरेटस होते हैं जिनके ऊपर वो अपने रूटीन्स वगैरह या फिर अपने जो भी जिम्नास्टिक्स वगैरह उनको परफॉर्म करना है वो परफॉर्म करके बताते हैं। अब महिलाओं के अपरेटस की बात की जाए तो उसमें चार जो अपरेटस आते हैं, पहला है वॉल्टिंग टेबल, दूसरा है बैलेंसिंग बीम, तीसरा है फ्लोर एक्सरसाइज और चौथा है uneven bar. Vaulting table, balancing beam, floor exercise और अनइवन टेबल। देख लीजिए, ये है आपका वॉल्टिंग टेबल, ये आपका वॉल्टिंग टेबल, ये इस तरह से होता है कुछ। दूसरा है आपका बैलेंसिंग बीम, ये कुछ इस तरीके से होता है, इसके ऊपर वो बैलेंस वगैरह करके अपना जिम्नास्टिक्स वगैरह परफॉर्म करता हुआ एक प्लेयर दिखाया गया आपको, प्लेयर दिखाई गई है, वो अपना जिम्नास्टिक्स वगैरह या बैलेंस वगैरह करके बता रही हैं उस बैलेंसिंग बीम के ऊपर। तीसरा आपका फ्लोर एक्सरसाइजेस वगैरह होती हैं और चौथा होता है अनइवन बार्स, यानी कि वो बार्स जो आपकी सेम हाइट पर नहीं होती। तो ये आपकी दो अलग अलग हाइट्स पर जो ये बार्स वगैरह मेंटेन की जाती हैं, इनको आप अनइवन बार्स बोलते हैं। ये चार आपके जो अपरेटस हैं ये फीमेल अपरेटस वगैरह होते हैं। मेन अपरेटस की बात कर ली जाए, पुरुषों के जो अपरेटस होते हैं, सबसे पहले उसमें वॉल्टिंग टेबल आता है, फिर आपका हॉरिजॉन्टल बार आती है, तीसरा floor exercise, parallel bars, Roman rings and pommel horses, pommel horse. ये जो छह आपके अपरेटस हैं इनका इस्तेमाल किया जाता है। एक एक करके देखते हैं। वॉल्टिंग टेबल तो सेम वैसा ही है जैसा महिलाओं के केस में होता है, वही शेप साइज होता है। तो वॉल्टिंग टेबल ये हो गया जिसके ऊपर वो अपने जो भी परफॉर्म वगैरह कर रहे हैं एक्टिविटी। दूसरा आपकी हॉरिजॉन्टल बार हो गई, तीसरा फ्लोर एक्सरसाइजेस, चौथा ये पैरेलल बार्स, पांचवा ये रोमन रिंग्स, ये जो आपको रिंग्स वगैरह दिख रही हैं इसके ऊपर ये अपनी एक्टिविटी वगैरह परफॉर्म कर रहा है। एक प्लेयर यहाँ पे करता हुआ दिखाया गया, एक प्लेयर यहाँ पे करता हुआ दिखाया गया। ये आपकी रोमन रिंग्स हो गई। इसके अलावा ये एक जो है पोमेल हॉर्स हो गया। पोमेल हॉर्स पर जो है अपनी अलग अलग एक्टिविटीज वगैरह परफॉर्म कर रहे हो, जैसे उसने अपने सारे के सारे बॉडी के वेट वगैरह को इस एक हाथ के ऊपर जो है करके बैलेंस वगैरह किया गया है। तो ये सब पोमेल हॉर्स वगैरह पे जो है करवाया जाता है, पोमेल हॉर्स वगैरह पे होता है। देखें सर, अब ये जो आपके अलग अलग आपके डिवाइसेस वगैरह हैं इनके अपने डायमेंशंस वगैरह कुछ बताए गए हैं, तो मेजर मेजर इनके डायमेंशंस हम लोग देखकर चलेंगे। अनइवन बार्स कैसी होती हैं, मैंने आपको फोटोग्राफ अभी दिखाया था, ये देखिए, ये जो है अनइवन बार्स हैं और इसके ऊपर आपका जिम्नास्टिक्स वगैरह परफॉर्म किया जा रहा है। तो अनइवन बार्स का आप क्या क्या डायमेंशंस वगैरह देख लेते हैं।
ये आपको जो फोटोग्राफ एनसीईआरटी में दी गई है अनइवन बार्स की वो है, और ये इसके ऊपर एक्टिविटी वगैरह परफॉर्म की जा रही है। तो अनइवन बार्स वगैरह के आपको डायमेंशंस वगैरह बताए गए हैं कि अपर बार जो है, जो ऊपर वाली बार है उसकी हाइट लगभग ढाई मीटर होती है और जो लोअर बार है उसकी हाइट लगभग एक point, one point seven zero metre के आसपास होती है। लेंथ जो होती है इन दोनों बार्स की वो टू पॉइंट वन जीरो मीटर होती है और दोनों के बीच में अगर आप डायगोनल डिस्टेंस वगैरह देखेंगे तो वो वन पॉइंट थ्री जीरो मीटर से लेके वन पॉइंट नाइन जीरो मीटर के बीच में होता है। देख लीजिए डायगोनल डिस्टेंस का मतलब क्या है, यहां से अगर मैंने यहां तक का डिस्टेंस अगर मेजर किया है या फिर अगर यहां से मैंने यहां तक का डिस्टेंस अगर मेजर किया है तो ये जो है आपका डायगोनल डिस्टेंस वगैरह कहलाता है। ये सारे के सारे डायमेंशंस वगैरह जो हैं इसमें बताए गए। तो हाइट जो है अपर बार की वो 2.50 मीटर हो गई, लोअर बार की 1.70 मीटर हो गई। इसके अलावा आपका जो लेंथ है, डायमीटर डजंट मैटर, लेंथ जो है दोनों बार्स की वो आपका 2.10 मीटर के आसपास हो गई और डायगोनल डिस्टेंस अगर आप देखोगे तो वो आपका 4.3 फीट से 6.2 फीट एडजस्टेबल है या फिर 1.30 मीटर से 1.90 मीटर के बीच में कहीं पर आपको देखने के लिए मिलती है। तो ये हो गई आपकी अनइवन बार्स की बात। अब दूसरा जो है वो पैरेलल बार है। पैरेलल बार की अगर आप फोटोग्राफ देखें तो कुछ इस तरह से है और लाइन डायग्राम कुछ बनाना चाहें तो इस तरह से आप बना सकते हैं। एनसीईआरटी में लाइन डायग्राम आपको दिया हुआ है, तो मगर ये देखने में कुछ इस तरह से आपका दिखता है। अब इसके डायमेंशंस की बात कर लेते हैं, इसके स्पेसिफिकेशंस को देख लेते हैं। 2.80 मीटर इसकी हाइट है और इसके अलावा जो आपका लेंथ वगैरह है इसकी 2.40 मीटर है, यानी कि जो बार है उसकी लेंथ आपका 2.40 मीटर है। डायमीटर मैटर नहीं करता, इतना नहीं पूछा, इतना ये डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। हाइट मगर आपको 2.80 मीटर याद रखना पड़ेगी। 30 सेंटीमीटर आपकी लैंडिंग मैट्स वगैरह भी इंक्लूड इसमें कर ली जाती हैं, या फिर 109 इंच के आसपास जो है हाइट है, 12 इंच की थर्टी, बारह इंच की जो है लैंडिंग मैट्स को मिला के। और लेंथ की अगर बात की जाए जो इसके ऊपर आपका बार रखी गई है वो 2.40 मीटर की या फिर 94 इंच की जो है लेंथ उसकी होती है। चले अगला आता है पोमेल हॉर्स। पोमेल हॉर्स की फोटोग्राफ मैंने आपको दिखाई थी, ये यहाँ पे उसकी फोटोग्राफ इस तरह से इन्होंने एनसीईआरटी में दी है। एक बार मैं आपको एक्चुअल फोटो दिखा देता हूँ। ये आपका पोमेल हॉर्स है, इसके ऊपर अब ये अलग अलग परफॉर्म कर रहे हैं। तो पोमेल हॉर्स, ये उसकी फोटोग्राफ एनसीईआरटी की, उस पर एक्टिविटी परफॉर्म करते हुए बच्चा दिखाया गया है। इसके स्पेसिफिकेशंस वगैरह की अब बात कर लेते हैं। सबसे पहले height from the top surface to the floor. ये पोमेल हॉर्स की जो टॉप की सरफेस है, इस टॉप की सरफेस से अगर आप नीचे, ये जो टॉप सरफेस है यहां से अगर आप फ्लोर तक की हाइट अगर मेजर कर रहे हैं तो वो जो हाइट है वो हो जाती है 1.15 मीटर। लेंथ अगर आप टॉप पे देखेंगे तो वो 1.60 मीटर के आसपास है। बॉटम की अगर आप लेंथ देखेंगे वो 1.55 मीटर के आसपास आ जाती है। हाइट जो आपके दोनों पोमेल्स इसके ऊपर लगाए गए हैं, जो दोनों पोमेल्स आपके इसके ऊपर लगाए गए हैं, इनकी हाइट लगभग 12 सेंटीमीटर के आसपास है। ये जो हाइट आपको देखने को मिल रही है ये 12 सेंटीमीटर के आसपास है।
चलें, और दोनों जो डिस्टेंस आपके पॉमेल्स वगैरह हैं इनके बीच में डिस्टेंस कितना है, लगभग 40 सेंटीमीटर के आसपास। ये जो है आपके पॉमेल हॉर्स के कुछ डायमेंशंस वगैरह हैं। अगला आता है रोमन रिंग्स, इस तरह से दिखती हैं। फोटोग्राफ भी मैंने आपको दिखाई थी, एक बार और दिखा देता हूं। ये रोमन रिंग्स वगैरह हैं। अब थोड़ा इनकी डायमेंशंस की बात कर लेते हैं। फोटोग्राफ जो एनसीईआरटी की है वो ये है, और इनका जो इनर डायमीटर है वो लगभग 18 सेंटीमीटर है। Distance from the point of the attachment to the lower inner side of the ring, अब जो आपका अंदर का हिस्सा है रिंग का, वहां से जो आपका पॉइंट ऑफ अटैचमेंट जहां पर उसको ऊपर की तरफ में रस्सी या किसी भी सस्पेंशन की मदद से लटकाया गया है, वहां तक का डिस्टेंस लगभग तीन मीटर होता है। और दोनों पॉइंट्स जहां पर वो वो जो रस्सी वगैरह जिसकी मदद से रो, रोमन रिंग्स को सस्पेंड किया गया है उनके बीच का, या फिर अटैचमेंट के बीच का जो, या दोनों जो पॉइंट्स हैं अटैचमेंट के, उनके बीच का डिस्टेंस जो है पचास सेंटीमीटर के आसपास रखा गया है। अगला है आपका वॉल्टिंग टेबल, फोटोग्राफ आपको दिखाई दी है, इस तरह से ये दिखता है। इसकी लेंथ है 1.20 मीटर के आसपास, इसकी विड्थ 90 सेंटीमीटर के आसपास है। अगर आप मेन और वुमेन की बात करें तो सेम साइज नहीं होता है, आपका आपका जो शेप होता है वो तो खैर सेम होता है, मगर साइज सेम नहीं होता है। आपके अगर आप आदमियों की बात करें तो 1.35 मीटर के आसपास रहता है, और अगर वुमेन्स की बात की जाए तो 1.25 मीटर। लेंथ 3.5 मीटर रहती है और विड्थ आपका एक मीटर के आसपास रखी जाती है। चलें, अगला आता है बैलेंसिंग बीम। तो बैलेंसिंग बीम के जो स्पेसिफिकेशंस वगैरह वो देखेंगे, फोटोग्राफ वगैरह ये है इसकी। इसका जो हाइट है वो लगभग 125 सेंटीमीटर के करीब होती है। लेंथ जो है इसकी 500 सेंटीमीटर यानी कि 125 सेंटीमीटर के आसपास की इसकी हाइट है, और 500 सेंटीमीटर के आसपास इसकी आपकी ये लेंथ वगैरह रखी जाती है। एंड विड्थ वगैरह 10 सेंटीमीटर वगैरह की इसकी होती है, विड्थ वगैरह 10 सेंटीमीटर के आसपास ये इसकी रखी जाती है। तो ये जो है आपका बैलेंसिंग बीम हो गया। इसके बाद में जो फ्लोर है जिसके ऊपर आपको बिना किसी इक्विपमेंट के कुछ परफॉर्म करना होता है, तो फ्लोर के डायमेंशन बताए गए हैं कि रेक्टेंगल के शेप में होती है, 14 मीटर इंटू 12 मीटर इसके डायमेंशन वगैरह हैं। परफॉर्मेंस एरिया जो है वो 12 मीटर इंटू 12 मीटर का होता है। आसपास में फिर प्लस माइनस में आप 3 सेंटीमीटर का जो है इसमें एरर लेकर चलते हो। डायगनल्स वगैरह दोनों तरफ के अगर आप देखोगे तो 1.697 मीटर प्लस माइनस 5 सेंटीमीटर का एरर, चारों तरफ एक मीटर की आप बॉर्डर बनाते हो और सेफ्टी जोन दो मीटर का छोड़ते हो, ठीक है। ये जो है इस तरीके की कुछ कहानी होती है। ये जो आपको इलाका देखने को मिल रहा है इसमें आप ये सारी की सारी एक्टिविटीज वगैरह परफॉर्म करते हैं। चलें आगे देखते हैं। इसके बाद में आपके पैरेलल बार्स आ जाते हैं। इस तरीके से कई जगहों पे आपने देखा भी होगा, पैरेलल बार्स को हम लोग पंपिंग बोलते हैं। कई बार आपको ये इस तरीके से लगा हुआ मिल जाता है, आ, आपके जो पार्क्स वगैरह होते हैं वहां पर, या फिर जहां पर आपकी फिजिकल एक्टिविटीज वगैरह करवाई जाती हैं, ट्रैक एंड फील्ड के इवेंट्स वगैरह होते हैं, वहां पे पंपिंग वगैरह आपको जनरली देखने के लिए मिल जाती है। तो ये पैरेलल बार्स हैं।
अब यहाँ पर जो दोनों बार्स की लेंथ है वो 3.50 मीटर के आसपास है एंड इनकी विड्थ वगैरह, इनकी जो हाइट वगैरह है ग्राउंड से वो लगभग दो मीटर के आसपास है और दोनों बार्स के बीच में 42 से लेकर 52 सेंटीमीटर के बीच का डिफरेंस होता है। एडजस्टेबल होती है, एडजस्ट वगैरह कर कर आप इनके बीच में डिस्टेंस 42 से 52 सेंटीमीटर के आसपास में कर सकते हैं। बाकी सारे आपके इनर डायमेंशंस वगैरह हैं तो वो रेलेवेंट नहीं है उतना ज्यादा, मगर ये तीन डायमेंशंस, इसकी बार की लेंथ साढ़े तीन मीटर, इसकी जो हाइट है फ्लोर से दो मीटर, दूसरा ये कि दोनों बार्स के बीच में डिस्टेंस 42 से 52 सेंटीमीटर के बीच में और एडजस्टेबल होता है, ये तीन अपने को ध्यान रखना है। अगला आता, अब यहाँ तक जो है अपन लोगों ने बातचीत कर कर खत्म करी है आपने जो भी अलग अलग आपके अलग अलग तरीके के आपके जो भी ये डिवाइसेस वगैरह थे जिनका इस्तेमाल वगैरह किया जा रहा था, अलग अलग तरीके के जो भी अपरेटस वगैरह थे उसके बारे में हम लोगों ने बातचीत कर कर खत्म करी है। अब हम लोग यहाँ से जो जिम्नास्टिक्स वगैरह में स्किल्स वगैरह परफॉर्म की जाती हैं अपरेटस वगैरह के ऊपर, उसके बारे में बातचीत करेंगे। और पहला जो हमको स्किल देखना है उसका नाम है cart wheel on balancing beam. Balancing beam के ऊपर जो कार्ट व्हील परफॉर्म किया जाता है उसके बारे में हम लोगों ने बातचीत करनी है। चले देखते हैं। तो जो पहला एडवांस स्किल हमको देखना है अपरेटस के ऊपर उसका नाम है cart wheel on balancing beam. Balancing beam के ऊपर कार्ट व्हील की जो आपके कार्ट व्हील का जो प्रदर्शन किया जाता है जिम्नास्ट के द्वारा, उसके बारे में हमको बातचीत करनी है। तो कार्ट व्हील का मतलब क्या होता है? देखिए क्या होता है कि एक बुलक कार्ट या कोई भी अगर एक कार्ट होती है तो उसमें जैसे जैसा आपका पहिया मूव करता है, अगर आप इस तरीके की जिम्नास्टिक्स करोगे कि आप कहीं ना कहीं एक तरीके से उसको जो है रिजेंबल कर रहे हो, अपनी बॉडी को ऐसे पॉस्चर्स के की तरह लेकर जा रहे हो जैसे कार्ट व्हील घूमता है, तो इसलिए इस पूरी की पूरी टेक्निक का नाम जो है कार्ट व्हील रखा गया। और क्योंकि बैलेंसिंग बीम के ऊपर परफॉर्म की जाती है इसलिए cart wheel on balancing beam बोल दिया गया। अब इसमें होता यह है कि एक जिम्नास्ट जो है वो आपका इस तरह से खड़ा होता है, दोनों पैर पैरों के ऊपर उसके शरीर का पूरा वजन है, दोनों हाथ जो हैं शरीर के दोनों तरफ एक, एक जैसे पोस्चर में है। उसके बाद में सबसे पहले वो अपने दोनों हाथों को उठाता है और पैर जो है एक आपका जो ये वाला पैर है इसके ऊपर अपने शरीर का सारा वजन लाते हुए दूसरे पैर को इस तरीके से एक डिस्टेंस पे लाना शुरू करता है और ऊपर की तरफ उठाना शुरू करता है। ठीक है जी, ये इस तरीके तरीके से ऊपर की तरफ उठाना शुरू करता है। दोनों हाथों को धीरे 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 वो ऊपर की तरफ में लाएगा। उसके बाद में अपनी बॉडी को इस तरफ यूं इस तरीके से इस पोस्चर में लेकर जाना शुरू करता है और दोनों हाथ जो हैं इससे आपका बैलेंसिंग बीम को पकड़ता है। एक बार जब उसने दोनों हाथों से बैलेंसिंग बीम को पकड़ दिया, इस वक्त तक उसने अपना ये वाला पैर भी जो है हवा में अच्छी तरह एक इस पर्टिकुलर पोस्चर में उठा लिया था। जब दोनों हाथों पे उसने बैलेंसिंग बीम को पकड़ लिया है, सारा का सारा वजन जब इस वाले पैर पर आ गया, उसके बाद में फिर वो एक झटके के साथ में जो है अपने दोनों पैरों को हवा में उठा लेगा और बैलेंस बनाने के बाद में दोनों पैरों को इस तरीके से जो है खोलता है। अब आपका जो जिम्नास्ट है इसके सारे के सारे इसके सारे के सारे वजन, सारा का सारा जो शरीर है उसका जो वजन पहले भी पैरों पर आ रहा था दो स्टेप्स पहले, अब वो सारा का सारा वजन उसने अपने हाथों के ऊपर लेकर आ गया। इस पोस्चर में रहने के बाद में आपका जो ये वाला पैर है वो इसको ज़मीन की तरफ लाना शुरू करता है और इस वाले पैर को जो है उठाना शुरू करता है और अल्टीमेटली अपना ये वाले पोस्चर में आता है। माइंड करिए अभी भी कि आपका सारा का सारा वजन अभी भी जो है हाथों के ऊपर है। इसके बाद में वो इस वाले पैर को जो है ज़मीन से लगाता है और इस वाले पैर को जो है आपका जो बैलेंसिंग बीम है उसकी सरफेस या उसकी ज़मीन से लगाता है और उसके बाद में दूसरा वाला पैर जो है उसको ग्राउंड पर लाने के साथ साथ अपने हाथों से जो हाथों को जो है बैलेंसिंग बीम से हटा लेता है। क्योंकि पैर आपका पहले ग्राउंड पर आ चुका है, दूसरा पैर अब धीरे से आके आप दूसरा पैर भी आप यहाँ पे लेकर आने वाले हो। जिस वक्त आपका ये पैर नीचे की तरफ आ रहा होता है उसी वक्त आप अपनी बॉडी को ऊपर की तरफ उठा रहे होते हो और अल्टीमेटली आप यहाँ पर इस पोस्चर में आकर जो है खड़े हो जाते हो और फिर से आप रिलैक्स हो जाते हो। अब नोटिस करिएगा इस बात को कि यहाँ पर जो आपका पोस्चर आपको देखने को मिल रहा है और यहाँ पर जो एक तरीके से आपका पोस्चर मोर और लेस आपको देखने को मिल रहा है वो काफ़ी हद तक एक दूसरे की मिरर इमेज है। यहाँ पर जो पोस्चर आपको देखने को मिल रहा है यहाँ के पोस्चर के साथ में आपका मिरर इमेज है। तो जिस तरीके से एक बैलेंसिंग आपका एक जो कार्ट का व्हील घूमता है, कहीं ना कहीं आपने अपनी बॉडी को एक तरीके से कार्ट का व्हील जैसे एक चक्कर मारता है और यहाँ से यहाँ पर जिस अगर आप उसे मूव कराएंगे तो लगभग उसी तरीके से आपने अपनी बॉडी को जो है एक कार्ट व्हील की तरह मूव कराते हुए वेरियस पोस्चर्स के साथ में आप उस पर्टिकुलर पोजीशन से इस पर्टिकुलर पोजीशन तक में लेकर आए। अब यही जो चीज़ है वो कहलाती है cart wheel on balancing beam. अब ये तो मैंने खैर आपको एक्सप्लेन कर दिया है इस तरीके से, मगर इसको फिर अब डिटेल में जो है किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप जो हमको लिखना है वो थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं, उसके बाद में आगे बढ़ेंगे। तो stand erect keeping feets keeping feets slightly apart. हमको क्या करना है, एकदम तनकर इरेक्ट होकर खड़े होना है और दोनों जो पैर हैं उनको थोड़ा सा स्लाइटली अपार्ट रखना है। With a momentary swing raise the front leg close to the chest and arms by the side of the head step out. वही चीज़ करनी है कि आपको हल्का सा स्विंग देते हुए अपने पैर को जो है अब उठाना शुरू करना है और दोनों हाथ जो हैं उनको ऊपर की तरफ उठाना है। ये जो पहला स्टेप है उसके बारे में यहाँ पे बातचीत की जा रही है। Then place one leg ahead of the rear leg and shift the body weight on the supporting leg. मतलब यह है कुल मिला के इस बात का कि अपना सारा का सारा वजन आपको इस वाले पैर के ऊपर लेकर आना है। आगे Turn shoulders on the side and produce uh, and place alternate arms on the beam at the side way. Swing and raise the rear leg first. Move the supporting leg to the direction of the cartwheel. अब ये तीन एक स्टेप्स जो है इसका डिस्क्रिप्शन उन्होंने कर दिया है कि आपने अपना ये वाला लेग जो है धीरे से स्विंग करते हुए ऊपर की तरफ उठाना है, हाथों को भी ऊपर की तरफ उठाना है, उसके साथ ही साथ आपका जो ये पोस्चर, आपका जो बॉडी पॉस्चर है, आपका जो शोल्डर्स वगैरह है, इसको इस तरफ लेकर आना है एंड अल्टीमेटली कार्ट व्हील जो है उसको दोनों हाथों की मदद से पकड़ लेना है। जब तक आप दोनों हाथों की मदद से कार्ट व्हील बोल रहा हूँ, दोनों अपने हाथों की मदद से आपका जो बैलेंसिंग बीम है इसे पकड़ लेना है। जब पकड़ लिया तब तक आपको ये वाला पैर ग्राउंड से लगा कर रखना है और इस वाले को जितना आप ऊपर लेकर जा सकते हैं लेकर आइए। जैसे ही आपके दोनों हाथों से पकड़कर आपने सारा का सारा बैलेंस अच्छे से बना लिया दोनों हाथों से, तब आप झटके के साथ में दूसरा पैर जो है ऊपर उठा सकते हैं। फिर दोनों हाथों पे अपने वेट को एडजस्ट कर लीजिए एंड अपने पैरों को जो है हवा में रखिए और उसके बाद में इस तरीके से आप उन दोनों पैरों को खोल सकते हैं। या फिर जिस वक्त आपका ये वाला पैर ऊपर की तरफ आ रहा है तब इस वाले पैर को आप जो ऊपर की तरफ था तब तक आप इसको नीचे की तरफ में ला सकते हैं। ये सारी की सारी बात जो है यहाँ तक इन लोगों ने एक्सप्लेन करी है। उसके बाद में Turn the trunk up to 130 135 degree angle, keeping legs straddle as much as possible. Push off the left arm and place the right leg on the beam surface and vice versa. Keep the head in between arm throughout the cartwheel. Keep the feet together in balance position. Push off from the toes and take off the body upwards with swinging arms sharp by the side of the head. लगभग वही बात जो यहाँ पे कही गई है, जो हम लोगों ने अभी डिस्कस करी, बस वही बात यहाँ पे लिखी गई है। अब इतना टेक्निकल लैंग्वेज में लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसको याद रखना थोड़ा सा मुश्किल है, तो इसको आप अपने शब्दों में लिख सकते हैं, मगर ओवरऑल ध्यान इसी बात का रखना है कि कहाँ कहाँ पे उसने किस तरीके से बैलेंस किया, उस चीज़ को सही तरीके से मैं आपको मेंशन करना है। तो इसका जवाब जो है आप इस तरह से दें, जो लिखा मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ, उसके बाद में ये कि अगर कार्टव्हील लिखने के लिए आ जाए तो कैसे एक्सप्लेन करना है। तो एक बार एक बार आप इस पर्टिकुलर बैलेंस में आ गए, उसके बाद में पैरों को इस तरह से खोलना है कि 135 का एंगल के आसपास जो है इसमें बने, एंड धीरे धीरे उसके बाद में अपनी बॉडी को जो है इस तरफ झुकाना है ताकि ये वाला पैर आपका ग्राउंड पर आए, उसके बाद में ये वाला जो पैर है उसको ग्राउंड पर रखते हुए अपने हाथों को छोड़ना और इस पर्टिकुलर पोस्चर में आ जाना। अब जो इतनी टेक्निकल लैंग्वेज यहाँ पर लिखी है, जिसमें ये बुकिश लैंग्वेज जो है, इसमें अगर आप एक्सप्लेन करेंगे कार्टव्हील तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा याद रखना। तो इसको आप ऐसे करें कि इसको आप नॉर्मल भाषा में ऐसे लिखें कि आप भाई अपने दोनों पैरों के ऊपर इरेक्ट खड़े हुए हैं, उसके बाद में आपने किया ये कि दोनों हाथों को उठाया, अपने सर के ऊपर लेकर चले गए, एंड साथ ही साथ आपने अपने लेग के ऊपर एक लेग को जो है आपके एक पर्टिकुलर लेफ्ट वाले लेग को अगर इस पोस्चर में देखें, अगर इस पोस्चर से देखें तो राइट वाला लेग, अगर इस पोस्चर से देखें तो लेफ्ट वाला लेग, आपका जो राइट वाला लेग है उसको आप इस तरफ उठाना शुरू करें, एंड जैसे जैसे आप अपने पैर को ऊपर की तरफ में स्विंग करेंगे तब आपको अपने इस सारे के सारे बॉडी वेट को इस वाले लेग पर बैलेंस करना है, लेफ्ट वाले लेग पर, एंड अपनी बॉडी का जो अपर हिस्सा है, आपका जो टॉर्सो और ट्रंक वगैरह है, उसको आपने क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करना है। इस तरीके से आप इसको रोटेट करते हुए नीचे की तरफ में लाएंगे और बैलेंसिंग बीम का जो ये वाला हिस्सा है इसको अपने हाथों की मदद से पकड़ेंगे। जब तक आप अपने दोनों हाथों की मदद से बैलेंसिंग बीम को पकड़ नहीं लेते तब तक आपका एक पैर ज़मीन पर रहना चाहिए और एक पैर जो है उसको उठाकर आपको हवा में इस तरीके से लेकर आना है, ठीक है जी। इसके बाद में जब आपके दोनों हाथों से आपने फर्मली आपका बैलेंसिंग बीम को पकड़ लिया है एंड उस वक्त जो है आप अपने सेकंड वाला जो आपका जो लेफ्ट वाला लेग है उसको भी आप ग्राउंड से लिफ्ट कर दें एंड ऊपर की तरफ में लेकर आएँ। ऊपर की तरफ में लेकर आने के बाद में ये वाला पोस्चर बनाएं जब आपके दोनों लेग्स के बीच में 180 डिग्री का एंगल बन रहा होगा। इस पर्टिकुलर सिचुएशन में आपकी बॉडी का जो सारा का सारा वेट है, आपकी जो सारी की सारी बॉडी का वेट है वो हाथों के ऊपर आ गया। इसके बाद में आपका जो ये राइट वाला, आपका जो लेफ्ट वाला लेग है इसको ऊपर की तरफ में उठाना शुरू करें एंड अकॉर्डिंगली आपका जो राइट वाला लेग है इसको नीचे की तरफ लाना शुरू करें। इसके साथ ही साथ अपनी बॉडी को भी जो है आपका राइट हैंड साइड तरफ थोड़ा सा आप रोटेट करना, आप थोड़ा सा मूव करना शुरू करें ताकि आप अल्टीमेटली फाइनली ग्राउंड को टच कर सकें अपने राइट वाले लेग के साथ में। जब अपने राइट वाले लेग के साथ में आप ग्राउंड को टच कर लेंगे उसके बाद ही आप अपने दोनों हाथों से जो है बैलेंसिंग बीम को छोड़िएगा। In within the mean time आपका लेफ्ट वाला लेग भी आप नीचे की तरफ स्विंग करते हुए लाइए एंड अल्टीमेटली टच करिए उसे ग्राउंड पे। एंड फाइनली जब आप बैलेंस बना लें उसके बाद में जो पोस्चर वहाँ पे था लगभग उसी पोस्चर की मिरर इमेज यहाँ पे बन जाएगी एंड फाइनली उसके बाद में नॉर्मल आप रिलैक्स पोजीशन में आ सकते हैं। तो ये जो है कार्टव्हील है, इसको ऐसे भी परफॉर्म किया जा सकता है कि आप यूँ इस तरीके से खड़े हुए हैं ऐसे करके, फिर आपने अपने हाथ वगैरह को खोला, थोड़ा सा अपने लेग्स वगैरह को बेंड किया और इस पोस्चर में आया और उसके बाद में आपने जंप लगाई एंड ये कर कर आपने दोनों हाथों के ऊपर जो है आपने सारा का सारा वेट इस तरीके से कर लिया। इसके बाद में फिर आपने जो है अपने लेग्स को इस तरफ रोटेट करना शुरू किया और आधा डिस्टेंस लाने के बाद में हाथ जो है बैलेंसिंग बीम के ऊपर से हटा दिया। उसके बाद you landed on your legs, इस तरह से आप अपने लेग्स पे लैंड, अपने जो लेग्स वगैरह हैं उसके ऊपर आप बेंड किए, आप लैंड किए एंड आपके जो लेग्स वगैरह हैं वो बेंड होने चाहिए इस वक्त, स्ट्रेट नहीं होने चाहिए। अगर स्ट्रेट रखे तो फिर झटका लगेगा एंड फाइनली आप इस पोस्चर में आ जाते हैं। इस तरीके से भी आपने यहाँ पर जो पोस्चर देखने को मिल रहा है, यहाँ वाला पोस्चर एग्जैक्टली उसकी मिरर इमेज है और यही चीज़ जो है आपका कार्टव्हील कहलाती है। चलें, तो ये जो है कार्टव्हील हो गया। अब अगली बातचीत हम लोग करते हैं K I P technique on uneven bars के बारे में। अनइवन बार्स के ऊपर किप टेक्निक या फिर के I P technique क्या होती है, थोड़ा सा इसको डिस्कस करेंगे और उसके बाद में आगे बढ़ते हैं। चलें देखते हैं सर। तो नेक्स्ट अपने को जो देखनी है वो है K I P technique on uneven bars. Uneven bars के ऊपर ये टेक्निक परफॉर्म की जाती है एंड इसमें आपका जो जिमनास्ट होता है वो इन बार्स वगैरह को पकड़कर स्विंग करता है और स्विंग करते वक्त अलग अलग पोस्चर्स, अलग अलग तरीके की जिमनास्टिक्स वगैरह जो है आपको शो करता है। जैसे के I P technique में यहाँ पर आपको दिख रहा है कि एक बार जो है उसको पकड़ के जिमनास्ट खड़ा हुआ है, उस पर्टिकुलर बार को जो है अपने हाथों से पकड़ के जिमनास्ट जो है सबसे पहले अपने आप को स्विंग करना शुरू करता है। एक बार आपने अपने दोनों हाथों से इस बार को कसकर पकड़ लिया फर्मली, उसके बाद में फिर आप जो है अपनी बॉडी को स्विंग करना शुरू करते हैं। स्विंग करते हुए फिर आप इसके ऊपर कई सारे अपने पोस्चर्स वगैरह दिखाते हैं। जैसे ये जो जिमनास्ट है इन्होंने जब स्विंग करना शुरू किया, स्विंग करते करते अल्टीमेटली स्विंग करते करते अल्टीमेटली वो जो है इस पर्टिकुलर पोस्चर में पहुंची हैं। यहाँ पर अब वो एक पूरा का पूरा एक व्हील जो है कंप्लीट कर रही हैं। इस वक्त इन्होंने अब अपने पैर वगैरह को मोड़ लिया। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो फिर ऐसी कंडीशन में डिसबैलेंस होने के चांसेस वगैरह ज़्यादा रहते हैं। अब तो यहाँ पर स्विंग करते हुए जब इन्होंने अपना बेसिकली पैर वगैरह को इस तरीके से मोड़ा है, इस इसकी मदद से ये पोजीशन वगैरह अब जब ये ऊपर की तरफ में इनकी बॉडी पूरी मूव कर कर आएगी तब एक तो ग्रिप ठीक ठीक बनी हुई है, गिरने का खतरा नहीं रहेगा, हाथ स्लिप होने का डर नहीं है और पैरों की मदद से डिसबैलेंस होने का खतरा नहीं है। प्लस यह है कि इस पोजीशन में आने के बाद में अब जैसे कोई आपको करतब वगैरह दिखाना है, कुछ बैलेंस वगैरह दिखाना है, या फिर जब ये सर्कल आपका पूरा होगा, अगर आप ये वाली बार छोड़ के इसके जो दूसरी वाली बार है उस पर जाना चाहती हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। इस तरीके के अलग अलग करतब वगैरह जो है दिखाए जाते हैं। जैसे यहाँ पर पहुँच इस बार को जो है आ, ये इस पर्टिकुलर ये जब ये जब ये आपका सर्कल पूरा होगा तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर पोस्चर में पहुँच कर इस बार को इन्होंने इस तरीके से पकड़ लिया। अब यहाँ से जंप कर कर आपकी दूसरी बार पर जा सकती हैं, दूसरी बार पर फिर यही सर्कल पूरा करते हुए लौट कर वापस आपका इसी बार पर आ सकती हैं। इस तरीके की अलग अलग जो ये टेक्निक्स वगैरह आपकी जो हैं इनको के आई ये जो अलग अलग तरीके के आप जो पोस्चर्स वगैरह कर रहे हैं, रोटेट करते हुए अपनी बॉडी को अलग अलग पॉस्चर्स वगैरह देना एंड इसमें अपने जो हिप्स हो गए या फिर आपकी जो थाइज हो गई, आपके जो लेग्स हो गए, इसको मोड़ कर इस तरीके से अपने बॉडी को ऐसे शेप देना कि ऐसे रोटेशंस वगैरह में आप गिरे नहीं, आप बैलेंस बना के रख सकें, ये आपकी के I P technique कहलाती है। जनरली इसके आ, इसको ज़्यादा बेटर तरीके से समझने के लिए, क्योंकि इसको अगर बहुत अच्छे से समझना है तो इसका जो है लाइव आपको डेमोन्स्ट्रेशन देखना ठीक रहेगा। उसके लिए बेटर रहेगा कि आप जैसे के I P technique Olympics में अगर टाइप करते हैं तो ओलंपिक्स में जिमनास्ट वगैरह जिस तरीके से इन के I P techniques वगैरह को कर कर बताते हैं, वो भी एक अच्छा तरीका हो सकता है इसको देखने का। मगर मोर और लेस के I P technique का जो फंडामेंटल है वो यही है कि आपको स्विंग करते हुए अपनी बॉडी के लेग्स एंड स्पेसिफिकली आपके हिप्स हो गए या फिर आपके लेग्स वगैरह हो गए या फिर आपकी नीज़ के नीचे का जो पोर्शन हो गया लेग्स वगैरह का, इनको इस तरीके से मोड़ना है और बॉडी को इस तरीके के पॉस्चर्स में लेकर आना है कि रोटेट करते हुए आप अपना बैलेंस मेंटेन रख सकें, वेट वगैरह अनइवन ना हो, गिरने के चांसेस ना बने और इसके मदद से आप अलग अलग पॉस्चर्स परफॉर्म करें। अनइवन बार्स पे करने का मतलब ये बनता है कि इसमें आप दोनों बार्स वगैरह पे जो है इंटरचेंजेबली एक से दूसरे बार, दूसरे से पहले बार पर आप लगातार आ सकते हैं और इसकी मदद से आप अलग अलग तरीके के करतब वगैरह जो हैं वो दिखा सकते हैं। तो ये जो चीज़ है वो आपकी के I P technique कहलाती है। अगला जो है इसको बोला जाता है forward scissor on pommel horse. तो हम लोग इसके बारे में बात करेंगे कि ये forward scissor on pommel horse किसे कहते हैं, इसका क्या मतलब बनता है, देखते हैं सर। तो forward scissor on pommel horse में ये किया जाता है कि हम लोग इस तरीके का करतब दिखाते हैं जिससे आपको ऐसा पोस्चर या फिर इस तरीके एक ऐसा सेंस समझ में आता है कि जो शरीर है, खासतौर पे आपके जो लेग्स वगैरह हैं, वो एक कैंची के दो हिस्सों की तरह या दो फांकों की तरह चल रहा है। इसमें सबसे पहले किया यह जाता है कि पोमेल हॉर्स पर आप, आपका जो एथलीट है, आपका जो जिमनास्ट है वो आके खड़ा होता है और पोमेल्स जो दोनों हैं आपके जो दोनों हत्ते हैं उनको पकड़ लेता है। एक बार उसने पकड़ लिया, उसको पकड़ने के बाद में फिर वो उस आपका जो सारा का सारा बॉडी का वेट है वो हाथों के ऊपर लाता है और अपने पैरों को जो है ग्राउंड से लिफ्ट करता है। ये करने के बाद में एक पोमेल से वो अपना एक हाथ हटाता है और जो वाला और जिस पोमेल से उसने अपना हाथ हटाया है उसके अपोजिट डायरेक्शन में जो आपका एक हैंड है उसके ऊपर वो सारा का सारा अपना वजन जो है बॉडी का लेकर आता है, प्लस वो अपने या फिर बॉडी का जो सारा का सारा सपोर्ट है वो दूसरे वाले हाथ पर लेकर आता है और जिस तरफ से आपने अपना हाथ छोड़ा है उस तरफ का पैर आप ऊपर की तरफ उठाना शुरू करते हो और दूसरा वाला पैर भी जो है थोड़ा सा उस डायरेक्शन में आप ट्विस्ट करते हो या टिल्ट करते हो। अब यहाँ पर ये वाला पैर आप जितना ऊपर लेकर जा सकते हो जाते हो और अकॉर्डिंगली ये वाला पैर भी आप इस तरह से मूव करते हो कि आपके दोनों पैरों के बीच में हमेशा जो एक एंगल है वो 90 डिग्री का बनता है। आप जितना ऊपर तक आप लेकर ये पैर जा सकते थे गए, उसके बाद में फिर आप अपना ये वाला पैर लेकर नीचे आते हैं। जब आप अल्टीमेटली ये आधा सर्कल अपना पूरा कर चुके हैं उस वक्त आप ये करते हैं कि ये वाला जो पॉमेल है, ये जो आपने पकड़ रखा है इसको आप छोड़ते हैं और ये जो दूसरा वाला पोमेल है इसको आप पकड़ लेते हैं। यानी कि अभी जो आपने ये वाला हाथ हटाया था अब इससे आप इस वाले पोमेल को पकड़ लेंगे और ये वाला पोमेल जो है आप हटा देंगे। तो यहाँ से आपने एक बार जब इसको पकड़ लिया तो जो वाला पोमेल आपने पकड़ा है उसके अपोजिट डायरेक्शन में आपका जो लेग है वो ऊपर की तरफ उठना शुरू होगा और दूसरा लेग भी जो है आप उसी डायरेक्शन में लेकर जाना शुरू करेंगे। इस तरीके से यहाँ पर जो है एक नाइन्टी डिग्री का एंगल आपके लेग्स के बीच में फिर से बन जाएगा एंड फिर इसको भी जो है आप वापस इस तरह से लेकर आएंगे। और ये जो प्रक्रिया वगैरह परफॉर्म की जाती है, ये जो प्रोसीजर परफॉर्म किया जाता है, इसको हम लोग बोलते हैं आपका फॉरवर्ड, इसको बोला जाता है forward scissor on pommel horse, क्योंकि ध्यान से देखिएगा, ऐसा नहीं लग रहा आपको कि यहाँ पे ये वाला जो लेग है और ये वाला जो लेग है दोनों आपका कैंची के फांकों की तरह चल रहे हैं। तो इस तरीके की प्रोसीजर वगैरह को करना पोमेल हॉर्स के ऊपर, जिसकी में आपका जो पैर वगैरह दोनों जो है इस तरह से मूव करते हैं कि आपको एक अपीयरेंस फील होता है कि आपका जो पैर हैं वो कैंची के दो फांक बन गए हैं और इस तरीके से मूव करना, इसको फॉरवर्ड सीजर बोला जाता है। अब यहाँ पर एक नोटिस करने वाली बात है, दोनों में ध्यान से देखिएगा, जब आपने दोनों हाथों से पोमेल्स को पकड़ के अपने बॉडी को ऊपर उठाया था तब देख लें, या एक हाथ के ऊपर जब आपने एक पोमेल, एक हाथ से पोमेल को पकड़ के जब आपने बाकी बॉडी को बैलेंस करने की कोशिश करी तब देख लें, या फिर इस वाले हाथ से एक पोमेल को पकड़ के बॉडी को जब बैलेंस करने की कोशिश करी तब देख लें। तीनों केसेस में आपको एक बात समझ में आती है, एक बात जो कॉमन निकल कर आती है वो ये है कि हाथों में स्ट्रेंथ होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके हाथों में दम नहीं है, हाथ अगर मजबूत नहीं है, तो फिर पोमेल सीजर उतना अच्छे से परफॉर्म नहीं किया जा सकता। इसलिए यहाँ पर जिम्नास्टिक्स की स्किल्स और प्रैक्टिस के साथ साथ दोनों जो हाथ हैं, आपकी जो भुजाएं हैं, आपके जो दोनों हैंड्स हैं, इसमें दम होना और थोड़ा सा आपके इतना स्ट्रेंथ होना कि वो पूरी बॉडी के वेट को जो है विथस्टैंड कर जाए, ये बनाना ज़रूरी होता है। नहीं तो फिर पोमेल सीजर उतना अच्छे से, फॉरवर्ड सीजर जो है पोमेल हॉर्स के ऊपर उतना अच्छे से परफॉर्म नहीं हो पाता। चलें आगे बढ़ते हैं। So with this we come to end of today's session. आज का जो अपना सेशन था इसमें हम लोगों ने हमारी जो class 11th health and physical education की किताब है एनसीईआरटी की, इसके chapter number 4 individual games, इसके one shot revision का पार्ट 1 जो है कंक्लूड किया। अब ये चैप्टर इतना बड़ा है, इतना वास्ट है कि इसका अगर मैं एक ही वीडियो में पूरा वन शॉट बनाता तो ये वीडियो भी कई घंटे और लंबा खिंचता और फिर वो आप लोगों के लिए पढ़ना या फिर देखना और ज़्यादा मुश्किल और ज़्यादा टेडियस और ज़्यादा कम्बरसम हो जाता है। इसलिए ये जो आपका चैप्टर है इसका जो one shot revision video है वो दो पार्ट्स में आएगा। इसका पहला पार्ट जो है अपना यहाँ पे कंक्लूड होता है और जो बचे हुए 3 या 4 गेम्स हमारे बचे हैं उनका, उनके बारे में अब हम लोग इसके बाद वाला जो हमारा सेकंड पार्ट रहेगा वन शॉट का, उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे। तो ये जो सेशन है यहीं पर समाप्त होता है और इसी के साथ one shot revision for chapter number 4 class eleventh health and physical education NCERT, उसका पार्ट 1 यहाँ पर समाप्त होता है। आप सेशन एंड करने के पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि Magnet Brains का जो सारा का सारा क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट है, जो exclusively 100% free of cost है, इसको आप तीन तरीकों से देख सकते हैं या तीन तरह से इस पर्टिकुलर कंटेंट को आप एक्सेस कर सकते हैं। एक तो आप इसे यूट्यूब की मदद से देख सकते हैं, दूसरा आप Magnet Brains की वेबसाइट पर जाकर इस कंटेंट को देख सकते हैं, और तीसरा आप Magnet Brains का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, उसकी मदद से भी आप इस कंटेंट को एक्सेस कर सकते हैं। ये आपके टैबलेट पर भी चल जाएगा, आपके पीसी पर भी चल जाएगा, आपके मोबाइल पर भी जो है चल जाएगा। आप इसे किसी भी माध्यम से, किसी भी मोड वगैरह की मदद से एक्सेस कर सकते हैं। तो इसको जाकर देखें, इससे जितना हो सके उतना ज़्यादा बेनिफिट उठाएं। यहाँ पर आपको क्लास 1 से लेके इनफैक्ट किंडरगार्टन से लेके क्लास 12 तक सारा का सारा क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट CBSE का इंग्लिश मीडियम में प्रोवाइड कराया जाता है, as well as Hindi medium में भी प्रोवाइड कराया जाता है। इसके अलावा आपके जो यूपी बिहार बोर्ड्स हैं और इसके अलावा जो दूसरे भी आपके स्टेट बोर्ड्स हैं उसका भी कंटेंट आपको यहाँ पर एक्सेस करने के लिए मिलता है।
देन आपका एन हो गया, आपका ओलंपियाड हो गया, सी हो गया, ए हो गया, नीट हो गया, इस सब का कंटेंट भी आपको यहाँ पर exclusively free of cost access करने के लिए मिलता है। बिसाइड दिस स्पोकन इंग्लिश का कंटेंट अगर आप देखना चाहते हैं, बैंकिंग एंड इंश्योरेंस हो गया, R R B, S S C, U P S C, J I B, C I B, इसका भी सारा का सारा क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट आपको एक्सक्लूसिवली फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर एक्सेस करने के लिए मिलता है। तो इसको देखें, इससे फ़ायदा उठाएँ, अपने एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन को इससे एज दें एंड दूसरे लोग जिनको इसके बारे में नहीं पता है उन तक भी आप जो है Magnet Brains का ये जो पूरा एक वेंचर है जिसकी मदद से हम लोग ये इंश्योर करना चाहते हैं कि quality educational content exclusively free of cost Bharat के हर एक बच्चे तक पहुंचे, ये हो सके। एंड इसके अलावा अगर आप लोगों की कोई और राय है, आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें वेरियस जो हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स वगैरह हैं, यूट्यूब का कमेंट सेक्शन हो गया, फेसबुक का हमारा पेज हो गया, इंस्टाग्राम का पेज हो गया, ट्विटर हो गया, या फिर आपका टेलीग्राम वगैरह हो गया, इन सब की मदद से आप हमें अगर कोई सलाह देना चाहते हैं, कोई सजेशन देना चाहते हैं, कोई फीडबैक देना चाहते हैं, कोई बात शेयर करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे हमसे जुड़कर ये सारा का सारा ये सारी बातें हमसे कर सकते हैं। तो इसी नोट पे I would be calling it the day and concluding the session कि इस पर्टिकुलर वेंचर का फ़ायदा उठाएं, दूसरों को भी इससे जोड़ें, अपना भी भला करें, दूसरों का भी भला करें एंड सफलता एंड तरक्की के रास्ते पर आगे बढ़ते रहें। थैंक यू, जय हिंद। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में जिसमें हम लोग आपका जो वन शॉट इस चैप्टर के one shot revision video का जो सेकंड पार्ट है उसे कंक्लूड करेंगे या उसे उसे ख़त्म करेंगे।